सो गाइस, इस Video में मैं आपको हार्डवेयर का पूरा कॉन्सेप्ट शुरू से लेकर एंड तक बिल्कुल अच्छी तरीके से समझाऊँगा। इस Video को देखने के बाद आपके मन में हार्डवेयर के लिए कोई भी डाउट नहीं रह जाएगा। मैं इस बात की गारंटी देता हूँ कि अगर आप इस Video को अच्छे से देखेंगे, इसके सारे कॉन्सेप्ट अच्छे से गेन करेंगे एंड इम्प्लीमेंट करेंगे, तो आप एक अच्छे और सक्सेसफुल हार्डवेयर इंजीनियर बन जाएँगे। सो गाइस, बिना टाइम वेस्ट करे इस Video को शुरू करते हैं। इस Video को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने इस Channel को SCRIBE नहीं किया है तो यार जाके जरूर से SCRIBE करो, क्योंकि मैं इस Channel पे ऐसे ही वन Video कोर्सेज लाता रहता हूँ, वो भी हिंदी में और फ्री में। सो गाइस, आप SCRIBE करोगे तो आपको सबसे पहले इसकी नोटिफिकेशन पहुँच जाएगी और आप कोई भी Video मिस नहीं करेंगे। सो गाइस, इस Video को अब हम शुरू करते हैं। सो गाइस, Video में सारे कॉन्सेप्ट समझने से पहले हमें ये जानना बेहद ज़रूरी है कि हम ये हार्डवेयर क्यों पढ़ रहे हैं, हमें इसमें क्या करियर का स्कोप है और हमें इसमें क्या-क्या फ़ायदे मिल जाते हैं हार्डवेयर का कोर्स अच्छे से समझने से। सो गाइस, यहाँ पे मैंने कुछ ऐसी ही बातें आपको बताई हुई हैं जिनका फ़ायदा आपको हार्डवेयर सीखने से होगा। सो गाइस, यहाँ पे सबसे पहला है hardware improve productivity, increase revenue, reduce cost and provide better service. Guys, अगर आप हार्डवेयर सीख लेते हैं तो ये आपकी प्रोडक्टिविटी भी बढ़ा देता है। इसके साथ साथ अगर आप हार्डवेयर से रिलेटेड कोई भी बिजनेस करते हैं तो आपका रेवेन्यू भी इंक्रीज होता है। और रिड्यूस कॉस्ट से मेरा मतलब है कि आप कुछ भी जो फॉल्ट होता है, जैसे आपके सिस्टम में कभी कुछ फॉल्ट हो गया तो अगर आपको उसकी नॉलेज है हार्डवेयर की तो वो आप खुद से ही ठीक कर सकते हैं, जिससे आपको खर्चा भी कम होगा। एंड इसी के साथ साथ provide better service. Better service से मतलब आप खुद ही अपने सिस्टम को जब आप सही कर लोगे तो आपको कोई भी इनकन्वीनियंस फील नहीं होगी। आप जो भी आपको रियल चीज उसमें गड़बड़ होगी आप वो अपने मदद से सही कर पाओगे। सो, सबसे पहला तो यही था। सेकंड नंबर पे आता है हमारा good practice to do troubleshooting with knowledge. ये एक अच्छी प्रैक्टिस भी है कि आप अपना पीसी ट्रबल शूट करोगे अपनी नॉलेज से। ये खुद ही आप सोच के देखो कि अगर आपको नॉलेज है उस चीज़ को ट्रबल शूट करने की तो आपको कितना बढ़िया लगेगा उसे ट्रबल शूट करते हुए। सो गाइस, ये एक अच्छी प्रैक्टिस भी है। इसी के साथ साथ makes you smarter and you can easily identify the fault. So guys, इसका ये सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि आप आसानी से कोई भी फॉल्ट आइडेंटिफाई कर पाओगे अगर आपको सारे हार्डवेयर का नॉलेज है। अगर आप, हो सक, अगर कभी आपके अगर कब, अगर कभी आपके कंप्यूटर में कोई दिक्कत आ जाती है तो आप किसी शॉप में दिखाओगे तो वो शॉप वाले के बहुत ज़्यादा चांसेस ये होते हैं कि वो कुछ और भी उसमें इंक्लूड करके आपका बेवकूफ़ बना दे। सो गाइस, अगर आपको उसकी नॉलेज होगी तो आप इजीली आइडेंटिफाई कर लेंगे एंड आप स्मार्टर मतलब एक अच्छा डिसीजन ले पाएँगे कि क्या फॉल्ट है और मुझे क्या करना है अगले स्टेप में।
सो गाइस इसी के साथ साथ good scope in IT and technology field as desktop support engineer. So guys अगर आप हार्डवेयर का कोर्स अच्छी तरीके से कर लेते हैं, उसके सारे कॉन्सेप्ट अच्छी तरीके से समझ लेते हैं, जो क्या क्या हार्डवेयर में होता है यूज एंड जो भी इसमें कॉन्सेप्ट होते हैं वो समझ लेते हैं। So guys as a career इसका स्कोप बहुत ही अच्छा है, क्योंकि आपको सबको पता ही होगा IT की फील्ड फ्यूचर में बढ़ती ही जानी है, इसका कोई भी स्कोप कम नहीं होगा। एंड जहां पे IT का फील्ड है वहां पे हार्डवेयर का होना बिल्कुल मैंडेटरी है। सो गाइज इसका स्कोप भी आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। एज अ हार्डवेयर इंजीनियर और as a desktop support engineer आप हार्डवेयर सीख के किसी भी अच्छी कंपनी में लग सकते हैं। इसी के साथ साथ hardware are more important as blood of information technology. जैसा कि मैंने बताया, जहां पे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी IT field होगी वहां हार्डवेयर होगा ही होगा। ये बिल्कुल वैसा है जैसे हमारे शरीर में खून। सो गाइस बिल्कुल बेफिक्र होके इस हार्डवेयर कोर्स को आप अच्छी तरीके से सीखिए, क्योंकि इससे आपका करियर भी जुड़ा हुआ है। सो, अब आता है क्वेश्चन वाई लर्न हार्डवेयर, हमें हार्डवेयर क्यों पढ़ना चाहिए। सो, सबसे पहला इसमें आता है all concepts for understanding computer working. इसमें सबसे सारे कॉन्सेप्ट होंगे कि हमारा जो कंप्यूटर सिस्टम वो कैसे बना है एंड वो कैसे काम कर पाता है। सो, सबसे पहला तो यही है। और दूसरा है hardware components are important for operating. हमें हार्डवेयर कंपोनेंट्स को चलाना भी तो आना चाहिए कि वो कैसे कनेक्ट होता है या कैसे वो काम करता है, कैसे हमें उसे इनपुट देनी है, आउटपुट लेना है। सो गाइज ये भी इसका बहुत बड़ा फैक्टर है। इसके बाद है good scope in IT fields. ये मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इसका फील्ड में, IT field में बहुत ही अच्छा स्कोप है। आपको बहुत सारी नौकरियां आने वाले टाइम में इसमें मिलेंगी, बहुत अच्छी अच्छी कंपनियां इसमें आपको जॉब ऑफर करेंगी। इसके साथ साथ to troubleshoot intelligently with precaution. अगर आपको हार्डवेयर की नॉलेज है तो आप ट्रबल शूट भी बिल्कुल प्रिकॉशन के साथ कर पाएंगे। अगर आपके सिस्टम में कभी भी कोई फॉल्ट आ गया, जब आपको नॉलेज होगी तो आप प्रिकॉशन मिलोगे कि हाँ भाई यहाँ पे ये दिक्कत है तो मुझे दूसरी चीज़ नहीं छेड़नी चाहिए, नहीं तो वो भी खराब हो सकती है। सो गाइज अगर आपको नॉलेज है तो आप प्रिकॉशन के साथ काम करेंगे। सो गाइज ये बहुत सारे इसके एडवांटेज हैं। अगर आप हार्डवेयर सीख लेते हैं तो आपका फ्यूचर और इसी के साथ साथ आप एक स्मार्टर पर्सन भी बन जाएंगे एंड अपने कंप्यूटर सिस्टम या आप जहाँ पे भी जॉब करते हैं वहाँ के कंप्यूटर सिस्टम बहुत ही आसानी से ट्रबल शूट कर पाएंगे। एंड इसी के साथ साथ आपको नॉलेज होगा तो आप कोई भी फॉल्ट आसानी से पता कर पाएंगे। अब यहाँ क्वेश्चन आता है what after hardware. अब मैंने ये मान लिया कि आपने हार्डवेयर अच्छी तरीके से सीख लिया, तो एज अ करियर ऑप्शन आपको इसके बाद क्या करना चाहिए। सो गाइज मेरी मानो तो आप इसके बाद हार्डवेयर का एक कोर्स होता है कॉम्पटिया ए प्लस, आप वो करो, क्योंकि उसमें सारे कंपोनेंट्स के बारे में एकदम ब्रीफली, एकदम बारीक से रूट खोद खोद के सारी चीजें बताई गई हैं। इसी के साथ साथ it concludes all peripherals, उसमें सारे कंपोनेंट जो कि सीपीयू के अंदर होते हैं या पेरिफेरल्स जो कि बाहर आपको फिजिकली दिखने को मिलते हैं, जैसे मॉनिटर, माउस, कीबोर्ड, इन सब के बारे में एक एक हिस्ट्री से सारी चीज़ें बताई गई हैं। इसके बाद हैविंग सम बेसिक कॉन्सेप्ट, सारे concept, having trouble shooting concept, सारे ट्रबल शूट की कोई भी प्रॉब्लम आती है तो उसे हम कैसे ठीक करें, कैसे उसे ट्रबल शूट करें, वो सारे कॉन्सेप्ट अच्छी तरीके से बताए गए हैं। इसी के साथ साथ best for learning after hardware, hardware करने के बाद अगर आप कॉम्पटिया ए प्लस कर लोगे तो आपको हार्डवेयर से रिलेटेड हर एक कॉन्सेप्ट, हर एक चीज ऐसे क्लियर हो जाएगी कि आप एज आ हार्डवेयर साइंटिस्ट भी कहलाओगे। सो गाइस, इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, यहाँ पे मैंने कुछ उन टॉपिक्स के बारे में मेंशन कर रखा है। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कंप्यूटर, कंप्यूटर क्या है, कैसे वर्क करता है। इसके बाद हम पढ़ेंगे इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस, हमारे कंप्यूटर में कौन-कौन सी डिवाइसेस होती हैं, कौन सी इनपुट होती है, कौन सी आउटपुट होती है एंड उनके क्या वर्क्स होते हैं, इसके बारे में पढ़ेंगे। इसके बाद हम पढ़ेंगे software and its types, software क्या होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं एंड इसी के साथ साथ कौन-कौन से सॉफ्टवेयर कौन सी कैटेगरी में आते हैं। इसके बाद हम पढ़ेंगे हार्डवेयर एंड कंपोनेंट्स, हार्डवेयर क्या होता है एंड हार्डवेयर में कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं, उनमें कौन-कौन से कैटेगरीज होती हैं एंड वो कैसे काम करते हैं। इसके बाद हम हार्डवेयर कंपोनेंट्स में पढ़ेंगे माइक्रो प्रोसेसर के बारे में ब्रीफली, बिल्कुल जड़ खोद खोद के माइक्रो प्रोसेसर की हर एक चीज को अच्छे से समझेंगे। इसके बाद हम मदरबोर्ड के बारे में पढ़ेंगे, मदरबोर्ड में भी सेम कॉन्सेप्ट हम एकदम जड़ खोद खोद के हर चीज के बारे में पढ़ेंगे। इसके बाद हम पढ़ेंगे प्राइमरी मेमोरी, प्राइमरी मेमोरी क्या होती है, कितने टाइप की होती है एंड इसका क्या यूज होता है, ये पढ़ेंगे। इसके बाद हम पढ़ेंगे सेकेंडरी मेमोरी के बारे में, सेकेंडरी मेमोरी क्या होती है, कितने टाइप की होती है एंड इनका क्या यूज होता है। इसके बाद हम सीमॉस के बारे में पढ़ेंगे, सीमॉस क्या होता है और उसका क्या वर्क होता है हमारे कंप्यूटर सिस्टम में। इसके बाद हम बायोस के बारे में पढ़ेंगे, बायोस कितने टाइप के होते हैं, U E F I and legacy, इन दोनों में क्या अंतर है एंड ये कौन कौन से सिस्टम में प्रोवाइड होते हैं एंड इसी के साथ साथ इनका वर्क क्या होता है। इसके बाद हम पढ़ेंगे केबल और पोर्ट्स के बारे में, कौन कौन सी केबल्स हमारे कंप्यूटर में यूज होती हैं एंड इसी के साथ साथ हमारे सिस्टम में कौन कौन से पोर्ट्स यूज होते हैं। इसके बाद हम पढ़ेंगे मदरबोर्ड के कॉन्सेप्ट्स, उसमें कौन कौन से कंपोनेंट्स लगते हैं एंड क्या क्या उनका काम होता है। जैसे सबसे पहले हम पढ़ेंगे हार्ड डिस्क के बारे में, इसके बाद सॉलिड स्टेट ड्राइव के बारे में, इसके बाद हम पढ़ेंगे ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव के बारे में, इसके बाद एस एम पी एस क्या होता है एंड इसके वर्क क्या होते हैं। इसके बाद हम पढ़ेंगे स्कैनर और प्रिंटर बिल्कुल ब्रीफली। इसके बाद हम कुछ ऐसी मैन्युफैक्चरर ब्रांड के बारे में जानेंगे जो इन सभी कंपोनेंट और पेरिफेरल को वर्ल्ड इंटरनेशनल लेवल पे मैन्युफैक्चर करती हैं एंड वो टॉप मैन्युफैक्चरर है इन सभी कंपोनेंट ऑफ पेरिफेरल्स की। So guys, set yourself, take a note, copy and pen. आप सारे कॉन्सेप्ट जो इस Video में चलते जाएंगे आप उसे नोट करते जाएं एंड इसी के साथ साथ वो सारी इंफॉर्मेशन जो आप इसमें Video में देखेंगे बिल्कुल अच्छे से देखें ताकि आपको वो सारे कॉन्सेप्ट बिल्कुल अच्छी तरीके से गैदर हो पाए। So guys, let's get started.
सो गाइस, सबसे पहले जानते हैं what is computer. वैसे तो आपको पता ही होगा कंप्यूटर क्या होता है, कैसा दिखता है एंड क्या क्या उसमें यूज़ होता है, लेकिन एज अ नॉलेज अगर आपसे कोई पूछ लेता है कि कंप्यूटर क्या है तो आपको उसे एक इम्प्रेसिव सी डेफिनेशन देनी पड़ती है। सो गाइस, जान लेते हैं एक अच्छी सी इंप्रेसिव डेफिनेशन कंप्यूटर के बारे में। सो गाइस, यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी डेफिनेशन है। In basic term, a computer is an electronic device that processes data, converting it into information that is useful to people. Any computer, regardless of its type, is controlled by programmed instruction which gives the machine a purpose and tell it what to do. So guys, जो आपका कंप्यूटर होता है वो इंस्ट्रक्शन के बेस पर ही काम करता है। आपका जो कंप्यूटर होता है वो बिल्कुल डम्ब मशीन होती है एंड वो ज़ीरो और वन की लैंग्वेज समझती है, जिसे हम कहते हैं बाइनरी लैंग्वेज। सो गाइस, क्या होता है कि हमें जो भी इंस्ट्रक्शन देनी होती है वो हम कंप्यूटर को एज अ इनपुट देते हैं एंड कंप्यूटर उसे प्रोसेस करके एज अ आउटपुट हमें रिजल्ट दे देता है। सो गाइस, जो कंप्यूटर है वो डाटा को, अनप्रोसेस्ड डाटा को लेता है एंड कन्वर्ट करता है उसे इंफॉर्मेशन पे। इसका जो सिस्टम काम करता है वो होता है प्रोग्रामिंग इंस्ट्रक्शन पे, जो कि आपने सुना होगा कंप्यूटर हमारी भाषा नहीं समझता, हमें इंटरेक्ट करने के लिए कंप्यूटर से एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का यूज़ करना पड़ता है, जो कि हमारी लैंग्वेज को एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के सिंटैक्स के हिसाब से उसे मशीन लैंग्वेज में चेंज करती है एंड जो कंप्यूटर हमारी भाषा समझ पाता है। सो गाइस, बेसिकली आप इतना समझ लें कि कंप्यूटर एक ऐसी मशीन है जो कि अपने आप कोई भी काम नहीं कर सकती बिना किसी यूज़र के इनपुट दिए। हम जब भी इनपुट देंगे तो उसे समझकर कंप्यूटर हमें आउटपुट देगा, कोई भी काम अपने आप कंप्यूटर में नहीं होता है। सो गाइस, अब जान लेते हैं कुछ टाइप्स के बारे में कंप्यूटर के। सबसे पहला टाइप हमारे पास आता है पर्सनल कंप्यूटर, सेकंड नंबर पे आता है main frame computer, third number पे आता है मिनी कंप्यूटर और फोर्थ नंबर पे हमारे पास आता है सुपर कंप्यूटर। सो गाइस, सबसे पहले आता है personal computer. So guys, personal computer वो सभी कंप्यूटर होते हैं जो कि आपको नॉर्मली कहीं पे भी देखने को मिल जाते हैं, चाहे वो आपका ऑफिस हो, स्कूल हो, घर हो, बैंक हो या फिर कोई भी पोस्ट ऑफिस हो। सो गाइस, यहाँ पे हर जगह आपका पर्सनल कंप्यूटर यूज़ होता है, जो कि आपके एक टेबल या आपकी डेस्क में रखा होता है, जो कि फिजिकली आपको उसमें सीपीयू, कीबोर्ड, माउस, मॉनिटर ये सब आपको इजीली देखने को मिल जाते हैं। इनका बेसिकली यूज़ एक नॉर्मल मीडियम रेंज के कामों के लिए होता है, चाहे वो कोई भी ऑफिस डॉक्यूमेंट वर्क हो या कोई भी नॉर्मल जो भी वर्क होते हैं, ऑफिशियली वर्क होते हैं या होम के वर्क होते हैं, उन वर्क को करने के लिए यूज़ होता है। सो गाइज, इसमें क्या होता है कि आपका जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन होती है वो भी आप इसे सेव करके रख सकते हैं एंड इसके साथ आप इसे कमर्शियल यूज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। जो बेसिक काम हम पर्सनल कंप्यूटर में कर सकते हैं वो है कम्युनिकेशन कर सकते हैं या म्यूज़िक सुन सकते हैं, वीडियोस देख सकते हैं, फोटोग्राफ एडिट कर सकते हैं, वीडियोग्राफी कर सकते हैं एंड बहुत सारे ऐसे काम भी कर सकते हैं जो कि आप एक कंप्यूटर सिस्टम में कर पाते हैं।
सो गाइज इसके बाद आता है main frame computer. Main frame computer कुछ आपको देखा होगा, आपने कभी भी बैंक गए होगे। सो गाइज आपको वहाँ पे कई बार ये सुनने को मिला होगा कि हमारा अभी सर्वर डाउन है, आप कुछ देर बाद आएँ एंड जो भी आपको काम कराना है कुछ देर बाद आप उसे फिर से ट्राई करें। सो गाइस जो सर्वर डाउन का मतलब यही होता है, आपने कभी भी अपने फ़ोन में चलाया होगा, कोई भी इंटरनेट चलाते हो तो आपको कभी भी ये सर्वर डाउन वाली प्रॉब्लम आपको कभी भी फेस करने को नहीं मिली होगी। लेकिन बैंक में ही हमेशा ऐसी दिक्कत क्यों आती है? क्योंकि गाइस जो बैंक होते हैं, ज़्यादातर इंडिया में बैंक जो होते हैं वो मेन फ्रेम कंप्यूटर पे ही वर्क करते हैं। मेन फ्रेम कंप्यूटर उनका जो होता है लोकल में ही एज अ सर्वर लगा होता है। मेन फ्रेम कंप्यूटर का काम क्या होता है कि अपने जो क्लाइंट्स होते हैं, जो उनके यूजर्स होते हैं, उन्हें लाइव जो भी काम देने होते हैं ना, जो भी सर्विस प्रोवाइड करनी होती है, उन्हें लाइव देनी पड़ती है। कि मतलब ये भी नहीं कि जो उन्होंने अभी इंस्ट्रक्शन दिया है तो उन्हें एक घंटे बाद दे दें उन्हें, ऐसा नहीं होता है। उसमें तुरंत उन्हें अपना रिप्लाई देना पड़ता है, या तो वो डाउन रहते हैं या तो उन्हें तुरंत रिप्लाई देना पड़ता है। सो गाइस जो तुरंत रिप्लाई देने वाली जो काम होते हैं उनका, उनकी वजह से जो कंप्यूटर बैंक होते हैं उन्हें मेन फ्रेम कंप्यूटर का यूज़ करना पड़ता है। एंड ज़्यादा अच्छी मेंटेनेंस ना होने की वजह से ये मेन फ्रेम कंप्यूटर जो बैंक के पास होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं एंड आपको कई बार इस प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है कि उनके सर्वर अभी डाउन हैं। सो गाइज इन कंप्यूटर का इस्तेमाल तभी करते हैं जब हमें कोई लाइव सर्विस अपने यूज़र्स को प्रोवाइड करनी होती है। इसके बाद गाइज आता है मिनी कंप्यूटर। मिनी कंप्यूटर वो सभी कंप्यूटर होते हैं जो आपको नॉर्मली आसानी से पोर्टेबल साइज पर देखने को मिल जाते हैं, चाहे वो लैपटॉप हो चाहे वो टैबलेट हो। Mini computer and micro computer में आपका यही अंतर है, जो माइक्रो कंप्यूटर होता है आपका वो बहुत ही पोर्टेबल साइज में होता है, जैसे कि आपका पाम टॉप, जिसे आप अपने पॉकेट में भी कैरी कर सकते हैं। सो गाइज माइक्रो कंप्यूटर आप अपने पॉकेट में भी कैरी कर सकते हैं। जो मिनी कंप्यूटर होते हैं वो पोर्टेबल तो होते हैं, लेकिन आप उन्हें पॉकेट में कैरी नहीं कर सकते, जैसे आपके लैपटॉप हो गए, आपके टैबलेट हो गए। सो गाइस जो मिनी कंप्यूटर होता है एंड आपका जो पर्सनल कंप्यूटर होता है उसमें यही अंतर है। जो मिनी कंप्यूटर होता है वो आप अपने पर्सनल यूज़ के लिए रखते हैं, उसे आप कोई भी कमर्शियल काम भी कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर कैटेगराइज उसमें आपका मिनी कंप्यूटर में आपका पर्सनल काम होता है, और जो आपका पर्सनल कंप्यूटर होता है उसमें आप ऑफिशियल वर्क भी कर सकते हैं। सो गाइस इसके बाद हमारे पास आता है super computer. Super computer are the most powerful computers made. ये सबसे ज़्यादा पावरफुल कंप्यूटर होते हैं। इनका यूज़ बड़ी बड़ी ब्रांड, बड़ी बड़ी कंपनियां, जाइंट कंपनियां उनका इनका यूज़ करती हैं अपने बड़े बड़े डाटा सेंटर में सुपर कंप्यूटर्स का यूज़ ये करती हैं, क्योंकि इनका जो सर्वर होता है वो इंस्टॉल करने के लिए एक बहुत ही high performance high end computer की ज़रूरत होती है, जो कि बहुत सारी कैलकुलेशंस पर सेकंड की स्पीड से करता रहे। क्योंकि जैसे आप गूगल है, आप गूगल में करोड़ों सर्च होती हैं, एक मिनट में करोड़ों सर्च होती हैं। सो गाइस इतने बड़े नंबर को मैनेज करने के लिए एक बहुत ही हाई लेवल के पीसीस की ज़रूरत पड़ती है। सो गाइस इन्हीं बड़ी हिट्स को कैलकुलेट करके, मतलब उनको कैटेगराइज करके बिल्कुल अच्छे तरीके से स्पीडली इनका रिजल्ट देने के लिए सुपर कंप्यूटर का ये कंपनियां यूज करती है। सो गाइज, इनके बहुत बड़े-बड़े डाटा सेंटर्स होते हैं जिसमें हजारों सुपर कंप्यूटर लगे होते हैं और उनमें सभी के उन्हीं कंपनियों के सर्वर इंस्टॉल्ड होते हैं। सो गाइज, इनका बहुत ही लार्ज स्केल में बहुत ही हाई एंड काम कराने के लिए सुपर कंप्यूटर का यूज होता है। सो गाइज, अब हम जान लेते हैं parts of the computer system. Computer system के कौन-कौन से पार्ट्स हैं एंड इनका यूज कंप्यूटर सिस्टम में को बनाने में किस तरीके से होता है। सबसे पहला जो हमारे पास पार्ट आता है वो होता है हार्डवेयर। हार्डवेयर क्या होता है कंप्यूटर में? हार्डवेयर वो सारी विजिबल या फिजिकल चीज़ें होती हैं जो आपको नॉर्मली कंप्यूटर में आसानी से देखने को मिल जाती है, चाहे वो मॉनिटर हो आपका, चाहे आपका कीबोर्ड हो, चाहे आपका माउस हो, चाहे सीपीयू हो, चाहे स्पीकर हो या चाहे आपका यूपीएस हो। और दूसरे नंबर पे आता है आपका सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर यानी वो प्रोग्राम और फीचर जो आपके आपके कंप्यूटर सिस्टम में इंस्टॉल्ड होते हैं, जो कि आपके लॉजिकली होते हैं, आपको फिजिकली तो आपको छूने को या टच करने को नहीं मिलते, लेकिन लॉजिकली आपको देखने को मिल जाते हैं, जिसमें आप कोई भी काम कर सकते हैं आसानी से। आप कोई भी सॉफ्टवेयर अपने मन मुताबिक अपनी कन्वीनियंस के लिए आप इंस्टॉल कर सकते हैं अपने कंप्यूटर सिस्टम में। थर्ड नंबर पे आता है हमारे पास डाटा। डाटा वो अनप्रोसेस्ड इंफॉर्मेशन होती है जिसका आप अपने कंप्यूटर सिस्टम में स्टोरेज पार्ट में आप उसे स्टोर कर सकते हो, और वो डाटा आपका पर्सनल डाटा भी हो सकता है, कमर्शियल डाटा भी हो सकता है, एंड कोई भी ऐसा डाटा हो सकता है जिसका यूज आपको करना हो। सो गाइज, आप जान लेते हैं सॉफ्टवेयर क्या होते हैं एंड कितने टाइप्स के होते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं software. Software is a set of instruction that makes the computer perform task. In other words we can say that software tells the computer what to do. So guys, आपने सुना होगा जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस होती हैं उसमें क्या होता है कि जब एक छोटा सा कोड बन जाता है, सो गाइज उस कोड को हम रन कराते हैं तो वो एक कंप्यूटर की लैंग्वेज में कन्वर्ट होता है एंड इसके बाद हमें आउटपुट देता है। सो गाइज, सॉफ्टवेयर क्या होता है कि सॉफ्टवेयर बहुत सारी इंस्ट्रक्शंस से बना होता है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस। इंस्ट्रक्शंस क्या होते हैं? वही प्रोग्राम्स होते हैं जो कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में लिखे गए होते हैं। सो गाइस, बहुत सारे प्रोग्राम्स का जो सेट होता है, बहुत सारे प्रोग्राम्स को आपस में मिला दो तो एक सेट बनेगा। तो सेट क्या होता है? सॉफ्टवेयर होता है। सो सॉफ्टवेयर बहुत सारे प्रोग्राम का सेट होता है जो कि किसी भी कंप्यूटर को टास्क कराने के लिए हम अपने सिस्टम पे इंस्टॉल करते हैं। वो सॉफ्टवेयर जो होता है वो कंप्यूटर को बताता है कि आपको करना क्या है। जैसे मैंने कर लिया माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, तो ऑफिस में यही तो बताता है कंप्यूटर को कि जो भी यूजर टाइप करेगा ऑफिस में तो वो आपको उसमें टाइप करना है एंड सेव कर देना है। सो गाइज, ये कोई स्पेसिफिक या कोई भी मकसद के लिए हम कंप्यूटर में अपने सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हैं। सो गाइज, सबसे पहले हम जानते हैं इनके कितने टाइप होते हैं। सो, इनके तीन टाइप होते हैं। सबसे पहला सिस्टम सॉफ्टवेयर, दूसरा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और तीसरा यूटिलिटी सॉफ्टवेयर।
सो, अब हम जानेंगे सिस्टम सॉफ्टवेयर के बारे में। सबसे पहले सिस्टम सॉफ्टवेयर में क्या होता है, दो software which are used to provide interface between user and hardware is known as system software. So guys, system software वो सॉफ्टवेयर होते हैं जो कि यूजर और हार्डवेयर के बीच में इंटरफेस प्रोवाइड करते हैं। इसका मतलब यूजर और हार्डवेयर, सबसे पहली प्रायोरिटी हार्डवेयर के बाद क्या होती है कंप्यूटर सिस्टम में, एक ऐसा सॉफ्टवेयर डालना जिससे हम कोई भी दूसरे सॉफ्टवेयर को आसानी से रन कर पाए। आप ऑपरेटिंग सिस्टम को डाले बिना अपने सिस्टम में कोई भी सॉफ्टवेयर आप रन नहीं कर सकते हो। ऑपरेटिंग सिस्टम से मेरा मतलब आपकी जो विंडोज हो गई या मैक में आपका जो मैक का वर्जन होता है वो हो गया, लिनक्स हो गया। सो गाइस, ये जो होते हैं सबसे पहली प्रायोरिटी होती है आपके कंप्यूटर सिस्टम को रन करने में ऑपरेटिंग सिस्टम, ये आता है सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंडर। सो इसके बाद आता है हमारे पास एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। दो software which are used to perform a particular task is known as application software. So guys, जो भी सॉफ्टवेयर हम अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करते हैं किसी भी स्पेसिफिक या कोई भी पर्टिकुलर कोई भी एक अलग सा काम कराने के लिए, उसे हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहते हैं। जैसे एडोबी फ्लैश प्लेयर, हम एडोबी फ्लैश प्लेयर का यूज क्यों करते हैं? हमें जब भी कोई थ्री डी वीडियो चलाना हो या थ्री डी एनिमेशन का कुछ भी काम करना हो, सो गाइस हम इसे तब यूज करते हैं, हमें कोई भी स्पेसिफिक काम करना है। So guys application software third party software भी हो सकते हैं आपके। सो, इनका यूज हम तभी करते हैं जब हम कोई भी स्पेसिफिक काम कराना होता है। आपके फ्लैश प्लेयर भी यही हो गया, वीएलसी प्लेयर भी यही हो गया, आपके सारी external three third party application सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में ही आते हैं। सो गाइस इसके बाद हमारे पास आता है utility software. Those software which are used as a helping tool for our convenience is known as utility software. So guys जो भी हमारी कन्वीनियंस के लिए, जो भी हमारी मदद के लिए जो हमारे जो सॉफ्टवेयर बने हैं, जैसे हमें कोई भी दिक्कत आ रही है तो उसे सॉल्व करने के लिए जो सॉफ्टवेयर हम यूज करते हैं वो हमारे यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होते हैं। जैसे एंटीवायरस, एंटीवायरस हमारी मदद कैसे, कैसे करते हैं? हमारे सिस्टम में सिक्योरिटी देते हैं, कोई भी malware, threat, virus, trojan horse या कोई भी बाहर की एक्सटर्नल अनऑथराइज्ड एक्सेस, कुछ भी जो मतलब गलत चीज है, मालवेयर है, कुछ भी है, उन्हें रोकने के लिए हम एंटीवायरस का यूज करते हैं। ये हमारी हेल्प करता है हमें एक सिक्योर सिस्टम प्रोवाइड करने में। सो गाइज वो सारे सॉफ्टवेयर जो हमारी हेल्प करते हैं वो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होते हैं। सो गाइज अब हम यहाँ जान लेते हैं कुछ और कैटेगरीज के बारे में सॉफ्टवेयर की। सबसे पहले हमारे पास कैटेगरी आती है यहाँ पे फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर की। So freeware software is available without any cost. Any user can download it from the internet and use it without paying any fee. So guys ये वो सॉफ्टवेयर होते हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल होते हैं किसी के लिए भी, एंड इसे आपको सिंपली क्या करना है, डाउनलोड करना है इंटरनेट से एंड इसे बिना कुछ भी पैसे दिए इजिली जब तक आपको यूज करना है आप इसे यूज करते रहिए। सो गाइज ये वही सॉफ्टवेयर है जिन्हें आप नॉर्मली आप यूज करते भी होंगे। जैसे आपका यहाँ पे एडोबी रीडर, एडोबी रीडर क्या है, ये एक छोटा सा रीडर का सॉफ्टवेयर आता है एडोबी की तरफ से। इसमें आप अपनी पीडीएफ डॉक्यूमेंट आसानी से डिस्प्ले करा सकते हैं। सो गाइज ये एक फ्री सॉफ्टवेयर है, आप इसे कोई भी फीस आपको पे नहीं करनी पड़ती है एंड ये फ्री टू यूज है, कोई भी इसे डाउनलोड करके यूज कर सकता है।
सो गाइस सेकंड नंबर पे हमारे पास आते हैं shareware software. It is a software that is freely distributed to users on a trial basis. It usually comes with a time limit, and when the limit expires, the user is asked to pay for the continued services. Example WinZip. So guys, ये वो सॉफ्टवेयर होते हैं जो कि सिर्फ ट्रायल बेसिस पे आपको अवेलेबल होते हैं। जब इनका ट्रायल बेसिस खत्म हो जाता है तो आपको कुछ इनको इनका जो भी पैकेज होता है उसे आपको पे करना पड़ता है आगे को इसे यूज करने के लिए। सो गाइज जैसे आपका विनजिप, विनजिप में क्या होता है, आपको थर्टी डेज का ट्रायल मिलता है। सेम ऐसे ही फोटोशॉप में क्या होता है, आपको थर्टी डेज का ट्रायल मिलता है, आप उसे तब तक आप यूज कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या होता है कि आपको उसका कुछ फिक्स प्राइस उसका जो होता है वो आपको पे करना पड़ता है, जिससे आपको उसके आगे की अवेलेबिलिटी मिल जाती है। सो गाइज ये होते हैं शेयरवेयर सॉफ्टवेयर। सो अब बात करते हैं ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर की। So these kinds of softwares are available to users within with the source code, which means that a user can freely distribute and modify the software and add additional features to the software. So guys, ये वो सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो कि सोर्स कोड के साथ आपको अवेलेबल मिल जाते हैं। सोर्स कोड का मतलब जिन कोड्स के मिला के वो सॉफ्टवेयर बना है वो सारे प्रोग्रामिंग कोड भी आपको इसमें मिल जाते हैं एंड ये फ्री डिस्ट्रीब्यूटेड है, कोई भी इसे डाउनलोड कर सकता है एंड मॉडिफाई भी कर सकता है। मॉडिफाई से मतलब आप इसे अपना एक नया लुक भी दे सकते हैं, आप इसमें कोई भी जो भी चीजें हैं उसे चेंज करके अपना एक नया सॉफ्टवेयर भी इसे तैयार कर सकते हैं, जिसे हम मोडेड सॉफ्टवेयर भी कहते हैं। सो गाइज जैसे इसमें लिनक्स का एग्जांपल दे रखा है, लिनक्स एक free distributive open source software है जिसे बहुत सारे डिस्ट्रीब्यूशन ने डिस्ट्रीब्यूट कर मतलब इसे मॉडिफाई भी किया है। जैसे इसमें आपको बहुत सारे डिस्ट्रीब्यूशन इसीलिए देखने को मिलते हैं क्योंकि ये ओपन सोर्स है, इसके जो सोर्स कोड है वो कई बार मॉडिफाई भी हुए हैं। सो, सबसे पहले आपको इसमें एग्जांपल मिल जाएगा रेड हैट का, काली लिनक्स का, पैरट ओएस का एंड उबंटू का। ये सारे जो लिनक्स के ही डिस्ट्रीब्यूशन है जो कि सोर्स कोड की मदद से कई टाइप के मॉडिफिकेशन के द्वारा बनाए गए हैं। सो गाइस हमारे पास चौथी कैटेगरी आती है प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर की। Proprietary software is any software that is copyrighted and bears limits against use, distribution and modification that are imposed by its publisher. So guys ये वो सॉफ्टवेयर होते हैं जो कि लिमिट के हिसाब से आते हैं। अगर आप इन्हें किसी के साथ शेयर करेंगे या कोई भी इसमें मॉडिफिकेशन करने की कोशिश करेंगे तो इसमें आपको कॉपीराइट का क्लेम भी झेलने को मिल सकता है, जिससे आपको ये सॉफ्टवेयर ब्लॉक कर देगा या बैन कर देगा आपके सिस्टम में इंस्टॉल होने से। सो गाइस इसमें क्या होता है कि आपको जो भी सॉफ्टवेयर होता है उसके साथ एक की प्रोवाइड करी जाती है या एक एक्टिवेशन प्रोवाइड किया जाता है जो कि एक सिस्टम पे एक बार ही एक्टिवेट हो सकता है। जैसे कि यहाँ पे एम एस ऑफिस है, आप सिंपली एंटीवायरस का एग्जांपल भी ले सकते हैं। जैसे एंटीवायरस है, आपने कोई परचेज किया है आपने कोई भी ई कॉमर्स साइट से एंड उसे आप उसके साथ आपको एक की मिली है, तो आप एक सिस्टम में एक बार ही उसे इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आप दूसरे सिस्टम में उसे इंस्टॉल करने की कोशिश करेंगे तो वहां पे वो इंस्टॉल नहीं होगा, आपको एरर देगा। सो गाइस इसे हम एक सिस्टम में एक बार ही यूज कर सकते हैं। इसे यूज करने इसे शेयर करने की आपको परमिशन नहीं होती है, ना ही आपको इसको मॉडिफाई करने की कोई परमिशन होती है। सो गाइज ये बहुत ज़्यादा इसमें टफ रेस्ट्रिक्शंस होती हैं। सो गाइज यही होते हैं आपके प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर्स। सो गाइज अब हम यहाँ से जानेंगे हार्डवेयर के बारे में। So the mechanical devices that make up the computer are called hardware. A computer's hardware consists of interconnected electronic devices that you can use to control the computer's operation, input and output. So guys, वो सारी मैकेनिकल डिवाइसेस हार्डवेयर कहलाती हैं जो कि आपस में कनेक्ट होती हैं, जो कि एक आपस में कनेक्ट होकर एक सिस्टम की फॉर्मेशन करती है, जिनके मदद से आप इनपुट और आउटपुट जैसे ऑपरेशंस परफॉर्म करा सकते हैं अपने कंप्यूटर सिस्टम में। वो इनपुट और आउटपुट के ऑपरेशंस किन चीज़ों की मदद से होते हैं? वो कुछ डिवाइसेस की मदद से होते हैं जो कि कंप्यूटर सिस्टम में आपस में इंटरकनेक्टेड होती हैं। सो गाइस इनके बारे में हम सारे कंपोनेंट आगे पढ़ेंगे। उनसे पहले जान लेते हैं असेंबलिंग ऑफ कंप्यूटर। हमें कंप्यूटर को बनाने में क्या-क्या असेंबलिंग करनी पड़ती है। सो गाइस हमें जब भी कोई कंप्यूटर बनाने पड़ते हैं तो उसमें बहुत सारे एक्सटर्नल पेरिफेरल्स, आपके बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं जो कि कीबोर्ड, माउस ये सब होता है, उन्हें आपस में इंटरकनेक्ट करना पड़ता है। सो उसे ही इंटरकनेक्शन को हम कहते हैं असेंबलिंग। असेंबलिंग का कंप्यूटर यानी एक कंप्यूटर को आपस में बहुत सारे कंपोनेंट्स को कनेक्ट करके एक कंप्यूटर को बनाना। सो, इसमें हम दो टाइप की असेंबलिंग कर सकते हैं, एक तो सेम ब्रांड की और एक डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड की। सेम ब्रांड में क्या है कि आप सारी अपने कंपोनेंट्स, अपने पेरिफेरल सारे एक ही ब्रांड के लिए, चाहे आपका माउस है, चाहे आपका कीबोर्ड है, चाहे आपका मॉनिटर है, चाहे आपका कैबिनेट है, तो सभी एक ही ब्रांड का आप लें, या तो आप डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड का भी ले सकते हैं। या आप अपने बजट के हिसाब से आप डिसाइड करें कि आपको सेम ब्रांड का चाहिए या आपको डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड का चाहिए। सो गाइज इससे आपको कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है कि आप डिफरेंट ब्रांड का ले रहे हैं या सेम ब्रांड का ले रहे हैं। आप कोई भी ब्रांड का कोई भी कंपोनेंट आसान ले सकते हैं जो भी आपको सही लगे या जो भी आपके बजट में आ जाए। सो गाइज अब जान लेते हैं types of hardware devices. So guys हमारे पास बेसिकली दो टाइप के डिवाइसेस होते हैं। सबसे पहला इनपुट डिवाइस और दूसरे नंबर पर आता है हमारे पास output device. So input device, those devices which are used to give input in computer system are known as input devices. So guys Jin devices का यूज करके हम अपने कंप्यूटर सिस्टम में इंस्ट्रक्शंस दे सकते हैं, उसे कुछ बता सकते हैं, काम करने की आ, मतलब हुक्म दे सकते हैं, या कुछ भी आप इंस्ट्रक्शन मान लो इनपुट दे सकते हैं। सो गाइस उन डिवाइसेस को हम इनपुट डिवाइसेस कहते हैं। जैसे आपका सबसे पहले कीबोर्ड मान लो, आप कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है, आप इसमें जो भी टाइप करेंगे तो वो आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे टाइप हो जाएगा। तो आप यहाँ से बटन को दबा के एक की स्ट्रोक दे रहे हो, आप यहाँ से इनपुट दे रहे हो, तभी तो वो टाइप हो रहा है। सो कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है। और output device, those device which are used to take output as result of our input in our computer system are known as output device. यानी वो डिवाइसेस जो कि आपको आउटपुट दे रहे हैं एज अ रिजल्ट, रिजल्ट के तौर पे आपको आउटपुट दे रहे हैं जब आप इनपुट करते हो। जैसे मैंने यहाँ पे अपना नाम टाइप किया A D A R S H Adarsh, तो वहां पे मुझे वो प्रोसेस रिजल्ट आपको क्या देगा, वो मेरा नाम वहाँ पे लिखा आ जाएगा मॉनिटर पे। तो गाइस जो हमारे मॉनिटर है वहीं पे तो वो नाम लिखा आ रहा है, तो वो आउटपुट हमें क्या दे रहा है, मॉनिटर ही तो दे रहा है वो आउटपुट। सो गाइस हमारा मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस हो गया। सो ये था इनपुट और आउटपुट पे अंतर। इनपुट वो जिससे हम कंप्यूटर को कोई कमांड इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं, और आउटपुट वो जो रिजल्ट उस इनपुट का प्रोसेस होने के बाद जो डिवाइस उसका आउटपुट दे वो आउटपुट डिवाइस। सो गाइस यहाँ पे हम जान लेते हैं कुछ इनपुट डिवाइसेस के बारे में। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कीबोर्ड, कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है जिसे आप बटन दबा के कोई भी इनपुट आसानी से कंप्यूटर को प्रोवाइड कर सकते हो। माउस, माउस भी एक इनपुट डिवाइस है जिसे आप पॉइंटर की मदद से आप कोई भी ग्राफिकली किसी भी चीज़ को डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हो या राइट क्लिक करके बहुत सारे ऑप्शन पे कोई किसी भी ऑप्शन का यूज कर सकते हो। ट्रैक बॉल, सो गाइस आपने देखा होगा पहले के माउस में एक बॉल आया करती थी नीचे की साइड, मैकेनिकल माउस कहते थे जिसे। सो गाइस वो जो बॉल होती थी उसका यूज भी हम पॉइंटिंग के लिए करते थे, जैसे हम माउस का यूज करते हैं। सो गाइस उसका यूज करके भी आप पॉइंटर इधर से उधर ले जाके इनपुट दे सकते हो। सो इसके बाद आता है ग्राफिक टैबलेट। ग्राफिक टैबलेट वो टैबलेट होता है जिसका यूज करके आप ग्राफिक डिजाइनिंग कर सकते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा एक टैबलेट टाइप का बहुत बड़ा सा डिवाइस होता है जो कि यूएसबी से कंप्यूटर में कनेक्ट होता है एंड स्टाइलस नाम का एक पेन आता है जिसकी मदद से आप नॉर्मली काम कर सकते हैं। जैसे आपने कई एजुकेशनल चैनल पे देखा होगा कंप्यूटर स्क्रीन पे ही वो पेन टाइप का वो चलाते हैं, तो उसमें टाइप मतलब बिल्कुल जैसे बोर्ड में चलाते हैं वैसे ही वहाँ पे लिखते हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पे करके दिखा देता हूँ, ऐसे कुछ, जैसे ऐसे कुछ लिखते हैं। सो गाइज ये तो मैं अभी माउस की मदद से लिख रहा हूँ इसलिए अच्छे से नहीं लिख पा रहा हूँ, लेकिन जो ग्राफिक टैबलेट होता है उसकी मदद से आप आसानी से लिख सकते हैं। सो गाइज यही अंतर होता है ग्राफिक टैबलेट और माउस से ऐसे टाइप का टेक्स्ट लिखने में। सो गाइज ग्राफिक टैबलेट भी हमें इनपुट देने के लिए ही यूज होता है। सो गाइज ग्राफिक टैबलेट भी एक इनपुट डिवाइस हो गया। इसके बाद आता है गेम कंट्रोलर्स। सो गाइज जो गेम कंट्रोलर्स होते हैं, जैसे आपका गेमिंग कंसोल हो गया या आपका जॉयस्टिक हो गया। सो गाइज ये भी एक गेमिंग खेलने में हम इनपुट देते हैं, तो गाइज ये भी एक इनपुट डिवाइस हो गए। टच स्क्रीन, टच स्क्रीन आपके जो मोबाइल फोन है, टैबलेट है, आजकल तो डेस्कटॉप लैपटॉप भी आपके टच स्क्रीन आने लगे हैं। सो गाइस हम उसे टच करके हम उसमें इनपुट दे सकते हैं। सो गाइस ये भी एक इनपुट डिवाइस हो गए। वेबकैम, वेबकैम क्या यूज होता है, बाहर की वर्ल्ड की जो भी पिक्चर्स हैं या जो भी वीडियोस हैं उसे कैप्चर करने के लिए हम वेबकैम का यूज करते हैं। सो गाइज ये बाहर की चीजों को कैप्चर कर रहा है, इनपुट ले रहा है बाहर के वर्ल्ड से। सो गाइज वेबकैम भी एक इनपुट डिवाइस हो गया। या माइक्रोफोन, माइक्रोफोन भी बाहर के ही ऑडियो को एज अ इनपुट लेता है एंड उसको एनालॉग सिग्नल में बदल के हमारे कंप्यूटर में जाके सेव कर देता है। सो गाइज वो बाहर के वर्ल्ड से ही तो ऑडियो का इनपुट ले रहा है। सो गाइज माइक्रोफोन भी एक इनपुट डिवाइस हो गया।
सो गाइस, अब बात कर लेते हैं कुछ आउटपुट डिवाइसेस के बारे में। सबसे पहले हमारे पास आ जाता है मॉनिटर। मॉनिटर जो भी हम कुछ भी काम कर रहे हैं अपने सिस्टम में, तो उसका आउटपुट हमें कहाँ दिख रहा है, हमें विजिबल कहाँ हो रहा है, वो मॉनिटर में ही तो हो रहा है। सो गाइस, मॉनिटर सबसे पहला हमारा आउटपुट डिवाइस आता है, वो है मॉनिटर। इसके बाद प्रिंटर। प्रिंटर का काम क्या होता है, सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में कन्वर्ट कर देना। जो भी हमारे पास डॉक्यूमेंट कंप्यूटर में है उसे अगर हमें एक कागज पे या एक पेज पे हमें चाहिए प्रिंट, तो हम प्रिंटर का यूज करते हैं। हम प्रिंटर की मदद से ही उसे प्रिंट करते हैं। सो गाइस, जो हमारा प्रिंटर है वो सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में ही तो कन्वर्ट करता है। वो जो हमारा जो आउटपुट है वो हमें पेज पे ही तो प्रिंट करके देता है, आउटपुट तो दे रहा है ना वो। सो प्रिंटर भी हमारा एक आउटपुट डिवाइस हो गया। Audio speaker, audio speaker magnetic electromagnetic base पे काम करते हैं एंड ये जो आपके एनालॉग सिग्नल होते हैं उसे ऑडियो, ऑडियो जो होता है उसमें आपको एमिट कर देते हैं, आउटपुट दे देते हैं। ये भी एक आउटपुट डिवाइस हो गया। हेडफोन, हेडफोन का भी काम सेम स्पीकर की तरह है, बस ये थोड़ी नॉर्मल वॉइस, बिल्कुल हल्की वॉइस में आपके कान पे आउटपुट देते हैं। हेडफोन भी एक आउटपुट डिवाइस है। प्रोजेक्टर, प्रोजेक्टर में क्या होता है, लाइट जो होती है लाइट एमिट करता है, पिक्चर, मोशन पिक्चर जो भी होती है आपकी लाइट में एमिट कर देता है। ये भी आपका एक आउटपुट डिवाइस हो गया। जीपीएस, जीपीएस में आपके सिग्नल्स आउटपुट होते हैं, सिग्नल्स आपके एमिट होते हैं। सो ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, आप जहाँ पे भी हो वहाँ पे आपके सिग्नल्स ही तो निकलते हैं, तभी तो आप ट्रैक भी हो पाते हैं एंड जो भी आपका क-, काम होता है लोकेशन से आप तभी कर पाते हो। इसमें आपके सिग्नल एमिट होते हैं, इस, इसलिए ये आपका आउटपुट डिवाइस है। Sound card and video card, ये भी आपका आउटपुट डिवाइस है, क्योंकि साउंड कार्ड जो होता है वो साउंड की विज-, आपकी जो विजिबिलिटी होती है, जो आपके, अ, उसमें फीचर्स होते हैं साउंड के, वो एज अ आउटपुट आपके सीपीयू के मदरबोर्ड को प्रोवाइड करता है। इस, यही सेम काम होता है वीडियो कार्ड का, ये भी आपका एज अ आउटपुट इसकी जो फीचर्स होते हैं वो आपके मदरबोर्ड को प्रोवाइड करता है, इसलिए ये दोनों भी आपके आउटपुट डिवाइस हो गए। इसके बाद अब हम जानते हैं मॉनिटर को अच्छी तरीके से। सो, सबसे पहले हम जानते हैं मॉनिटर क्या होता है। A monitor is an output device used to display the output as result. So guys, आपने कंप्यूटर में क्या-क्या काम किया या आपने क्या कमांड दी, उसका काम हो रहा है ठीक से या नहीं हो रहा है, या आपको कोई भी मूवी देखनी है या कुछ भी आपको काम करना है, सो गाइस उसे देखने के लिए आपको एक स्क्रीन का यूज तो करना ही पड़ेगा ना, ताकि आपको दिखे, विजिबल हो। सो गाइस उस काम के लिए हम एज अ आउटपुट डिवाइस हम अपना मॉनिटर का यूज करते हैं। There are five basic types of monitors. पांच तरीके के हमारे पास मा-, अ, अपने जो मॉनिटर हैं वो अवेलेबल होते हैं। सबसे पहला सीआरटी, कैथोड रे ट्यूब, दूसरा एलसीडी, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, तीसरा एलईडी, लाइट एमिटिंग डायोड, चौथा टीएफटी, थिन फिल्म ट्रांजिस्टर, पांचवा AMOLED, active matrix organic light emitting diode. So guys अब हम आगे इनके बारे में ब्रीफ से पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ते हैं सीआरटी के बारे में। Cathode ray tube.
Vacuum tube containing an electron gun, इसमें क्या होता है कि एक इलेक्ट्रॉन गन होती है, इसकी स्क्रीन के बीच में एक इलेक्ट्रॉन गन होती है जिसमें तीन कलर के इलेक्ट्रॉन गन होती है। सबसे पहले होती है रेड कलर की, दूसरी होती है ग्रीन कलर की, तीसरी होती है ब्लू कलर की, यानी आरजीबी कलर की गन्स होती हैं। सो गाइज ये करती क्या है, ये एक लाइट की बीम फेंकती हैं वैक्यूम ट्यूब, ट्यूब की मदद से, मतलब वैक्यूम ट्यूब लगी होती है उसी के बीच से एक रे फेंकती है लाइट की बीम, जो कि होती है रेड ग्रीन ब्लू कलर की। और जो लाइट की बीम होती है वो इलेक्ट्रॉन्स की मदद से बनी होती है। एंड वो जब फ्लोरोसेंट स्क्रीन, जो इसकी स्क्रीन होती है, उससे जब टकराती है तब जाके आपके वो जो स्कैटर हो जाते हैं आपके इलेक्ट्रॉन्स, वो जो स्कैटरिंग हो जाती है इलेक्ट्रॉन की, उससे जो आपकी इमेज होती है वो फॉर्म होती है। सो गाइस इसका ये कॉन्सेप्ट है कि एक तीन इसमें गन होती है इलेक्ट्रॉन गन, उससे इलेक्ट्रॉन एमिट होते हैं वैक्यूम ट्यूब की मदद से, एंड वो फ्लोरोसेंट स्क्रीन से जब टकराते हैं और स्कैटर हो जाते हैं तब आपकी इमेज फॉर्म होती है। सो गाइस ये था कॉन्सेप्ट सीआरटी का। अब बढ़ते हैं एलसीडी की तरफ, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। गाइस ये एक थिन फ्लैट पैनल की डिस्प्ले होती है जो कि इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिकली आपकी डिस्प्ले करती है इंफॉर्मेशन को। इसमें क्या होता है कि जो स्क्रीन होती है उसके पीछे लिक्विड भरा होता है, लिक्विड की मदद से इसमें इमेज फॉर्म होती है। एंड इसमें छोटे-छोटे सीसीएफएल बल्ब लगे होते हैं पूरी स्क्रीन में, जिनकी मदद से लिक्विड से जब इसका रिएक्शन होता है तब आपकी एक अच्छी इमेज फॉर्म होती है। इन कंपेयरिंग ऑफ एलईडी इसमें थोड़ी से इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन ज्यादा होता है। सो गाइस अब बात करते हैं एलईडी के बारे में, liquid crystal display. Instead of having a normal CCFL backlight, it uses light emitting diodes LED as a source of light behind the screen. So guys, जैसा कि मैंने आपको बताया एलसीडी में CCFL backlight का यूज होता है और एलईडी में आपका एलईडी का यूज होता है। इस चक्कर में एलईडी की जो लाइट कंजप्शन है वो बहुत कम होती है in comparing of LCD. And इसमें जो पैटर्न होता है उसमें कोई भी लिक्विड की जरूरत नहीं होती, इसमें सिंपल एलईडी बल्ब होती है जो कि पैटर्न में लगी होती है, बहुत सारी माइक्रो एलईडी लगी होती हैं जिनसे आपकी एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी की कलरफुल इमेज फॉर्म होती है। सो गाइस अब बात करते हैं टीएफटी के बारे में, यानी thin film transistor. Each pixel is controlled by from 1 to 4 transistors. So guys इसमें क्या होता है कि हर एक पिक्सल 4 ट्रांजिस्टर की मदद से कंट्रोल होता है and uses chemical and electrical properties to create a visible image on a screen. So guys इसमें क्या होता है, केमिकल और इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज होती है जिनकी मदद से जो इमेज होती है वो फॉर्म होती है। इसी चक्कर में आपने कई बार देखा होगा, आप बहुत सारे मॉनिटर्स होते हैं जिसमें स्क्रीन में बहुत सारे, अ, प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, किसी में कलर फेड हो जाते हैं, किसी में कलर के कुछ साइड से ज़्यादा इफेक्ट होने लगते हैं, किसी में ब्लू स्क्रीन हो जाती है साइड से, या रेड स्क्रीन हो जाती है, पिंक स्क्रीन हो जाती है।
और बहुत सारे कलर के डिफेक्ट से आ जाते हैं। सो गाइस वो ज़्यादातर मॉनिटर का चांस होता है टीएफटी में, क्योंकि इसमें जो केमिकल प्रॉपर्टीज है वो कई बार ऊपर नीचे बैलेंस अनबैलेंस्ड हो जाती हैं एंड या इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज उसमें ऊपर नीचे अनबैलेंस्ड हो जाती है, जिसकी वजह से केमिकल प्रॉपर्टीज में बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है एंड आपको कई बार कलर डल या आपका डिस्प्ले बहुत ज़्यादा दिक्कत करने वाली हो जाती है। सो गाइस सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये आपकी टीएफटी मॉनिटर्स में ही आती है। सो गाइस अब बात करते हैं एमोलेड के बारे में, यानी active matrix organic light emitting diodes. Guys ये भी एलईडी बेस्ड आपका मॉनिटर होता है। इसमें क्या होता है, ये ऑर्गेनिक एलईडी से बना होता है। अगर आपकी आंखों में प्रॉब्लम है so guys I recommended you to purchase AMOLED monitors, because इनकी जो छोटी छोटी एलईडीज होती है वो एक ऐसे कलर की पिक्चर फॉर्म करती है जिससे आपकी आई साइट को बिल्कुल भी अफेक्शन नहीं होता है। अगर आपकी आई साइट वीक है तो आप एमोलेड मॉनिटर्स का यूज करें, जिससे आपकी आंखों को दबाव भी नहीं पड़ेगा एंड आपको एक अच्छी इमेज आपके हिसाब से मिल जाएगी। सो गाइस अब बात कर लेते हैं types of connectors in monitors. हमें मॉनिटर को अपने सीपीयू से कनेक्ट करने के लिए कौन-कौन से कनेक्टर का यूज करना पड़ता है। सो गाइस ये तीन कनेक्टर्स हैं जो कि टाइम के हिसाब से चेंज होते चले गए हैं एंड मैं आपको इसको सीक्वेंस के हिसाब से बता देता हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं डीवीआई की, यानी डिजिटल वीडियो इंटरफेस की, जो कि कुछ इस टाइप का दिखता है, जो कि एक साइड आपके सीपीयू में लगेगा और एक साइड आपके मॉनिटर में लगेगा। ये 24 पिन का कनेक्टर होता था जिसमें आपको वीडियो और ऑडियो दोनों का सपोर्ट मिल जाता था, आप इसमें दोनों ही ट्रांसफर कर सकते थे। सो गाइज ये सबसे पहले यूज हुआ करता था। इसके बाद रिप्लेसमेंट में आ गया वीजीए। वीजीए का मतलब होता है वीडियो ग्राफिक्स एरे। ये 15 पिन का कनेक्टर होता है, इसमें सिर्फ और सिर्फ वीडियो ही ट्रांसफर हो सकता है एंड ये दिखने में कुछ इस तरीके का होता है एंड ये एक साइड आपके सीपीयू में लगता है और एक साइड आपके मॉनिटर में लगता है। सो गाइस सबसे अपग्रेडेड और सबसे अपडेटेड करंटली यूज होता है एचडीएमआई, जो कि एक साइड आपके सीपीयू में ग्राफिक कार्ड में लगेगा और दूसरी साइड आपकी मॉनिटर में लगेगा। इसकी मीनिंग होती है हाई डेफिनेशन मल्टीमीडिया इंटरफेस, जो कि कुछ इस टाइप का दिखता है। 19 पिन का HD video and audio connector होता है, इसमें आपके एचडी वीडियो और ऑडियो दोनों ही ट्रांसफर हो जाते हैं। सो गाइज अगर आप PS3, PS4 का भी यूज करोगे तो आपको उसमें वीजीए की जगह एचडीएमआई का ही यूज करने को मिलेगा। सो गाइज अब बात करते हैं what is keyboard. Keyboard के बारे में अच्छे से जानते हैं। So a keyboard is a input device used to input in computer system using some keystrokes. There are 5 basic types of keyboards. So guys keyboard एक इनपुट डिवाइस है जिसका यूज करके हम कुछ की स्ट्रोक्स की मदद से कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं, जो भी हमें काम कराना है वो बता सकते हैं, या आप मान लो इनपुट दे सकते हैं। सो गाइज इनका इस्तेमाल आप बटन स्ट्रोक दबाने से कर सकते हैं।
ये मार्केट में आपको पाँच तरीके से अवेलेबल हो जाते हैं। यहाँ पे मैंने पाँच की कैटेगरीज आपको बताई हुई हैं। सबसे पहला मैकेनिकल कीबोर्ड। मैकेनिकल कीबोर्ड हम तब यूज करते हैं जब हमें बहुत ज़्यादा टाइपिंग का काम करना पड़ता है। इनकी जो बटन होती है वो बहुत ज़्यादा स्मूथ होती है एंड आप देखोगे मैकेनिकल कीबोर्ड में जब आप काम करते हैं तो बहुत अच्छे की स्ट्रोक की आवाज़ आती है। सो गाइस, अगर हमें हाई लेवल का बहुत ज़्यादा टाइपिंग वर्क करना है तो हम मैकेनिकल कीबोर्ड का ही यूज़ करते हैं। सेकेंड नंबर पे हमारे पास आता है गेमिंग कीबोर्ड। अगर हम एक हार्डकोर गेमर हैं, हम गेमिंग में अपना काम करते हैं, जैसे आपने यूट्यूब में देखा होगा बहुत सारे गेमिंग चैनल्स हैं। सो गाइज वो जो गेम खेलते हैं तो हमें गेमिंग लुक भी तो चाहिए होता है। सो गाइज उसमें हम बैक लाइट यानी बहुत सारी कलरफुल लाइट वाले कीबोर्ड का यूज़ करते हैं। जैसे आपने देखा होगा बटन के नीचे लाइट होती है, बटन पे जहाँ टेक्स्ट लिखा होता है वहाँ लाइट होती है। सो गाइज वो वाले कीबोर्ड होते हैं, वो होते हैं गेमिंग कीबोर्ड, जिनका यूज़ हम ज़्यादातर गेमिंग के पर्पसेज में करते हैं। सो गाइस थर्ड नंबर पे हमारे पास आता है स्टैंडर्ड कीबोर्ड। स्टैंडर्ड कीबोर्ड 104 की का कीबोर्ड होता है जो कि नॉर्मली कोई भी यूज करता है, जो कि नॉर्मली होम पर्पसेज या नॉर्मली पर्पस के लिए हम स्टैंडर्ड कीबोर्ड का यूज करते हैं, जो कि आसानी से मिड रेंज कीबोर्ड होता है, बहुत ही चीप प्राइस पे आपको अवेलेबल हो जाता है। चौथे नंबर पे हमारे पास आता है वायरलेस कीबोर्ड। वायरलेस कीबोर्ड होता है जो कि बैटरी ऑपरेटेड होता है, जिसका आप यूज 50 फीट की दूरी से भी कर सकते हैं। इसमें क्या होता है कि आपको एक ब्लूटूथ एडेप्टर दिया जाता है जो कि यूएसबी पोर्ट में आपके सीपीयू में लग जाता है एंड आप उसे 60 फीट दूर से भी अपना कीबोर्ड ले जाके ऑपरेट कर सकते हैं। पाँचवें नंबर पे हमारे पास आता है मल्टीमीडिया कीबोर्ड। मल्टीमीडिया कीबोर्ड में आपको कुछ एक्स्ट्रा कीज देखने को मिल जाती है, जैसे कि आपके म्यूजिक रिज्यूम की की, म्यूजिक आगे बढ़ाने की की, चेंजिंग प्लेलिस्ट की की या पावर की की, बहुत सारी एक्स्ट्रा कीज देखने को आपको मिल जाती है यहाँ ऊपर की लाइन में। सो गाइस जिसमें आपको बहुत सारी कीज देखने को मिलती है, एक्स्ट्रा कीज देखने को मिलती है, उसे हम मल्टीमीडिया कीबोर्ड कहते हैं। सो गाइस अगर हमें अपने सिस्टम से कीबोर्ड कनेक्ट करना है तो हमें दो टाइप के कनेक्टर का यूज करना पड़ता है। इनमें से आप कोई सा भी कनेक्टर का कीबोर्ड आप परचेज कर सकते हैं, PS2 और USB। PS2 जो कीबोर्ड यूज होता है वो काफी दिन पहले यूज होता था और ज्यादातर मैकेनिकल कीबोर्ड में ही PS2 port आया करता था। ये थोड़ा पुराना वर्जन हो चुका है एंड इसे जब भी आप अपने कंप्यूटर सिस्टम में अटैच करोगे तो आपको एक बार कंप्यूटर सिस्टम अपना रिस्टार्ट करना पड़ेगा, क्योंकि ये प्लग एंड प्ले नहीं है, आपको रिस्टार्ट करना पड़ेगा तभी आपका वो डिवाइस कंट्रोल होगा। और यूएसबी में क्या है कि आप अटैच करो और आप अपना तुरंत काम करने लगो, यानी प्लग एंड प्ले। यूएसबी ही इस टाइम पे सबसे ज्यादा कीबोर्ड चल रहा है। सो गाइज अब बात करते हैं what is mouse. A mouse is a input device used to input in computer system using a pointer arrow. Mouse एक इनपुट डिवाइस है जो कि हमें कंप्यूटर में अपने इनपुट देने के लिए with use with the help of pointer arrow, एक छोटा सा एरो होता है उसकी मदद से आप अपने माउस को मूव करा के किसी भी आइकन के ऊपर जा सकते हैं, उसे डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं या कोई भी कमांड आपको देनी है माउस के थ्रू आप दे सकते हैं। सो गाइज उस पॉइंटर एरो की मदद से कोई भी इनपुट कमांड देने के काम में ही हम माउस का यूज करते हैं। So there are three basic types of mouse are. तीन बेसिक टाइप होते हैं माउस की। सबसे पहला मैकेनिकल या ट्रैक बॉल माउस। आपने पहले के टाइम के माउस देखे होंगे, उसमें एक ट्रैक बॉल, एक बॉल टाइप की नीचे माउस के होती थी, जिसकी मदद से आपको जो पॉइंटर एरो होता था वो एक जगह से दूसरी जगह मोशन करता था या मूव करता था। सो गाइस वो माउस सबसे पहले, मतलब बहुत पहले यूज करा जाता था, आज के टाइम पे उनका यूज नहीं होता है, लेकिन वो एक कैटेगराइज्ड माउस था, मैकेनिकल माउस था एंड वो काफी वेट में भी ज्यादा हुआ करता था। करंटली हम यूज करते हैं ऑप्टिकल माउस। ऑप्टिकल माउस वो माउस होता है जिसमें नीचे आपको एलईडी बल्ब देखने को मिल जाता है, जिसका पॉइंटर बहुत ही स्मूथली वर्क करता है। आप हल्का सा माउस मूव करो एंड पॉइंटर बहुत आसानी से इजीली स्मूथली मूव हो जाता है। So guys optically mouse weight में भी बहुत हल्के होते हैं एंड ये आपको बहुत ही सस्ते प्राइस में मार्केट में अवेलेबल मिल जाते हैं। सो गाइस तीसरे नंबर पे हमारे पास आता है वायरलेस माउस। वायरलेस माउस हम कुछ फीट दूरी से भी अपने सिस्टम को कंट्रोल कर सकते हैं। इसका एक छोटा सा ब्लूटूथ अडेप्टर आता है जो कि आपकी यूएसबी पोर्ट पे कंप्यूटर में लग जाता है एंड उसे आप थोड़ी दूर से माउस को ले जाके कंट्रोल कर सकते हैं। जो माउस होता है वो बैटरी ऑपरेटेड होता है, आपको उसमें बैटरी लगानी पड़ती है। सो गाइस माउस को हमें अगर अपने कंप्यूटर सिस्टम से अटैच करना है तो हमें दो टाइप के कनेक्टर की जरूरत पड़ती है। सबसे पहला होता है PS2, जो कि थोड़े दिन पहले तक बहुत अच्छी तरीके से यूज हुआ करता था, लेकिन अभी यूएसबी का ज्यादातर यूज होता है। PS2 port में आपको एक बार कंप्यूटर अटैच करने के बाद रीस्टार्ट करना पड़ता था, तभी आपका जो डिवाइस है वो कंट्रोल हो पाता था। यूएसबी में क्या है, आप प्लग करो और प्ले, यानी प्लग करो और आपका जो कंट्रोल होता है अपने डिवाइस में मिल जाता है। सो गाइज ये दोनों आपके कनेक्टर है माउस के, जो कि आपके करंटली कंप्यूटर सिस्टम में यूज होते हैं। सो गाइज अब बात करते हैं यूपीएस के बारे में, यानी uninterruptible power supply. So guys UPS का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हमें कोई भी अपना काम, अपने सिस्टम में कोई ऐसे इंपॉर्टेंट काम करने होते हैं, या जैसे आपने 10 घंटे से कोई भी काम अपने सिस्टम में कर रहे हो, अगर आपके बीच में लाइट या पावर सप्लाई कट हो जाती है तो आपका जो सारा काम है वो बिल्कुल खत्म, आपका बिल्कुल लूज हो जाता है वो सारा काम। सो गाइज इन्हीं कामों से बचने के लिए हम अपने कंप्यूटर में यूपीएस को इंस्टॉल करते हैं, ताकि लाइट चली जाने के इशू में आपका जो डाटा है वो आप उसे लाइट जाने से पहले ही सेव कर लें। एक आपको वार्निंग मिल जाती है यूपीएस के थ्रू, जैसे आपकी लाइट चली गई। सो गाइज इसमें थोड़ा सा बैकअप होता है जो कि आपको ये बता देता है लाइट जाने के बाद कि गाइज आपका जो सिस्टम है वो बंद हो जाएगा 10 या 15 मिनट बाद, आपका जो काम है वो आप सेव कर लें एंड आप अपना सिस्टम शट डाउन कर लें। सो गाइज इसका काम यही है कि ये थोड़ी देर का बैकअप आपको प्रोवाइड कर देता है लाइट जाने के बाद, ताकि आपका कोई भी इंपॉर्टेंट काम है आपको तो इसके इंडिकेशन के बाद आप उसे आसानी से सेव कर लें एंड आपका उस सूरत में डाटा लूज ना हो। सो गाइस ये दो टाइप में आपका यूपीएस अवेलेबल होता है। एक नॉर्मली जो कि छोटे साइज में आता है, जो कि 15 से 20 मिनट का आपको बैकअप दे देता है, और दूसरा जो कि हाई लेवल होता है, जो कि कुछ घंटों तक आपको बैकअप दे सकता है। सो गाइस उनका ज़्यादातर यूज़ कॉर्पोरेट ऑफिसेज में होता है, लेकिन हम नॉर्मली होम पर्पसेस में हम छोटा वाले यूपीएस का यूज़ करते हैं, जो कि 20 से 25 मिनट तक का भी बैकअप दे देता है। सो गाइस अब बात करते हैं स्पीकर्स के बारे में। स्पीकर्स क्या है? सो गाइस स्पीकर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हम अपने कंप्यूटर सिस्टम में अटैच करते हैं साउंड को आउटपुट पे लेने के लिए। मतलब हमने जैसे कोई मूवी चला रहे हैं या कोई भी म्यूजिक चला रहे हैं, गाना चला रहे हैं, सो गाइस हमें उसका आउटपुट साउंड भी तो सुनाई देता है। सो गाइस उस साउंड को सुनने के लिए हम अपने कंप्यूटर सिस्टम में स्पीकर का इस्तेमाल करते हैं। ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल, जिसे हम कहते हैं एनालॉग सिग्नल, उसे ट्रांसलेट करता है ऑडिएबल सिग्नल में, ऑडिबल साउंड्स में, सॉरी ऑडिबल साउंड में उसे कन्वर्ट कर देता है, ट्रांसलेट कर देता है एंड वही हमें सुनाई देती है। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बेस्ड होता है। इसमें एक मेटल कॉइल होती है, वो मैग्नेटिक फील्ड के थ्रू एनालॉग सिग्नल को कैच करती है एंड उसे कन्वर्ट कर देती है ऑडिबल सिग्नल्स में। सो गाइज ये 2.1, 3.1, 5.1, 7.1 इन वर्जन्स में आपके आते हैं। सो गाइज आप कोई से भी वर्जन के स्पीकर अपने कंप्यूटर सिस्टम में यूज कर सकते हैं। सो गाइस अब बात करते हैं वेबकैम के बारे में। Webcam are typically small cameras that either attach to a user's monitor और sit on a desktop. Most webcams connect to the computer via USB. Webcam का यूज हम गाइस तब करते हैं जब हमें कोई भी ऐसा काम करना होता है, जैसे वीडियो कॉलिंग करनी होती है या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करनी होती है, कोई भी पिक्चर कैप्चर करनी होती है या वीडियो रिकॉर्ड करनी होती है अपने सिस्टम में ही सीधा डायरेक्टली। सो गाइस हम तब अपने वेबकैम का यूज करते हैं। सो गाइस हमारे पास चार टाइप के वेबकैम अवेलेबल हो जाते हैं। सबसे पहला इंटीग्रेटेड वेबकैम। इंटीग्रेटेड वेबकैम वो होता है जो कि पहले से इनबिल्ट आता है आपके कंप्यूटर सिस्टम में। ज्यादातर आपको ये लैपटॉप में देखने को मिलता है। एक छोटा सा कैमरा बिल्कुल middle of the screen top में लैपटॉप के आपको देखने को मिलेगा। बहुत ही लो लेवल कैमरा होते हैं वेबकैम इसे, क्योंकि हमें नॉर्मली छोटे मोटे काम के लिए ही हम इसे यूज करते हैं, इसलिए इनका जो क्वालिटी होती है वो काफी लो होती है। सो, सबसे पहले इंटीग्रेटेड था जो कि हमारे नॉर्मल आपके इनबिल्ट आता है। दूसरे नंबर पे हमारे पास आता है वेबकैम विद माइक्रोफोन। माइक्रोफोन जो होता है जिसमें हम अपने ऑडियो भी कंप्यूटर सिस्टम में सेव कर सकते हैं, उस माइक्रोफोन के साथ जो वेबकैम आता है उन्हें कहते हैं हम webcam with microphone. Stand alone webcam. Stand alone webcam जैसे कि आपको सिंपली इस इमेज में दिख रहा है, ये एक स्टैंड अलोन वेबकैम है जो कि नॉर्मली आपको परचेज करना पड़ता है मार्केट से, एंड इसमें आपको वेबकैम में आपको कोई भी माइक्रोफोन देखने को नहीं मिलता है। इसमें आपको वेबकैम में आपको माइक्रोफोन अलग से अटैच करना पड़ता है। सो नॉर्मली जो सिंगली आपको लेना पड़ता है सिर्फ वेबकैम, वो होता है स्टैंड अलोन वेबकैम। चौथे नंबर पे हमारे पास आता है नेटवर्क कैमरा या सीसीटीवी। दोनों ही एक ही चीज है। सीसीटीवी का मतलब वो होता है जब भी हम किसी चीज को सर्विलेंस में लेते हैं तब हम सीसीटीवी को वहां पे इंस्टॉल करते हैं। हम वहां पे स्टोरेज डिवाइस भी लगा सकते हैं, लेकिन ज्यादातर हम उसे अपने कंप्यूटर में इसे अटैच करते हैं as a network camera. So guys ये चार टाइप के हमारे पास वेबकैम अवेलेबल हो जाते हैं इन हार्डवेयर। सो गाइस अब बात करते हैं स्कैनर के बारे में। A scanner is an input device which converts the hard copy into soft copy. It converts hard copy into digital copy. So guys scanner जो है वो एक इनपुट डिवाइस है जो कि हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में बदल देता है, यानी एक हार्ड कॉपी को डिजिटल कॉपी में। इसका मतलब जो भी आपका डॉक्यूमेंट है या कोई भी सर्टिफिकेट है आपका, उसे अगर आपको कंप्यूटर में चाहिए as a digital copy, so guys हम स्कैनर का ही मदद से उसे स्कैन करेंगे एंड उसकी एक डिजिटल कॉपी अपने कंप्यूटर में बना लेंगे। सो गाइस स्कैनर जो होते हैं वो चार टाइप में आपके आते हैं। सबसे पहला आता है स्पेशलाइज्ड स्कैनर, दूसरे नंबर पे आता है आपका हैंड हेल्ड स्कैनर, तीसरे नंबर पे आता है आपका स्टैंडर्ड स्कैनर जिसमें दो कैटेगरीज होती हैं, फ्लैट बेड और शीट बेड, और चौथे नंबर पे आता है आपका स्कैनिंग एप्लीकेशंस। सो इनके बारे में आगे हम अच्छे से पढ़ते हैं। सबसे पहले हम पढ़ते हैं स्पेशलाइज्ड स्कैनर के बारे में, यानी those scanners which are used to scan some special documents like business cards and metro cards. So guys ये वो स्कैनर्स होते हैं जिनका यूज करते हैं हम तब जब हमें कोई स्पेशल डॉक्यूमेंट स्कैन करना पड़ता है, जैसे मेट्रो कार्ड। सो गाइस आपने जब भी मेट्रो में आप ट्रैवल करते हो तो आपको जो मेट्रो कार्ड होता है आप उसे एक मशीन पे स्वाइप करते हो तो आगे का जो टर्मिनल होता है वो खुल जाता है एंड आप उसे बाईपास कर लेते हो। सो गाइस जहां पे आप उसे टच कराते हो वहां पे एक स्पेशलाइज्ड स्कैनर लगा होता है जो कि आपके मेट्रो कार्ड को स्कैन करता है, आपका इन्फॉर्मेशन दे, देखता है, मैच करता है एंड आपका जो बैलेंस होता है उसे डिडक्ट कर लेता है। सो गाइस वो जो स्कैनर होता है वो स्पेशलाइज्ड स्कैनर होता है जो कि कुछ स्पेशल चीजों को स्कैन करने के लिए मैन्युफैक्चर कराया जाता है। सो गाइज आपका मेट्रो कार्ड का स्कैनर भी एक स्पेशलाइज्ड स्कैनर हो गया। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इसी टाइप की चीज आपको वहां पे मेट्रो में देखने को मिलती है। सो, अब बात करते हैं हैंड हेल्ड स्कैनर की। Those scanners which are smaller and easy to hand held and uses to scan a lot of things very quickly like barcode scanner. So guys आपने कई बार मॉल में देखा होगा, आप जब भी मॉल में शॉपिंग करने जाते हो, जब आप बिल काउंटर पे जाते हो तो एक जो आपका बिल काटने वाला होता है वो बहुत जल्दी जल्दी आपके प्रोडक्ट को स्कैन करता है एंड आपका बिल तैयार कर देता है। सो गाइज हम उनके उसके जो हाथ में होता है वो आपके वो एक स्कैनर होता है जो आपके प्रोडक्ट के बारकोड को स्कैन करता है। जो बारकोड में आपकी वो सारी इन्फॉर्मेशन होती है आपके प्रोडक्ट के बारे में कि उसका प्राइस क्या है, सेल में उसका प्राइस कितना हो गया है या कोई कितने ग्राम का है, वो सारी इन्फॉर्मेशन बारकोड में सेव होती है। सो गाइस उस बारकोड को जल्दी जल्दी से बहुत सारी प्रोडक्ट को स्कैन करता चला जाता है। सो गाइस जब हमें बहुत सारी चीजों को एक साथ स्कैन करना पड़ता है और एक हाथ में मतलब बहुत ही पोर्टेबल सा स्कैनर हो, उस स्कैनर को हम कहते हैं hand held scanner. So guys यहाँ पे बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है बारकोड स्कैनर का।
सो गाइज अब बात करते हैं स्टैंडर्ड स्कैनर की। सबसे पहले बात करेंगे फ्लैट बेड स्कैनर की। In a flat bed scanner the documents और pages are placed on the screen for scanning. These may be stand alone और integrated in a printer. So guys flat bed scanner वो स्कैनर होता है जिनका यूज हम किसी भी डॉक्यूमेंट को page wise single single page scan करने में करते हैं। जैसे एक पेज कर लिया, फिर पलटा के दूसरा पेज कर लिया। सो गाइस हमें सिंगल एक एक करके पेज जब हमें स्कैन करने पड़ते हैं, सो गाइस हम फ्लैट बेड स्कैनर का यूज करते हैं। ये स्टैंड अलोन भी आ सकते हैं और इंटीग्रेटेड एक प्रिंटर के साथ भी आ सकते हैं। स्टैंड अलोन का मतलब आप इसे सिंपल सिर्फ और सिर्फ स्कैनिंग पर्पसेस के थ्रू ही इसे परचेज कर सकते हैं, या आप इसे प्रिंटर के साथ ये इंटीग्रेटेड भी आते हैं, जिसमें आपको प्रिंटिंग का भी काम होता है और स्कैनिंग का भी काम हो सकता है। ये इंटीग्रेटेड भी आते हैं और स्टैंड अलोन भी आते हैं। अब बात करते हैं शीट फेड स्कैनर की। A sheet fed scanner is a smaller and portable scanner is comparing of flat bed. You can scan a whole book using sheet fed scanner. So guys flat bed में क्या था, आपको सिंगल सिंगल पेज स्कैन करने पड़ते थे। अब शीट फेड में आपको एक प्रायोरिटी मिल गई, ये एक पोर्टेबल साइज में आता है, मतलब आता तो ये सिर्फ एक स्टैंड अलोन ही है, ये इंटीग्रेटेड नहीं आता है प्रिंटर के साथ, ये सिर्फ और सिर्फ स्टैंड अलोन अवेलेबल है। एंड इसमें क्या है कि आपको एक एक पेज करके स्कैन करने की कोई जरूरत नहीं होती, इसमें आप डायरेक्ट पूरी होल बुक, पूरी की पूरी बुक आप एक बार में इसमें स्कैन कर लेते हैं। सो गाइस सबसे बड़ी एडवांटेज शीट फेड में यह है कि आपको पेज नहीं पलटने पड़ेंगे। अगर आपको पूरी बुक आपको स्कैन करनी है तो आपको सिंपली बुक वहां पे प्रोवाइड कर देनी है, वो अपने आप ही सारी बुक को स्कैन कर लेगा। सो गाइस अब बात करते हैं एप्लीकेशन स्कैनर की। Those scanners which need mobile phone to be operate like Cam Scan and Genius Scan. So guys वो एप्लीकेशन जिनका यूज तब हम करते हैं जब हमारे पास मोबाइल फोन होता है। मोबाइल फोन के यूज से जिन स्कैनर की मदद से हम डॉक्यूमेंट्स स्कैन करते हैं उन्हें हम एप्लीकेशन स्कैनर कहते हैं, जो कि आपके फोन में स्टोर होती है, जैसे कि Cam Scan and Genius Scan. ये किसी भी फोन में आपके स्टोर हो सकती है, चाहे आपका एप्पल का हो, चाहे आपका एंड्रॉइड हो, चाहे आपका ब्लैकबेरी हो, कोई भी फोन में जिसमें आपके एप्लीकेशंस होते हैं स्कैनिंग, आप उनकी मदद से स्कैन करते हो पीडीएफ फॉर्म में या किसी भी फॉर्म में, उन्हें हम एप्लीकेशन स्कैनर कहते हैं। यहाँ पे देखो बहुत ही अच्छा एग्जांपल है कैम स्कैन और जीनियस स्कैन का। आपके पास गूगल ड्राइव पे भी ऑप्शन होता है अपने डॉक्यूमेंट को स्कैन करके सेव करने का। सो गाइज ये सारे जो आपके एप्लीकेशन बेस्ड स्कैनर होते हैं वही होते हैं एप्लीकेशन स्कैनर। सो गाइस अब बात कर लेते हैं कनेक्टर्स इन स्कैनर्स के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा सीरियल पोर्ट। सीरियल पोर्ट होता है 9 पिन का कनेक्टर, और कॉम पोर्ट। कॉम पोर्ट भी एक 25 पिन का कनेक्टर होता है जो कि कुछ इस टाइप का दिखता है, एंड ये एक साइड आपके स्कैनर में कनेक्ट होता है और एक साइड आपके सीपीयू में कनेक्ट होता है। दूसरे नंबर पे आपके पास आता है पैरेलल पोर्ट। पैरेलल पोर्ट 40 पिन का कनेक्टर होता है जो कि कुछ इस टाइप का दिखता है, जो कि आपका एक साइड स्कैनर में कनेक्ट होता है और दूसरे साइड आपका सीपीयू में कनेक्ट होता है।
तीसरे नंबर पर आता है आपके पास यूएसबी पोर्ट, जो कि चार पिन का कनेक्टर होता है, जो कि एक साइड आपका स्कैनर में कनेक्ट होता है और दूसरी साइड आपका सीपीयू में कनेक्ट होता है। चौथे नंबर पे आता है आपके पास लैन पोर्ट। यह आठ पिन का कनेक्टर होता है, जिसे हम इथरनेट पोर्ट भी कहते हैं, जो कि एक साइड आपके सीपीयू के पीछे कनेक्ट होगा और दूसरी साइड आपका स्कैनर में कनेक्ट होगा। पाँचवें नंबर पर हमारे पास आता है वायरलेस कनेक्टर, जो कि जिसमें कोई भी कनेक्टर यूज नहीं होता है। आप इसे सिंपली अपने फोन से भी कनेक्ट कर सकते हैं अपना स्कैनर, और दूसरे आप अपने कंप्यूटर में भी वायरलेसली अपने स्कैनर को कनेक्ट कर सकते हैं। आपको सिंपली एक फोन में हो सकता है आपको एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़े और आपको कंप्यूटर में हो सकता है ड्राइवर इंस्टॉल करना पड़े। सो गाइस, इनके मदद से आप वायरलेसली अपने स्कैनर को भी कनेक्ट कर सकते हैं। सो गाइस, अब बात करेंगे हम प्रिंटर के बारे में। A printer is an output device which converts the soft copy into hard copy. It converts digital copy into physical copy. So guys, scanner का क्या कॉन्सेप्ट था कि वो हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में बदलता था, फिजिकल कॉपी को डिजिटल कॉपी में बदलता था। सो गाइस, प्रिंटर में बिल्कुल पैरेलल है, जो भी काम स्कैनर में होता था उसका उल्टा प्रिंटर में होता है। इसमें क्या होता है, जो सॉफ्ट कॉपी होती है उसे हार्ड कॉपी में ये बदलता है, यानी जो डिजिटल कॉपी उसे फिजिकल में बदल देता है। उसमें क्या था कि हमारे पास जो भी डॉक्यूमेंट था, जो कि फिजिकल डॉक्यूमेंट था, कागज में था, उसे हम स्कैन करके एज अ डिजिटल कॉपी हम उसे कंप्यूटर में सेव कर सकते थे। अब प्रिंटर का क्या कॉन्सेप्ट है कि जो हमारे पास कंप्यूटर में जो सेव डॉक्यूमेंट है हम उसे एक कागज में उसे प्रिंट कर सकते हैं। सो गाइस, बिल्कुल पैरेलल है स्कैनर प्रिंटर के। सो गाइस, जो हमारे पास जो प्रिंटर के जो टाइप होते हैं वो बेसिकली दो टाइप होते हैं। सबसे पहला हमारे पास आता है impact printer. Impact printer are those printers which have physical contact between cartilage and paper. So guys, जो हमारे पास कार्टिलेज होता है जहाँ से प्रिंट होता है, हमारा जो कलर, जो हीट कलर होता है, हमारे पास लिक्विड कलर होता है या जो भी पाउडर में कलर होता है, उसका जो कार्टिलेज होता है उसका और पेपर में जिसमें फिजिकल कॉन्टेक्ट होता है, जो मतलब जो कॉन्टेक्ट में आते हैं प्रिंटिंग के दौरान, वो जिस प्रिंटर में कॉन्टेक्ट में आते हैं उसे हम इम्पैक्ट प्रिंटर कहते हैं। और non impact printer are those printers which do not have physical contact between the print head, ribbon, cartilage and paper. Non impact printer में क्या होता है कि इसमें कोई भी आपका कार्टिलेज, पेपर, प्रिंट हेड या रिबन आपस में फिजिकल कॉन्टेक्ट में नहीं आता है। सो गाइज, अब हम इनके बारे में अच्छे से पढ़ेंगे। सो प्रिंटर के जो बेसिकली दो टाइप है, सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं इसमें हाईलाइट कर देता हूँ। सबसे पहले आपके पास यहाँ पे आ जाता है इम्पैक्ट प्रिंटर, जो कि प्रिंटर का एक टाइप है। फिर आ जाता है आपके पास नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर, जो कि प्रिंटर का दूसरा टाइप है। अब यहाँ पे आपको इम्पैक्ट में ही आपको दो टाइप दिख रहे हैं। सबसे पहला है आपका कैरेक्टर प्रिंटर और दूसरा है आपका लाइन प्रिंटर।
सो आपको यहाँ पे कैरेक्टर प्रिंटर है, इसका टाइप दिख रहा है डॉट मैट्रिक्स। अब जो आपका लाइन प्रिंटर है इसके भी बहुत सारे टाइप होते हैं, जैसे आपका चेन प्रिंटर हो गया, आपका ड्रम प्रिंटर हो गया। अब मैं यहाँ पे माउस से कर रहा हूँ मैं, इसलिए लिख तो नहीं पाऊंगा, लेकिन मैं यहाँ पे आपको सी लिख देता हूँ और डी लिख देता हूँ। चैन प्रिंटर यानी और ड्रम प्रिंटर। सो ये दोनों आपके लाइन प्रिंटर के एग्जाम्पल हैं। सो अब हम आते हैं अपने नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर में। इसके भी दो टाइप होते हैं। सबसे पहला हमारे पास आता है कैरेक्टर प्रिंटर और दूसरा आता है हमारे पास पेज प्रिंटर। जो कैरेक्टर प्रिंटर होता है हमारा, उसमें हमारे पास आता है इंक जेट प्रिंटर, जो कि आपने नॉर्मली देखा होगा, और दूसरा आता है हमारे पास लेजर प्रिंटर। तो गाइस इसमें एक कैटेगरी और है जिसे हम कहते हैं थर्मल प्रिंटर। उसमें भी आपके दो टाइप के प्रिंटर आते हैं। सो इसके बारे में हम थोड़ा सा आगे पढ़ेंगे, थर्मल प्रिंटर। सो अब हम यहाँ पढ़ लेते हैं कैरेक्टर प्रिंटर क्या होता है, लाइन प्रिंटर क्या होते हैं और पेज प्रिंटर क्या होते हैं। सबसे पहले हम पढ़ते हैं कैरेक्टर प्रिंटर क्या होते हैं। So those printer which print paper character wise. So guys जो हमारे कैरेक्टर प्रिंटर होते हैं उसमें क्या होता है, आपके जो लेटर्स होते हैं, अल्फाबेट होते हैं, वो एक एक कैरेक्टर वाइज जो प्रिंट करते हैं जो प्रिंटर, उन्हें हम कैरेक्टर प्रिंटर कहते हैं। जैसे कि आपका टाइपराइटर का कॉन्सेप्ट, इसमें क्या होता है कि आपके एक छोटा सा पिन का एरे होता है जो कि एक एक कैरेक्टर करके करके पूरी लाइन प्रिंट करता है, इसके बाद पूरा पेज प्रिंट करता है। सो गाइस जो कैरेक्टर वाइज प्रिंट करते हैं जो प्रिंटर, उन्हें हम कैरेक्टर प्रिंटर कहते हैं। इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल आपका डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर भी हो गया। सो, दूसरे नंबर पे हमारे पास आता है line printer. Those printer which print paper line wise. So guys जो लाइन वाइज जो प्रिंटर प्रिंट करते हैं उन्हें हम कहते हैं लाइन प्रिंटर। जैसा आपका chain printer, drum printer and band printer. So ये होते हैं आपके लाइन प्रिंटर। पूरी लाइन एक बार में आपकी प्रिंट होगी तो ऐसे ऐसे करके पूरा पेज प्रिंट होता है। इसके बाद आता है आपका पेज प्रिंटर। इसमें क्या होता है, आपका जो पूरा पेज होता है वो एक बार एक लेजर बीम की मदद से पूरा पेज प्रिंट हो जाता है, जैसे लेजर प्रिंटर। इसमें पूरा पेज एक ही बार में आपका प्रिंट हो जाता है। सो गाइस अब हम अच्छे से जानेंगे इम्पैक्ट प्रिंटर के बारे में। इम्पैक्ट प्रिंटर का सबसे पहला एग्जांपल है हमारा कैरेक्टर प्रिंटर में dot matrix printer. It has an array of pins which helps to print the paper with tiny dots. Example railway ticket printer. So guys इसमें एक पिन का एरे होता है, एक कलेक्शन ऑफ पिन का एक छोटा सा हैंड होता है जो कि एक एक करके एक एक कैरेक्टर आपके पेज में प्रिंट करता चला जाता है। इसका जो कागज होता है वो भी थोड़ा अलग क्वालिटी का होता है एंड इसका ज़्यादातर यूज रेलवे टिकट को प्रिंट करने में होता है। जैसे आपने वहाँ पे देखा होगा एक बड़ा सा इस टाइप का प्रिंटर वहाँ पे लगा होता है एंड वो धीरे धीरे करके एक एक कैरेक्टर प्रिंट करता है आपकी टिकट में। सो गाइस इसकी स्पीड होती है hundred to six hundred character per second and इसके जो एरे होते हैं वो नौ से चौबीस पिन के हो सकते हैं। यानी वो जो हैंड, वो छोटा जो कैरेक्टर प्रिंट करने का जो एरे होता है वो नौ से चौबीस पिन का बना हो सकता है एंड इसकी स्पीड हंड्रेड से सिक्स हंड्रेड कैरेक्टर पर सेकेंड हो सकती है। इसके बाद हमारे पास आता है लाइन प्रिंटर, यानी चैन, ड्रम और band printer, they are used by offices where they need to print data at large scale. Example poster, drum printer. So guys, इनका इस्तेमाल हम उन ऑफिसेज या बैंक्स में करने होते हैं जिसमें हमें बहुत लंबी स्टेटमेंट निकालनी पड़ती है। जैसे कि आपने बैंक पे गए होगे तो आपने एक स्टेटमेंट निकलवाई होगी अपनी, तो गाइस वो बहुत ही लंबे पेज की होती है, जैसे कि पूरा रोल बना सकते हैं जैसे हम जिसके कागज का, वो बहुत ही लंबे पेज की होती है। सो गाइस उस डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए हम लाइन प्रिंटर का यूज़ करते हैं। इसकी स्पीड बहुत ही हाई होती है, जैसे 1200 से 6000 लाइन पर मिनट। ये बहुत ही अच्छी स्पीड होती है, ये बहुत ही जल्दी जल्दी वो पूरी डॉक्यूमेंट आपकी प्रिंट करते हुए चली जाती है। इनका आपको आसानी से विजिबल हो जाएंगे आपके बैंक में जब आप अपनी स्टेटमेंट निकलवाने जाएंगे। सो गाइस अब बात करते हैं नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स की। सबसे पहले हम बात करेंगे इंकजेट प्रिंटर की। Inkjet printer is similar as dot matrix, but it doesn't have any physical contact with external media. It gives printout with the help of spray speed up to C-, 250 CPS. So guys, inkjet भी बिल्कुल सेम है डॉट मैट्रिक्स की तरह, यानी ये कैरेक्टर वाइज प्रिंट करता है पेपर में, बट इसमें फिजिकल कॉन्टेक्ट नहीं होता है जो कि डॉट मैट्रिक्स में फिजिकल कॉन्टेक्ट होता है। सो गाइस इसमें क्या है कि जो इसको जो प्रिंट आउट बनता है इसमें तो डॉट मैट्रिक्स है नहीं, मतलब इसमें एरे ऑफ पिंस तो है नहीं। सो गाइस इसमें क्या होता है, एरे ऑफ पिंस की जगह स्प्रे का नोजल होता है। जो नोजल होता है ना, एक नोक सी होती है जिस स्प्रे की, जिससे इंक स्प्रेड होती है। सो गाइस उसकी मदद से आपकी इमेज फॉर्मेशन होती है, टेक्स्ट फॉर्मेशन होती है आपके पेज में, एंड इसकी स्पीड होती है 250 कैरेक्टर पर सेकेंड। सो गाइस इसकी स्पीड काफी अच्छी होती है in comparing of dot matrix character printer. So guys अब बात करते हैं लेजर प्रिंटर की। Laser printer which uses laser beam and heated toner to produce print out on a paper. So guys जिस जो प्रिंटर आपको लेजर बीम यानी लेजर की मदद से एक हीटेड टोनर की मदद से एक प्रिंट आउट प्रोवाइड करता है आपको, उसे हम लेजर प्रिंटर कहते हैं। लेजर प्रिंटर क्या होता है कि एक लेजर बीम फेंकता है एंड इसका जो टोनर होता है जिसमें इंक होती है, पाउडर इंक होती है, वो हीट होती है। पेपर के ऊपर रख के जब उसे हीट करा जाता है एंड इसे हीटेड टोनर के ऊपर से निकाला जाता है, तब वो जो लिक-, जो पाउडर वाली इंक होती है वो परमानेंट हो जाती है एंड वो जो ही आपकी पाउडर वाली इंक आती है वो आती है लेजर बीम की मदद से। सो गाइस ये सारा प्रोसेस होने के बाद जब आपका प्रिंट आउट निकलता है तो आपने देखा होगा आपका पेज बहुत गर्म होता है। सो गाइस ये यही रीज़न है क्योंकि वो एक हीटेड टोनर की मदद से निकला है तो वो थोड़ा सा हॉट होता है। सो गाइस इसकी जो स्पीड होती है वो होती है 6000 टू 12,000 पेजेस पर आवर। ये बहुत ही अच्छी स्पीड होती है जो कि एक मिड रेंज लेजर प्रिंटर की हो सकती है। लेकिन जो इंक जेट प्रिंटर है, अगर आप परचेसिंग की बात करें तो इंक जेट प्रिंटर आपका बहुत ठीक ठाक रेंज में मिल जाता है वाइल लेज़र प्रिंटर आपको थोड़ा एक्सपेंसिव पड़ता है। लेकिन अगर आपको ऑपरेटिंग की बात करी जाए तो आपको इंक जेट प्रिंटर में आपका जो ऑपरेशन है, आपका मतलब चलाने का खर्च है वो काफ़ी ज़्यादा पड़ता है in comparing of laser printer. So guys एक आपका परचेजिंग में कम पड़ता है तो उसकी जो ऑपरेटिंग जो उसका उसमें चलाने की जो उसकी पैसा है, रकम है, वो ज़्यादा पड़ती है। सो गाइस दोनों ही लगभग और लगभग सिमिलर ही काम करते हैं एंड सिमिलर ही टाइप का प्रिंट देते हैं। सो गाइस अब बात करते हैं अपने तीसरे टाइप के प्रिंटर की, जो है thermal printer. A thermal printer is one that uses heat to transfer an impression into paper. Types of thermal printer. So guys ये वो प्रिंटर होते हैं जो कि हीट की मदद से अपना जो इंप्रेशन होते हैं वो पेपर में ट्रांसफर करते हैं। हीट का इस्तेमाल करके अपना जो भी इन्हें ट्रांसफर करना होता है पेपर में, जो भी प्रिंट करना होता है पेपर में, वो प्रिंट करते हैं। सो गाइज इसके दो टाइप हैं आपके, थर्मल वैक्स ट्रांसफर प्रिंटर और डायरेक्ट थर्मल। सो जो थर्मल वैक्स ट्रांसफर प्रिंटर होता है, ये वो प्रिंटर होता है जो कि एक वैक्स इंक का यूज करता है। एक वैक्स बेस्ड इंक होती है जो कि गर्म होती है, जब हम इसका यूज करते हैं वो गर्म करके उसे मेल्ट करता है एंड उसका इंप्रेशन रिबन के थ्रू वो पेपर में कर देता है। सो गाइज आपने कई बार देखा होगा, आप डीटीसी अगर आपने बसों में ट्रैवल करा है, दिल्ली की डीटीसी बसों में ट्रैवल करा है, तो जो कंडक्टर आपको टिकट काट के देता है, अगर आप उसे तुरंत रब कर दो तो गाइज वो रब हो जाती है। अगर वो आप थोड़ी देर 10-15 मिनट रुको और उसे आप रब करने की कोशिश करो तो वो रब नहीं होती है। एक्चुअली वो एक थर्मल वैक्स ट्रांसफर प्रिंटर की मदद से ही उसे प्रिंट करा जाता है एंड वो एक वैक्स बेस्ड इंक से वो इंप्रेशन उसमें लाया जाता है एंड वो हॉट होता है, इसलिए अगर आप उसे तुरंत रब कर दो तो वो रब भी हो जाएगा, लेकिन आफ्टर वो कूल जब वो ठंडा पड़ जाता है इसके बाद आप उसे नहीं हटा सकते, वो परमानेंट हो जाता है। सो गाइस वो बस में जब आपको मशीन से काट के टिकट देता है वो एक थर्मल वैक्स ट्रांसफर प्रिंटर की मदद से ही देता है। सो गाइस अब बात करते हैं डायरेक्ट थर्मल की, where a printer prints the image by burning dots onto a coated paper. So guys आपने देखा होगा आपके जो बारकोड होते हैं वो बारकोड एक सीधी लाइन में होते हैं, मतलब उसमें जो एक अलग ही टाइप का प्रिंट आता है जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ लाइन कोटेड कोटेड पेपर में होता है वो। सो गाइस जो कोटेड पेपर होता है उसमें हमें प्रिंट देना होता है, तो हमें कुछ डॉट्स का इस्तेमाल करना पड़ता है ताकि उसमें आइडेंटिफिकेशन होता रहे कि अगर कोई भी डिवाइस उसे आइडेंटिफाई करे उस कोड को तो वो आइडेंटिफाई आसानी से कर पाए, तो हमें उसे कोट करना पड़ता है। सो गाइस उस कोड को हमें देने के लिए डायरेक्ट थर्मल प्रिंटर का ही यूज करना पड़ता है ताकि एक बारकोड अच्छे से कोट हो पाए पेपर के ऊपर।
सो गाइस अब बात करेंगे हम वर्चुअल प्रिंटर के बारे में। A virtual printer is a simulated device whose user interface and API are similar to a printer driver, but the device is not connected with a physical printer. Example, Microsoft XPS document writer. So guys, ये एक्चुअल में कोई फिजिकल आपका प्रिंटर नहीं होता है, ये एक छोटा सा प्रोग्राम होता है जो कि आपके माइक्रोसॉफ्ट विंडोज में अवेलेबल होता है। ये एक छोटा सा एपीआई इंटरफेस होता है जिससे आप अपने प्रिंटिंग कमांड्स को मैनेज कर सकते हैं। सिंपली इसमें होता क्या है कि आप कोई भी अपना डॉक्यूमेंट प्रिंट कर देते हैं। सो, अगर आपका उस टाइम पे कोई भी फिजिकल प्रिंटर कनेक्ट नहीं होता तो आपके सिस्टम में तो क्या करता है ये ये सिंपली उसे सेव कर लेता है अपने अंदर, और जब भी कोई फिजिकल प्रिंटर आपके सिस्टम में कनेक्ट होता है तो ये सिंपली वो कमांड उसे आगे एग्जीक्यूट कर देता है एंड उसे प्रिंट आउट निकाल देता है। सो गाइज ये एक मैनेजर होता है एक तरीके का विंडोज में आपका प्रिंटिंग का। सो, अब बात करेंगे मल्टी फंक्शनल डिवाइस के बारे में, यानी MFD। It is also known as all-in-one printer. This is combination of various functionalities like printer, scanner and photocopy. So guys, आपने कई बार देखा होगा एक ही प्रिंटर में आपको प्रिंटिंग, स्कैनिंग, फोटोकॉपी सब कुछ फीचर्स एक ही डिवाइस में मिल जाता है। सो गाइस, उस डिवाइस को हम एमएफडी कहते हैं, यानी मल्टी फंक्शनल डिवाइस। सो ये नॉर्मली आपको मार्केट में आसानी से अवेलेबल मिल जाता है। सो गाइस, इसी जगह पे मैं आपको एक टिप भी देना चाहूंगा। अगर आप सीएमडी पे जाके services dot M S C type करेंगे तो आपको कुछ ऐ-, ऐसी विंडो मिलेगी जिसमें आपको अपने प्रिंटर के सारे प्रोसेसेस देखने को मिल जाएंगे। आपने कौन-कौन सी कमांड दी है प्रिंटिंग के बारे में, आपको सारी कमांड्स देखने को मिल जाएगी। आपको वहां से उसे रीस्टार्ट करने का या उसे स्टॉप करने का भी ऑप्शन आसानी से मिल जाएगा। सो गाइस, इसका इस्तेमाल हम प्रिंटर स्पूलर के तौर पे करते हैं, यानी जब भी हमें कोई भी कमांड रोकनी हो या रीस्टार्ट करनी हो या रिफ्रेश करनी हो तो हम प्रिंटिंग कमांड को रिफ्रेश, स्टार्ट या स्टॉप करने के लिए सर्विसेज डॉट एम एस सी में जाके प्रिंटर स्पूलर का ही यूज करते हैं। सो गाइस, अब बात कर लेते हैं कनेक्टर्स इन प्रिंटर्स के बारे में। सबसे पहले हमारे पास आता है सीरियल या कॉम पोर्ट। सीरियल होता है 9 पिन का और कॉम होता है 25 पिन का कनेक्टर, जो कि एक साइड आपका सीपीयू में लगता है और दूसरी साइड आपका प्रिंटर में लगता है। दूसरे नंबर पर आता है हमारे पास पैरेलल पोर्ट, जो कि होता है 40 पिन का कनेक्टर, जो कि एक साइड आपका प्रिंटर में लगेगा और दूसरी साइड आपका सीपीयू में लगेगा। तीसरे नंबर पर हमारे पास आता है यूएसबी पोर्ट, जो कि होता है 4 पिन का, जो कि आपका एक साइड सीपीयू में लगेगा और दूसरी साइड आपका प्रिंटर में लगेगा। चौथे नंबर पर हमारे पास आता है लैन पोर्ट, जो कि होता है 8 पिन का, जो कि आपका इथरनेट पोर्ट भी कहलाता है, जो कि आपका एक साइड सीपीयू में लगेगा पीछे साइड और एक साइड आपके प्रिंटर में लगेगा। पांचवें नंबर पर हमारे पास कनेक्शन टाइप आता है, वो होता है वायरलेस यानी वाईफाई, जो कि बिना किसी कनेक्टर के यूज से हम कनेक्ट कर सकते हैं, चाहे वो आपका मोबाइल फोन हो चाहे वो आपका कंप्यूटर सिस्टम हो। मोबाइल फोन में आपको एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी एंड आपको कंप्यूटर सिस्टम में एक ड्राइवर के इंस्टॉल करने की जरूरत पड़ेगी। सो गाइस, अब अभी की डेट में आपको जो प्रिंटर अवेलेबल मिलेंगे वो है यूएसबी पोर्ट वाले, लैन पोर्ट वाले और वायरलेस पोर्ट वाले। करंटली इन तीनों का सबसे ज्यादा यूज मार्केट में हो रहा है।
सो गाइस, अब बात करते हैं कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर के बारे में। सो गाइस, एक कंप्यूटर को बनाने के लिए हमने हार्डवेयर तो पढ़ लिया कि हमें कौन-कौन से इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस की जरूरत पड़ती है। इन इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस को हम पेरिफेरल्स भी कहते हैं। सो गाइस, अब बात हो रही है कंपोनेंट्स के बारे में। कंपोनेंट्स से मतलब हमारा जो कैबिनेट होता है, सीपीयू होता है, उसके अंदर की चीज़ों के बारे में। सो गाइस, हमारे सीपीयू के अंदर बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे कि सीपीयू खुद होता है जिसे हम माइक्रो प्रोसेसर भी कहते हैं। इसके बाद मदरबोर्ड होता है, फिर रैम होती है, रैम को हम मेमोरी भी कहते हैं। फिर होती है हार्ड डिस्क या एसएसडी, फिर होती है हमारे पास ओडीडी यानी ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव या डीवीडी राइटर भी कहते हैं हम उसे। और इसके बाद होती है हमारे पास एसएमपीएस यानी पावर सप्लाई, जिससे हमारे सिस्टम का पावर सप्लाई मिलती है। सो गाइस, ये सारे आपके कंपोनेंट्स होते हैं आपके सीपीयू के अंदर, या आप इसे कह सकते हैं कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर। सो अब हम इनके बारे में आगे अच्छे से ब्रीफली पढ़ेंगे। सो गाइस, यहाँ पे हम सबसे पहले जानेंगे एवरीथिंग अबाउट मदरबोर्ड। सो इसे हम कहते हैं पीसीबी यानी मदरबोर्ड या प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। इन दोनों ही नाम से हम मदरबोर्ड को जानते हैं, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड या मदरबोर्ड। सो यहाँ पे देख लो, सबसे पहले आ रहा है what is motherboard. It is known as the interconnection of components in a computer. सबसे पहले तो सबसे पहला पॉइंट यही है कि जो इंटरकनेक्शन होता है कंपोनेंट का, चाहे वो रैम हो, हार्ड डिस्क हो, डीवीडी राइटर हो, इनको आपस में कनेक्ट करने का जो इंटरकनेक्शन है, जो इंटरमीडिएटरी है, उसी को हम मदरबोर्ड कहते हैं, जो कि रिस्पॉन्सिबल है इन सबको आपस में कनेक्ट करने के लिए। It is a circuit board which have ports and sockets with transistors coated to connect components together. ये एक सर्किट बोर्ड होता है जिसमें बहुत सारे पोर्ट्स और सॉकेट्स होते हैं जो कि, अ, ट्रांजिस्टर की कोटिंग से बने हैं, और इनका काम क्या है, आपस में कंपोनेंट को कनेक्ट कराना। सो थर्ड नंबर पे it is responsible for contact of flow of data and instruction with the help of buses. Actually motherboard होता है, मदरबोर्ड में बहुत सारी बसेस वर्क करती है। बसेस का काम होता है डाटा को एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचाना। सो गाइस, इसमें आपका, अ, डाटा का फ्लो कंट्रोल भी होता है एंड जो इसमें इंस्ट्रक्शन होती है वो एक जगह से दूसरी जगह भी मदरबोर्ड के थ्रू ही पहुंचती है। सो गाइस, यहाँ पे आपको दो टाइप के मदरबोर्ड मिल जाते हैं, प्लेन और मार्क मदरबोर्ड। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक प्लेन मदरबोर्ड है। अब इसमें आपको यहाँ पे देखो रैम स्लॉट्स मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको पीसीआई स्लॉट्स मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको सीपीयू सॉकेट मिल जाता है, यहाँ पे आपको कितने सारे पोर्ट्स मिल जाते हैं, यहाँ पे नॉर्थ ब्रिज मिल जाता है एंड यहाँ पे एटीएक्स पिन का कनेक्टर मिल जाता है एंड यहाँ पे आपको बहुत सारी चीजें मिल जाती हैं। सो गाइज, ये एक नॉर्मल सा मदरबोर्ड का स्ट्रक्चर है।
सो गाइस आप पढ़ेंगे सेगमेंट्स ऑफ मदरबोर्ड, जो कि जो हमारे मदरबोर्ड के सेगमेंट है वो दो टाइप की कैटेगरी में डिवाइड है। सबसे पहला इंटीग्रेटेड मदरबोर्ड और दूसरा है non integrated motherboard. Integrated motherboard comes with all parts integrated with it, while non integrated motherboard add some other parts और पार्ट्स एज पर रिक्वायरमेंट। मतलब इंटीग्रेटेड मदरबोर्ड जो मदरबोर्ड है उसमें आपके सारे पार्ट्स जो भी उसमें पोर्ट्स हैं या सॉकेट्स हैं वो पहले से लगे हुए आते हैं, उसमें आप अपग्रेडेशन नहीं कर सकते। और नॉन इंटीग्रेटेड मदरबोर्ड वो मदरबोर्ड होते हैं जिसमें आप अपनी चॉइस के हिसाब से उसमें पोर्ट्स ऐड कर सकते हो, सॉकेट्स ऐड कर सकते हो, जो कि आपका रिक्वायरमेंट के हिसाब से हो सकता है। सो गाइस, जो नॉन इंटीग्रेटेड मदरबोर्ड होते हैं उनका 99% यूज हम सर्वर में करते हैं, क्योंकि हमें सर्वर में ये रिक्वायरमेंट होती है कि हमें उसे बढ़ाने हैं अपने कंपोनेंट या कम करने हैं। सो गाइस, उसका इस्तेमाल सर्वर में होता है और इंटीग्रेटेड मदरबोर्ड का यूज हम अपने नॉर्मल पीसी में करते हैं। सो गाइस, यहाँ पे देख लो desktop motherboard, laptop motherboard, server motherboard में क्या अंतर होता है। सबसे पहला है हमारा desktop motherboard. It is used in desktop systems. It comes with upgradation capability. We can upgrade it easily. Desktop motherboard जो होता है वो अपग्रेडेशन के साथ आता है, हम इसे आसानी से अपग्रेड कर सकते हैं। हम चाहे तो चार रैम का भी इसे अपग्रेडेशन कर सकते हैं, हम अपना सीपीयू भी चेंज कर सकते हैं, इसी के साथ साथ अगर हमें पावर सप्लाई चेंज करनी है वो भी कर सकते हैं, हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। वाइल लैपटॉप मदरबोर्ड क्या होता है, इसमें हमें कोई भी अपग्रेडेबिलिटी नहीं मिलती। बहुत ही कम, बहुत ही कम लैपटॉप ऐसे होते हैं जिसमें हमें मदरबोर्ड को अपग्रेड करने की अवेलेबिलिटी मिल जाती है। सो गाइस, इसमें जो भी कंपोनेंट पहले से आते हैं वो फिक्स आते हैं, हम उसे भले ही रिप्लेस कर सकते हैं लेकिन हम उसे अपग्रेड नहीं कर सकते, हम उसे एक से दो रैम नहीं लगा सकते। सो गाइस, लैपटॉप में हमें कम फीचर्स मिलते हैं in comparing of desktop motherboard. और वाइल इन सर्वर मदरबोर्ड ये बहुत बड़े साइज में होते हैं एंड इसमें बहुत सारे बोर्ड्स और बहुत सारे सॉकेट्स डिजाइन होते हैं, क्योंकि यार ये बहुत ही हाई लेवल परफॉर्मेंस के लिए बने होते हैं, क्योंकि सर्वर में बहुत अच्छे कंप्यूटर लगे रहते हैं जिसे हम सुपर कंप्यूटर भी कहते हैं, एंड उनको सर्विस प्रोवाइड करने के लिए हमें एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी का एंड बहुत सारे पोर्ट्स वाला मदरबोर्ड भी चाहिए होता है। इसीलिए सर्वर मदरबोर्ड बहुत ही बड़े और बहुत ही सारे पोर्ट्स वाले होते हैं। सो गाइस, यहाँ पे देख लो कुछ मदरबोर्ड के टाइप हैं या टाइप्स ऑफ पीसीबी हम इसे कह सकते हैं। जैसे कि ये वाला जो टाइप है इसे हम कहते हैं मिनी एटीएक्स, और जो फ्लेक्स एटीएक्स होता है वो इससे लगभग हाफ होता है, and micro ATX, E ATX, pico ATX, ITX, NLX, BTX, mobile ATX, W ATX, ये सारे टाइप्स हैं top ten types of PCB, यानी दस ऐसे टाइप जो कि नॉर्मली सबसे ज़्यादा यूज होते हैं एज अ मदरबोर्ड आज के मॉडर्न वर्ल्ड में। अब यहाँ पे आपको मोबाइल एटीएक्स दिख रहा है, तो मोबाइल एटीएक्स वो मदरबोर्ड है जो आपके फ़ोन में यूज होता है, एंड माइक्रो एटीएक्स तक हम नॉर्मली अपने पीसी में यूज करते हैं, एंड आपका जो आईटीएक्स है ये आपका लैपटॉप में यूज होता है, एंड ये जो पीको एटीएक्स है ये आपका रास्पबेरी पाई में यूज होता है। सो गाइज, यहाँ पे जो ये वाला आपको दिख रहा है ये मिनी एटीएक्स है एंड आपको इसमें अंतर क्या मिलेगा कि किसी में आपको चार रैम स्लॉट मिल जाएंगे तो किसी में आपको दो रैम स्लॉट मिलेंगे, किसी में आपको एक रैम स्लॉट मिलेगा, सो किसी में आपको D D R one RAM का स्लॉट मिलेगा। सो गाइज ये स्लॉट्स और सॉकेट्स के हिसाब से ये कैटेगराइज्ड होते हैं। साइज में भी इनमें बहुत अंतर हो जाता है, जिसमें आपके स्लॉट्स या सॉकेट कम हो जाते हैं वो छोटा साइज में हो जाता है, एंड जिसमें आपके स्लॉट्स और आपके सॉकेट्स ज़्यादा होते हैं उनका साइज बड़ा हो जाता है। सो गाइस नॉर्मली आपका मिनी एटीएक्स ही यूज होता है। सो गाइस अब हम पढ़ेंगे कुछ बसेस के बारे में जो कि मदरबोर्ड में वर्क करती हैं। सो बेसिकली तीन मेजर बसेस हैं जो कि हमारे मदरबोर्ड में वर्क करती है इन रिगार्डिंग ऑफ सीपीयू यानी माइक्रो प्रोसेसर, उसी के आसपास इनका काम होता है। सबसे पहले हमारी data bus, it sends and receives data to memory. इसका, इस बस का काम क्या होता है कि ये डाटा जो होता है वो मेमोरी को रिसीव करती है एंड उसे पर सेंड करती है। जो कि मेमोरी जो होती है, जो भी उसमें डाटा जाता है या उससे निकलता है सीपीयू की तरफ यानी माइक्रो प्रोसेसर की तरफ, उसको ले जाने और लाने का काम डाटा बस का होता है। और एड्रेस बस का काम क्या होता है, it sends address to input to the memory और रैम। ये क्या करती है, जो कि मेमोरी और रैम होती है, जो हम यूजर इनपुट देता है वो जाता है रैम पे जाता है, तो वो रैम पे जाता किसकी मदद से, एड्रेस के बस की मदद से। ये एड्रेस का मतलब यही है कि जो इनपुट देगा उसको उसके एड्रेस तक पहुंचाना, और एड्रेस कहाँ पे उसे असाइन होता है, रैम में। सो इसका काम ये होता है इनपुट को रैम पे स्प्लिट कर देना। तीसरी बस होती है कंट्रोल बस। इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है कम्युनिकेशन कराना सीपीयू का दूसरे कंपोनेंट से। सीपीयू मतलब माइक्रो प्रोसेसर, इसका दूसरे कंपोनेंट से कम्युनिकेशन कराने का काम कंट्रोल बस का होता है। ये तीनों ही बसेस आपके मदरबोर्ड में सीपीयू के रिगार्डिंग ही वर्क करती हैं। सो गाइस अब बात करते हैं सीपीयू सॉकेट के बारे में। A CPU socket or CPU slot is a mechanical component that provides a mechanical and electrical connection between a microprocessor and a printed circuit board. This allows the CPU to be replaced within soldering. So guys, CPU socket का बेसिकली मतलब ये होता है कि इसमें हम अपना माइक्रो प्रोसेसर की जो चिप होती है उसे हम इसमें इंस्टॉल करते हैं, ताकि जो हमारा माइक्रो प्रोसेसर है वो बिल्कुल स्टेबल, स्टेबली एक जगह पर प्लेस्ड हो जाए एंड बिल्कुल प्रॉपरली विदाउट हीट अच्छी तरीके से वर्क करे। सो गाइस सॉकेट का काम यही होता है सीपीयू को अच्छे से प्लेस्ड करके रखना एंड उससे हाई परफॉर्मेंस लेना without any cost. So guys यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सीपीयू सॉकेट की लोकेशन है वो यहाँ पे होती है, यहाँ पे हमारा माइक्रोचिप इंस्टॉल करी जाती है।
सो गाइस मेमोरी स्लॉट्स क्या होते हैं? मेमोरी स्लॉट्स कुछ इस टाइप का दिखते हैं। इसमें क्या होता है कि हम अपनी रैम इंसर्ट कर सकते हैं। इसमें बीच में आपको एक कट दिखेगा, इसमें कट होता है, ये रैम में भी एक कट होता है। इसमें हम रैम इंस्टॉल करते हैं। कुछ कुछ मदरबोर्ड में ये दो स्लॉट आपको मिल जाते हैं, कुछ कुछ मदरबोर्ड में आपको चार स्लॉट मिल जाते हैं। यहाँ पे वही बताया गया, मेमोरी स्लॉट, मेमोरी सॉकेट और रैम स्लॉट, तीन टाइप के इसके नेम होते हैं, मेमोरी सॉकेट, रैम स्लॉट या memory slot. Depending on the motherboard, motherboard के हिसाब से ये आते हैं, दो से चार स्लॉट भी हो सकते हैं। And determine the type of RAM used the, और इन सॉकेट में यहाँ पे बताया गया कि कौन कौन सी रैम लगती है। देखो type of RAM are S D RAM and D D R. S D RAM यानी static dynamic random access memory और डी डी आर आपकी नॉर्मल जो होती है। Desktop each computers and SO DIMM, SO DIMM जो होता है इनका टाइप होता है, जो ये आपके सॉकेट है, जो स्लॉट्स है सॉरी ये, इसे हम कहते हैं एसओ डिम्स यानी small outline, small outline DIMM sockets. So ये बहुत टाइप के होते हैं, इसके बारे में हम आगे बढ़ते हैं। सो, आप यहाँ देख सकते हैं इसकी जो लोकेशन होती है मदरबोर्ड में वो इस जगह पे होती है, कुछ इस टाइप के ये लंबे लंबे स्लॉट्स होते हैं। सो, अब हम बात करते हैं सीमोस बैटरी की। सो, ये नॉन वॉलेटाइल बायोस मेमोरी होती है। नॉन वॉलेटाइल का मतलब कि इसमें जब तक करंट है तब तक इसमें जो इंफॉर्मेशन होती है वो सेव रहती है, और जब इसमें करंट नहीं होता तो इसकी जो इंफॉर्मेशन होती है वो तब भी सेव रहती है। और अगर ये वॉलेटाइल मेमोरी होती तो इसमें क्या होता है कि जो जब हम करंट दे रहे हैं तब तक वो डाटा है, और जैसे ही हमने वो हटा दिया तो वो डाटा उड़ जाता है, खत्म हो जाता है। और नॉन वॉलेटाइल में होता है कि अगर वो उसमें इलेक्ट्रिसिटी जो लाइट है तो दे रहे हैं तब भी वो डाटा है, और हटा लेते हैं तब भी वो डाटा है। सो ये नॉन वॉलेटाइल मेमोरी होती है। इसका यूज़ हम सीपीयू में इंस्टॉल करके तब करते हैं जब हम अपना सिस्टम बंद कर देते हैं, लेकिन हमारी जो रियल टाइम क्लॉक होती है, आरटीसी होती है, वो चलती रहती है। उसकी मदद से ही हमारे सिस्टम का जो टाइम है वो अपडेट रहता है। एंड इसी में आपकी बायोस की सेटिंग्स भी होती है, जिसे हम कहते हैं जंपर सेटिंग्स। सो गाइज इसका ही यूज़ करके हम अपनी बायोस की सेटिंग भी रीसेट कर सकते हैं, लेकिन इसका ज़्यादातर यूज़ होता है सिस्टम को एक पावर देने में जब हमारा सिस्टम बंद होता है। और हम पावर किसे देते हैं? आरटीसी को, ताकि हमारा जो प्रोसेस है, टाइम का प्रोसेस है, जो कि नहीं रुकने वाली चीज़ है, वो चलता रहे आसानी से। लगभग एक से दो साल बाद हमें इसे चेंज करने की ज़रूरत भी पड़ती है, क्योंकि टाइम के साथ साथ ये लो भी हो जाती है। सो गाइज इसकी जो लोकेशन मदरबोर्ड में होती है कुछ इस टाइप की होती है, इस जगह पे, एंड ये कॉइन शेप में एक छोटी सी बैटरी होती है। एंड आप पढ़ेंगे I S A, P C I and E G P slots के बारे में। I S A जो स्लॉट्स है इन्हें कहते हैं इंडस्ट्री स्टैंडर्ड आर्किटेक्चर। इनका जो बेसिकली यूज है एक्सपेंशन कार्ड को लगाने में यूज होता है। ये आठ और सोलह बिट में आपके आते हैं। ये कुछ इस टाइप के यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे। इनका एक्सपेंशन कार्ड में लगाने में यूज होता है। इस एक्सपेंशन कार्ड में आप ऑडियो कार्ड भी लगा सकते हैं, वीडियो कार्ड भी लगा सकते हैं। सो गाइस इनका इस्तेमाल काफी समय पहले होता था, अब इनकी रिप्लेसमेंट में पीसीआई स्लॉट्स आ चुके हैं।
सो अब हम पढ़ेंगे एजीपी स्लॉट्स के बारे में, यानी एक्सेलरेट्स ग्राफिक्स पोर्ट। इनका सबसे ज्यादा यूज हम ग्राफिक्स को लगाने में, ग्राफिक कार्ड को लगाने में करते हैं। In comparing of PCI slots ये काफी अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं एंड ये काफी फास्ट भी होते हैं पीसीआई स्लॉट्स से। सो अब पढ़ेंगे हम पीसीआई के बारे में। पीसीआई का मतलब होता है पेरिफेरल कंपोनेंट इंटरकनेक्ट। ये एक बस होती है जो कि लोकल बस भी कहते हैं हम इसे, एंड ये हमारे मदरबोर्ड में इंस्टॉल होती है एंड इसका काम होता है sound card, video card, NIC card को अपने मदरबोर्ड में कनेक्ट करने का। ये नॉर्थ ब्रिज को साउथ ब्रिज से भी कनेक्ट करती है। नॉर्थ ब्रिज और साउथ ब्रिज का एक कॉम्बिनेशन भी होता है जिसे कहते हैं सैंडी ब्रिज। तो पीसीआई भी दो टाइप में आती है, एक पीसीआई और एक पीसीआईई यानी एक्सटेंडेड। एक होती है पेरिफेरल कंपोनेंट इंटरकनेक्ट और एक होती है पेरिफेरल कंपोनेंट इंटरकनेक्ट एक्सटेंडेड। दोनों का ही काम sound card, NIC card and video card को आपके मदरबोर्ड पे कनेक्ट करना। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं इनकी जो लोकेशन होती है वो मदरबोर्ड में यहाँ यहाँ होती है। ये आपका जीपी कार्ड है एंड आपका पीसीआई कार्ड है। सो आप इसे अपने मदरबोर्ड में भी चेक कर सकते हैं। सो गाइज अब पढ़ेंगे हम चिपसेट के बारे में। A chipset is a set of electronic components in an integrated circuit that manages the data flow between the processor, memory and peripherals. Actually इसका बेसिक काम यही है कि ये फ्लो कर, जो डाटा का फ्लो होता है, जो डाटा हमारा जा रहा है, कैसे जा रहा है, इसको कंट्रोल करना होता है प्रोसेसर से मेमोरी और मेमोरी से पेरिफेरल्स। पेरिफेरल जो भी हमारे हार्डवेयर के कंपोनेंट्स होते हैं। It is usually found in the motherboard of a computer. Motherboard में होता है, ये तो सभी को पता है। इंटरमीडिएटरी फ्लो ऑफ कंट्रोल है जो कि माइक्रो प्रोसेसर और रैम पेरिफेरल्स में वर्क करता है। तो इसकी लोकेशन मदरबोर्ड में यहाँ पे होती है। सो, अब बात करते हैं साउथ ब्रिज के बारे में। The south bridge is one of the two chips in the core logic chipset on a personal computer, the other being the North Bridge. The South typically implements the slower capability of motherboard in a North Bridge, South Bridge chipset computer. South Bridge आप सिंपली इतना समझे कि साउथ ब्रिज का काम होता है वो सिंपली इतना है कि PCI, USB, ISA, IDE, BIOS, legacy, जो भी ये सारी चीजें होती हैं मदरबोर्ड में, इनको आपस में एक कनेक्ट कर देना, इंटरकनेक्ट कर देना, इंटरकनेक्शन बना देना, एक उनका पॉइंट बना देना, हब बना देना कि इन सब का कंट्रोल हमें यहाँ पे एक्सेस हो जाएगा। साउथ ब्रिज का काम इतना होता है। एंड इसके बाद इसका जो ट्रांसफर होता है, पावर का ट्रांसफर, ये नॉर्थ ब्रिज में कर देता है। अब नॉर्थ ब्रिज के बारे में पढ़ेंगे। साउथ ब्रिज की जो लोकेशन होती है वो कुछ इस तरीके की होती है मदरबोर्ड में, इस जगह पे। एंड ये जो यहाँ पे है इसे कहते हैं हम नॉर्थ ब्रिज। ये साउथ ब्रिज एंड ये नॉर्थ ब्रिज।
हम नॉर्थ ब्रिज के बारे में पढ़ लेते हैं। सो नॉर्थ ब्रिज का काम क्या होता है? जो साउथ ब्रिज से कनेक्शन आया है उसे भी गैदर करेगा एंड नॉर्थ ब्रिज में जो हमारा काम होता है वो ये होता है कि ये जो आपकी ग्राफिक कार्ड होते हैं या वीडियो कार्ड होते हैं, एनआईसी कार्ड होते हैं, इन सबको आपस में कनेक्ट करना, इन सब का जो भी, जो भी वर्क है इनको आपस में एग्जीक्यूट करना एंड जो आपका साउथ ब्रिज है उसका वर्क और अपना वर्क वो आपस में मिला देना एंड इससे जो भी फॉर्मेशन हो रही है वो कंप्यूटर में एग्जीक्यूट करा देना। ये काम होता है नॉर्थ ब्रिज का। सो गाइस, इन सब का कॉम्प्लिकेटेड हो रहा है, इसीलिए इन सब का जो एक नया सा अपडेशन है जो कि अब यूज होता है मदरबोर्ड में, उसे हम कहते हैं सैंडी ब्रिज, जो कि कॉम्बिनेशन होता है नॉर्थ ब्रिज और साउथ ब्रिज का। लेकिन नॉर्थ ब्रिज और साउथ ब्रिज का कॉन्सेप्ट जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। सो, जो अब मैंने आपको इस Video में बता दिया है। लेकिन अगर आपसे कोई पूछे सैंडी ब्रिज क्या होता है तो आपको सिंपली ये बता देना नॉर्थ ब्रिज और साउथ ब्रिज का कॉम्बिनेशन हमारा सैंडी ब्रिज होता है। सो, ये था नॉर्थ ब्रिज की लोकेशन, ये थी साउथ ब्रिज की लोकेशन एंड एंड आपके जो सैंडी ब्रिज है वो लॉजिकली होता है, उसकी कोई भी अपीयरेंस आपके मदरबोर्ड में नहीं होती है। सो गाइज, आप बात करेंगे ग्राफिक्स कार्ड के बारे में। ग्राफिक कार्ड क्या होता है? ग्राफिक कार्ड एक छोटा सा ग्राफिक यूनिट होता है, एक छोटा सा सर्किट बोर्ड होता है जो कि आपके पीसीआई ई या पीसीआई स्लॉट में आपके मदरबोर्ड में लगता है, जो कि आपके कंप्यूटर में कुछ ग्राफिक रेंडरिंग की आपकी क्वालिटी आपके सिस्टम में बूस्ट कर देता है, कुछ ऐसी इमेज फॉर्मेशन ला देता है जिससे आपका जो सिस्टम है वो हाई ग्राफिक्स को सपोर्ट करने लगता है एंड बहुत ही अच्छे अच्छे ग्राफिक्स को रेंडर करने लगता है। इनका ज़्यादातर यूज़ हम गेमिंग पर्पसेज या हाई डेफिनेशन ग्राफिक्स वर्क में करते हैं। इसका इसको आप नॉर्मली इतना समझ लें कि ग्राफिक यूनिट को हाई डेंसिटी या हाई हाई लेवल पे पहुंचाने के लिए हम अपने सिस्टम में ग्राफिक कार्ड का यूज करते हैं। Audio card, a sound card is an expansion card और आईसी, इसे हम एक्सपेंशन कार्ड भी कहते हैं, for producing sound on a computer. हमें अपने कंप्यूटर में कोई भी साउंड को आ, ले जाना है, माइक्रोफोन लगाना है या कोई भी स्पीकर मतलब कनेक्ट करना है, तो हमें अपना एक ऑडियो कार्ड की ज़रूरत पड़ती है जिससे हमारे कंप्यूटर सिस्टम में ऑडियो सपोर्ट कर जाए, तो हम उसके लिए ऑडियो कार्ड का यूज़ करते हैं। ये इनबिल्ट भी हो सकता है और आउटबिल्ट भी हो सकता है। ये नॉर्मली मदरबोर्ड में पहले से भी आ सकता है और अगर नहीं आता है तो आपको ये एक्सटर्नली लगाना पड़ता है। सो, अब बात करेंगे एनआईसी कार्ड की। एनआईसी कार्ड होता है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। इसी में आपका मैक एड्रेस होता है। मैक एड्रेस का मतलब होता है मीडिया एक्सेस कंट्रोल। ये एक फिजिकल एड्रेस होता है जो दुनिया में आपको एक बार आपके सिस्टम में सिर्फ एक बार असाइन होता है, जो कि नेटवर्किंग में यूज होता है। सो गाइस, इसका काम ये होता है कि ये आपको इंटरनेट से कनेक्ट करवाता है with your MAC address. So guys, इसका जो होता है इसके भी आपको पीसीआई ई या पीसीआई स्लॉट में आपको इसे इंसर्ट करना पड़ता है एंड ये एक बार ही आपको असाइन करता है। अगर आपको इंटरनेट से कनेक्ट होना है तो आपको ये कार्ड अपने सिस्टम में लगाना पड़ता है।
सो गाइस आप जानेंगे कुछ पोर्ट्स के बारे में जो आपके सीपीयू में पीछे हो सकते हैं, जो कि मदरबोर्ड में कनेक्ट होते हैं। सबसे नीचे आप यहाँ देख सकते हैं ऑडियो पोर्ट होते हैं। ये तीन एक्सटर्नल ऑडियो पोर्ट है जो कि आपके एक्सटर्नल वूफर्स के लिए होते हैं। ऊपर यहाँ पे आपको माइक्रोफोन का पोर्ट दिख सकता है, यहाँ पे आपको लाइन आउट का पोर्ट दिखता है, लाइन इन का पोर्ट दिखता है, जिसमें आपको अपने स्पीकर्स कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको यूएसबी पोर्ट्स दिखते हैं, यहाँ पे ये दोनों, ये चारों ही आपके 2.0 हैं। एंड यहाँ पे आपको फायर वायर पोर्ट दिखता है, यहाँ पे आप फायर वॉल भी कनेक्ट कर सकते हैं अपनी एक्सटर्नल फायर वॉल। यहाँ पे इथरनेट पोर्ट है आर जे फोर्टी फाइव, यहाँ पे आप इंटरनेट की केबल जैसे इथरनेट केबल भी आप कहते हैं या कनेक्ट कर सकते हैं। ये आपका सीरियल पोर्ट है, ये आपका पैरेलल पोर्ट है जिसमें आप प्रिंटर और स्कैनर कनेक्ट कर सकते हैं। ये आपके P D I F ports हैं ये दोनों। एंड यहाँ पे आपको पी एस टू कीबोर्ड का पोर्ट और ये पी एस टू माउस का पोर्ट दिख सकता है। ये सारे ही पोर्ट आपके मदरबोर्ड वाले हैं। इनमें कुछ पोर्ट आपके आउटडेटेड है, लेकिन ज़्यादातर इसमें आपको अभी भी नॉर्मली दिखने को मिल जाएंगे। सो गाइस यहाँ पे कुछ पोर्ट्स और हैं, जैसे ये पी एस टू पोर्ट है, ये दोनों ही पी एस टू पोर्ट हैं आपके माउस और कीबोर्ड के। लैन पोर्ट है दूसरे नंबर पे, ये रहा आपका लैन पोर्ट। इसके बाद है ऑडियो पोर्ट, ये तीनों ही आपके ऑडियो पोर्ट हैं। इसके बाद चौथा वाला भी पी एस टू पोर्ट है, ये वाला पी एस टू पोर्ट है कीबोर्ड का। पांचवें नंबर पे U S B three point O, so ये देखो ये वाला थ्री पॉइंट ओ है यू एस बी का। छठे नंबर पे सीरियल पोर्ट, ये सीरियल पोर्ट है आपका। इसके बाद है सातवें नंबर पे वी जी ए, ये आपका वी जी ए पोर्ट है। एंड इसके बाद है U S B two point O आठवें नंबर पे, तो ये वाला आपका U S B two point O है। ये थ्री पॉइंट ओ है, ये टू पॉइंट ओ है, दोनों में ही स्पीड का ही अंतर है बस। इसके बाद सम अदर पोर्ट्स देख लेते हैं। एक नंबर पे डी वी आई पोर्ट है, ये आपका डी वी आई पोर्ट है। इसके बाद है पैरेलल पोर्ट है आपका, पैरेलल पोर्ट इसमें तो दिखा नहीं रहा लेकिन होता है, पैरेलल पोर्ट भी होता है आपका। एच डी एम आई पोर्ट ये रहा आपका, H D M I port ये रहा। ऑडियो पोर्ट है, ये देखो ऑडियो पोर्ट है, इसमें सबवूफर का भी ऑडियो पोर्ट है, इसमें एक्सटर्नल बहुत सारे स्पीकर आप अटैच कर सकते हैं। पांचवें नंबर पे आपका U S B two point O है, ये आपका U S B two point O के चार पोर्ट अवेलेबल है यहाँ पे। सो गाइज यहाँ पे बात कर लेते हैं कुछ केबल और कनेक्टर्स के बारे में। तो आपको साटा और I D E cable मिल जाती है, जिनका यूज करके आप अपना डीवीडी राइटर या अपनी हार्ड डिस्क या सॉलिड स्टेट ड्राइव यानी एस एस डी अपने मदरबोर्ड में कनेक्ट कर सकते हैं। सो गाइज इसका जो साटा एंड I D E cable होती है वो आपकी इन पोर्ट्स में कनेक्ट होती है, जिसे हम कहते हैं साटा या I D E port. और जो केबल आती है आपकी वो होती है सात या चालीस पिन की। दूसरे नंबर पे हमारे पास आता है power connector wires. Power connector wire 20 से 24 पिन की ए टी एक्स पोर्ट में कनेक्ट होती है। ये 20 पोर्ट की ये वाली वायर होती है जो कि एस एम पी एस से आती है एंड 4 पिन की ये पावर वायर होती है। इसके बाद बात करते हैं सीपीयू फैन वायर की। तो सीपीयू फैन वायर आपकी कुछ 4 पिन की बी आर वाई पोर्ट में लगती है, जो कि ये वायर होती है और बी आर वाई पोर्ट में लगती है। चौथे नंबर पर आती है Molex power, Molex wire for power in hard disk 4 pin. So guys ये हो, होती है आपके मोलेक्स वायर जो कि आपकी हार्ड डिस्क और ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव यानी डीवीडी राइटर को पावर देने के लिए यूज होती है।
सो गाइज़ यहाँ पे देख लो कुछ स्पीड के बारे में है, जैसे USB 3.1 से USB 3.1 की स्पीड क्या होगी। So guys 10 Gbps highest speed होती है USB 3.1 की। 3.0 यूज़ कर रहे हो यानी 3.0 यूज़ कर रहे हो आप तो उसकी हाईएस्ट स्पीड होती है 5 Gbps और अगर आप USB 2.0 use कर रहे हो तो आपकी हाईएस्ट स्पीड होगी 480 Mbps। अगर आप USB 2.0 की जगह USB 3.0 use कर रहे हो तो आपकी होगी 480 Mbps। ये डिपेंड करता है कि आप कौन सी ड्राइव पे अपना डाटा सेंड कर रहे हो। जैसे USB 2.0 drive है आपकी तो आपको 480 Mbps है, और अगर आप वही 3.0 पे आप 3.0 पे ही ट्रांसफर कर रहे हो तो आपकी 5 Gbps हो जाएगी। सो गाइस ये डिपेंड करता है आपके USB के ऊपर और USB port के ऊपर। सो गाइस यहाँ पे कुछ USB और हैं, जैसे आपके टाइप ए क्या होती है, वो टाइप ए कुछ इस टाइप की होती है, टाइप बी कुछ इस टाइप की होती है, टाइप सी जो कि आपका आईफोन का चार्जर भी होता है वो इस टाइप की होती है, mini A, mini B and ये बहुत सारे टाइप की यूएसबी भी होती हैं। सो गाइस इनके बारे में आप बहुत ही अच्छे से गूगल पे एक्सप्लेनेशन निकाल सकते हैं। सो गाइस यहाँ पे बात करते हैं ऑडियो पोर्ट की, जो बेसिकली किसी भी सीपीयू के पीछे प्रोवाइड होते हैं। तो सबसे पहला जो पिंक कलर का पोर्ट आता है वो होता है माइक्रोफोन इनेबल करने के लिए। इसके बाद होता है लाइन इन यानी स्पीकर लगाने के लिए, एंड लाइन आउट इसके एक्स्ट्रा स्पीकर लगाने के लिए। सो, इन दोनों का स्पीकर में यूज होता है एंड इसका हम माइक्रोफोन यानी रिकॉर्डिंग डिवाइसेस में यूज करते हैं। सो गाइस अब बात करते हैं माइक्रो प्रोसेसर के बारे में, everything about micro processor. So CPU, हम नॉर्मली माइक्रो प्रोसेसर को सीपीयू एक आम भाषा में कह देते हैं और सीपीयू को हम पूरा कैबिनेट भी कहते हैं, लेकिन वो रॉन्ग प्रोनाउंसिएशन है। सीपीयू हम माइक्रो प्रोसेसर को ही कहते हैं, जो कि एक छोटी सी चिप होती है, लॉजिकल चिप होती है, जो कि मदरबोर्ड में सॉकेट में इंस्टॉल होती है। अब हम पढ़ेंगे माइक्रो प्रोसेसर के बारे में, यानी what is micro processor. It is known as the brain of the computer. It is first priority to run a machine. So guys मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ। तो सबसे पहला, it is known as the brain of the computer, it is first priority to run a machine. So guys सबसे पहली प्रायोरिटी होती है मशीन को रन करने के लिए माइक्रो प्रोसेसर। गाइस ये ब्रेन कहा जाता है कंप्यूटर का। अगर आपके पास आपका दिमाग नहीं है तो आप जिंदा थोड़ी ना रह पाओगे। सो गाइस आपके पास हाथ नहीं है, यानी माउस नहीं है आपके पास कंप्यूटर में, यानी आपका हाथ नहीं है तो आप जिंदा रह लोगे, लेकिन आपके पास दिमाग नहीं होगा तो आप जिंदा नहीं रह सकते। ऐसा ही होता है माइक्रो प्रोसेसर कंप्यूटर में, ये ब्रेन की तरह होता है कंप्यूटर का, और अगर ये नहीं है तो आपका सिस्टम किसी भी हालत में रन नहीं होगा। सो ये फर्स्ट प्रायोरिटी है run a machine.
दूसरे नंबर पे आता है it is a chip based structure made up of million of transistors and logic gates. ये एक चिप बेस्ड स्ट्रक्चर होती है जो कि बहुत सारे मिलियंस ऑफ ट्रांजिस्टर और लॉजिक गेट्स से डिजाइंड होती है। ये बहुत ही माइक्रो लेवल ट्रांजिस्टर्स होते हैं जो कि माइक्रोस्कोप से ही देखे जा सकते हैं, नॉर्मली नेक आई से इसे हम देख नहीं सकते हैं। It receives the incoming instructions as input from memory or RAM, processes it and gives a result as output. ये रिसीव करती है इंस्ट्रक्शंस कहाँ से, इनपुट लेती है यूजर से एंड इसे प्रोवाइड कर देती है मेमोरी या रैम को, और इसे रिजल्ट को आउटपुट प्रोवाइड करता है रैम। इसमें क्या होता है, हम जो भी इंस्ट्रक्शन देते हैं वो क्या करता है, मेमोरी को देता है। मेमोरी ऐसे इनपुट उसे ले लेती है, इसके बाद प्रोसेस करती है और आउटपुट रिजल्ट कर देती है। लेकिन जो प्रोसेस होती है वो कहाँ होती है, प्रोसेसर में होती है, वो प्रोसेसर की मदद से ही होती है। सो प्रोसेसर का काम यहाँ पे आता है। सो चौथे नंबर पे है it is responsible for the speed and capacity to execute task in a computer system. जब भी हम कोई भी कंप्यूटर में काम करते हैं तो वो प्रोसेसर ही बताता है कि इसे कितनी देर लगेगी। कैपेसिटी और स्पीड जो होती है काम करने की वो प्रोसेसर ही डिसाइड करता है, जिसे हम क्लॉक स्पीड में मेजर करते हैं, जैसे गीगा हर्ट्ज या मेगा हर्ट्ज। सो ये रिस्पॉन्सिबल होता है स्पीड और कैपेसिटी के। पाँचवें नंबर पे these microprocessor are categorized into two different architecture, 32 bit and 64 bit. ये तो आपको पता ही होगा, 32 बिट और 64 बिट पे ही आपके आर्किटेक्चर वर्क करते हैं। नॉर्मली मार्केट में यही दोनों आर्किटेक्चर के आपको माइक्रो प्रोसेसर अवेलेबल मिल जाते हैं। 32 बिट को आप इंटू 86 भी कहते हैं। सो अब बात करते हैं segments of CPU. Basically segments of CPU are categorize into two different segment. दो टाइप के सेगमेंट पे ये कैटेगराइज होते हैं। सबसे पहला अरिथमेटिकल लॉजिकल यूनिट और दूसरा control unit. Arithmetical logical unit also known as ALU. ALU के नाम से भी हम अरिथमेटिकल लॉजिकल यूनिट को जानते हैं। It performs all the arithmetic, mathematical, algebraical and logical task like addition, divide, multiplication, subtraction and modulus. So guys, जो अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट होती है वो एक ऐसी यूनिट होती है माइक्रो प्रोसेसर की जो कि रिस्पॉन्सिबल होती है वो सारे मैथमेटिकल, अरिथमेटिकल, एल्जेब्रिकल या लॉजिकल काम करने में, चाहे वो एडिशन हो, चाहे डिवाइड हो, मल्टीप्लिकेशन हो, जो भी मैथमेटिक्स की आपकी कैलकुलेशन हो सकती है या लॉजिकल कैलकुलेशन हो सकती है, उन सब कामों को करने के लिए जो रिस्पॉन्सिबल होती है वो होती है ए एल यू यानी अरिथमेटिकल लॉजिकल यूनिट। ये कुछ लॉजिक टास्क भी परफॉर्म कर सकती है, जैसे और, एंड, नॉट, ये सारे लॉजिकल टास्क होते हैं। इनको भी हम अरिथमेटिकल लॉजिकल यूनिट के ही मदद से परफॉर्म कर सकते हैं। वाइल कंट्रोल यूनिट क्या होती है? Control unit is responsible for controlling the flow of data between microprocessor and the external components of the computer using the CPU buses. जो आपकी सीपीयू बसेस होती है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, कम्युनिकेशन बस हो गई थी, आपकी डाटा बस हो गई थी, एड्रेस बस हो गई थी। इन सब की मदद से flow of control, flow control करती है डाटा का, एक जगह से दूसरी जगह कैसे जा रहा है, माइक्रो प्रोसेसर से बाहर के कंपोनेंट्स तक कैसे वो डाटा ट्रेवल कर रहा है, उन सबको कंट्रोल करने का काम होता है कंट्रोल यूनिट का, यानी सीयू का। तो यही थे फॉर्म फैक्टर्स माइक्रो प्रोसेसर के सेगमेंट्स या कैटेगरीज, जो सेगमेंट्स की कैटेगरीज थी ALU and CU। सो अब बात करते हैं buses in microprocessor. So CPU consist three buses. Basically buses are used as mediums और कैरियर इंफॉर्मेशन और data between the microprocessor and the memory. So मैं यही आपको मैंने पहले भी बताया कि ये कैरियर होती है एक जगह से दूसरी जगह डाटा को ले जाने का। इसमें भी डाटा बस है, एड्रेस बस है और कंट्रोल बस है। डाटा बस का काम होता है रिसीव और सेंड करना मेमोरी को, जो भी डाटा है रिसीव या सेंड करना मेमोरी या रैम तक। और एड्रेस बस का काम होता है ये एड्रेस को मेमोरी तक पहुंचाती है जो कि इनपुट में यूजर से मिला होता है। और कंट्रोल बस का काम क्या होता है, ये कम्युनिकेशन कराती है सीपीयू का बाहर के सभी कंपोनेंट से जो कि आपके मदरबोर्ड या आपके कंप्यूटर सिस्टम में अटैच हैं। सो यही तीन बेसिकली बसेस माइक्रो प्रोसेसर के अंडर काम करती है एंड इनका काम होता है आपस में डाटा को इधर से उधर ले जाना और कम्युनिकेशन कराना between various peripherals components and CPU. So अब बात करेंगे specification of CPU, major specification of microprocessor. सबसे पहले आती है clock speed. Clock speed is a unit to measure the number of instructions execute by the working microprocessor within a second is called clock speed. It is measured in gigahertz. Clock speed एक यूनिट है मेजरमेंट की, जो कि नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट एक बार में कितनी बार कितनी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करता है हमारा माइक्रो प्रोसेसर एक सेकंड के अंदर, उनको कैलकुलेट करता है। जैसे गीगाहर्ट्ज, वन गीगाहर्ट्ज आपने सुना होगा, टू गीगाहर्ट्ज का माइक्रो प्रोसेसर है एंड वन गीगाहर्ट्ज का माइक्रो प्रोसेसर है। सो गीगाहर्ट्ज होता है one thousand times of megahertz. So guys ये बहुत ही बड़ी यूनिट होती है जो कि टास्क को परफॉर्म करने में होती है। सो, इसी को हम कहते हैं clock speed, number of instruction execute by the microprocessor within a second. So measurement होता है ये कितना काम कर रहा है हमारा micro processor with in a second में। इसके बाद आती है हमारी cache memory. It is a static natured and quick responsive memory. By structure it is made up of six transistors and one capacitors. In each cell block cache memory are categorized into three types, L1, L2 and L3. So guys ये एक स्टैटिक नेचर में होती है एंड बहुत ही तेज रिस्पॉन्स वाली मेमोरी होती है, जिसमें आपके वो सारा डाटा स्टोर होता है जो कि आपको बार-बार प्रोवाइड करने में प्रॉब्लम होती है। जैसे कि आपने वेब ब्राउजर में देखा होगा, आपने एक बार अपना फेसबुक लॉगिन कर दिया तो आप दोबारा अपने फेसबुक में जाते हो तो वो लॉगिन मिलता है पहले से। सो गाइज उसमें क्या होता है कि जो आपका क्रेडेंशियल्स होते हैं वो सेव कर लेता है वो कैशे मेमोरी में, एंड जब आप उसमें वापस जाते हैं तो वो उस कैशे की मदद से आपसे बिना क्रेडेंशियल मांगे आपकी आईडी आपको ओपन कर देता है। सो गाइस ये बहुत ही अच्छी प्रायोरिटी होती है, बहुत ही अच्छा ये पॉसिबिलिटी होती है आपको एक कन्वीनियंस प्रोवाइड करने के लिए। सो गाइस ये तीन टाइप में कैटेगराइज होती है L one L two and L three so guys एक क्विक रिस्पॉन्सिव कैश मेमोरी होती है। ये आपको स्ट्रक्चरल अगर आप देखना चाहो तो ये सिक्स ट्रांजिस्टर्स और एक कैपेसिटर से बनी होती है, जो कि माइक्रो लेवल पे आप देख सकते हैं। सो, आप बात करेंगे ऑपरेटिंग वोल्टेज के बारे में। It means how much power और voltage microprocessor needs to perform task so operating voltage वो वोल्टेज होती है वो पावर होती है जो कि कंजर्व कर, कंजर्व करेगा हमारा माइक्रो प्रोसेसर रन करने के लिए। सो, ये वोल्टेज में होती है वी में होती है जो कि आप डिफरेंट डिफरेंट माइक्रो प्रोसेसर की डिफरेंट डिफरेंट होती है। FSB. It stands for front side bus. It is a data bus which carries the data from RAM to processor and back processor to RAM. So guys ये एक बस होती है जो कि डाटा को रैम से प्रोसेसर तक ले जाती है एंड वापस प्रोसेसर से रैम तक लाती है। सो, ये इंस्ट्रक्शन के हिसाब से काम करती है। सो गाइस अब बात करेंगे कुछ मेजर ब्रांड के बारे में जो कि माइक्रो प्रोसेसर को मैन्युफैक्चर करती है। सबसे पहले ये हमारे पास Intel Intel Corporation is an American multinational corporation and technology company and the biggest manufacturer of microprocessor in the planet Earth. So guys ये सबसे बड़ा माइक्रो प्रोसेसर ब्रांड है जो बेसिकली सबसे ज़्यादा वर्क अपने माइक्रो प्रोसेसर्स के लिए करता है एंड इंटेल से बढ़िया कोई माइक्रो प्रोसेसर अभी इस डेट तक कोई बनाता नहीं है। सो, दूसरे नंबर पे हमारे पास आती है AMD यानी एडवांस्ड माइक्रो डिवाइसेस ये भी एक अमेरिकन मल्टीनेशनल सेमीकंडक्टर कंपनी है जो कि माइक्रो प्रोसेसर जीपीयू जैसी चीज़ बनाती है एंड ये भी बहुत अच्छी ब्रांड है and second most selling brand है पूरे वर्ल्ड की। तीसरे नंबर पे अगर आप नॉर्मली लेना चाहो तो एनवीडिया भी एक बहुत अच्छी कंपनी है जो वो भी अमेरिकन बेस्ड कंपनी है एंड ये ज़्यादातर लेकिन ग्राफिक्स पे ही डील करती है एंड इसके ज़्यादा अच्छे आपको जीपी यूनिट्स ही मिलेंगे। लेकिन अगर आप वर्ल्ड की टॉप टू लीडिंग ब्रांड्स के बारे में जानेंगे जो माइक्रो प्रोसेसर मैन्युफैक्चर करती है तो वो इंटेल और एएमडी ही है ऑब्वियसली। तो हिस्ट्री एंड प्रेजेंट जान लेते हैं इन दोनों ही ब्रांड्स के बारे में। सबसे पहले हम जानेंगे इंटेल का फ़र्स्ट प्रोसेसर कौन सा था। इंटेल का फ़र्स्ट प्रोसेसर था इंटेल का फोर डबल ज़ीरो फोर जो कि कैलकुलेटर्स के लिए डिज़ाइन करा गया था। जबकि एएमडी का जो पहला प्रोसेसर था वो था एएमडी का E M nine three zero zero जो कि इंटेल के कॉम्पिटिटर में तैयार किया गया था। उसका भी यूज़ कैलकुलेटर में ही हुआ था। सो गाइस जो इंटेल का लेटेस्ट प्रोसेसर इस टाइम पे जो अभी अब अपडेटेड आया है वो है I nine Intel tenth generation processor जो कि L G A two thousand sixty six socket में लगता है। और जबकि AMD का जो लेटेस्ट प्रोसेसर है वो है AMD का Ryzen nine three thousand plus series जो कि AMD का ए एम फोर सॉकेट में लगता है। सॉकेट के बारे में हम आगे बात करेंगे।
सो गाइस, सबसे पहले जान लेते हैं पैकेजिंग क्या होती है। The process of installing the microprocessor in motherboard is known as packaging. जो प्रोसेस होता है माइक्रो प्रोसेसर का मदरबोर्ड में इंस्टॉल करने का, मदरबोर्ड में जो सॉकेट होता है उसमें इंस्टॉल करने का, उसे हम पैकेजिंग कहते हैं। सो गाइस, ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के माइक्रो प्रोसेसर में डिफरेंट डिफरेंट टाइप की होती हैं, इनके बारे में हम आगे बढ़ते हैं। सो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं sockets for CPU. According to structure, sockets are a collection of array of pins which holds microprocessor. मैंने जैसे कि आपको पहले भी बताया कि एक पिन का एरे होता है जिसमें आप अपना माइक्रो प्रोसेसर होल्ड करके रख सकते हैं, जो कि एक स्टेबल पोजीशन पे आपका माइक्रो प्रोसेसर रखा रहेगा, जो कि हिलेगा डुलेगा नहीं। और ये जो सॉकेट होंगे आपकी, वो आपके हीट कम करने में भी आपके माइक्रो प्रोसेसर की हेल्प करते हैं। सो गाइस, यहाँ पे मैंने AMD और इंटेल के दोनों के माइक्रो प्रोसेसर के बारे में उनके सॉकेट के साथ लिख रखा है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इंटेल की। इंटेल में LGA जो सॉकेट होता है वो 1151 से 1155 पिन्स का बना होता है एंड इनका जो प्रोसेसर होता है वो होता है I three, I five and I seven. And इसके साथ साथ जो PGA होता है, PGA का जो सॉकेट होता है वो पेंटियम प्रोसेसर के लिए बना होता है एंड ये लगभग 775 पिन का होता है। PPGA जो होता है वो होता है कोर टू डुओ और डुअल कोर के लिए, जिनके पिन होते हैं लगभग लगभग 775 और 445। एंड इसके साथ FCPGA, FCPGA होता है आपके पुराने जनरेशन के सीपीयूज के लिए, जैसे P1, P2, P3, Pentium 1, Pentium 2, Pentium 3। So guys, इसमें आपके होते हैं 445 पिन्स। सो गाइस, इनकी जो फुल फॉर्म होती है वो होती है LGA के लिए आपकी होती है लैंड ग्रिड एरे, PGA के लिए होती है आपके पिन ग्रिड एरे, PPGA के लिए होती है plastic pin grid array and FCPGA के लिए होती है fine chip pin grid array. So अब बात करते हैं AMD के बारे में। AMD में आपके पास C series पे आपके नंबर ऑफ पिन्स हो जाती है सॉकेट C32 पे नंबर ऑफ पिन्स आपकी लगभग लगभग 1150 के आसपास आती है एंड प्रोसेसर आपका इसमें ऑप्टेरॉन लगता है। वाइल AMC series में AM1 से 4 आपके उसमें प्रोसेसर आते हैं एंड इसमें आपके नंबर ऑफ पिन्स होती है 950 के आसपास। इसमें आपके Ryzen 3, 5, 7, Phenom, Athlon and Sempron जैसे प्रोसेसर लग जाते हैं। सो गाइस, इनके बारे में आप इंटरनेट पे बहुत अच्छे से जान सकते हैं। इसमें आपको सिंपली आपको गूगल पे सर्च करना पड़ेगा सॉकेट्स ऑफ CMD, आप और उसके आगे आपको कोई सी भी ब्रांड को आपको देखने हैं, आप उस ब्रांड का नाम टाइप कर दें, आपको सिंपली उसके सारे पैकेजिंग आपके और उसके सारे socket with pin number of pins आपके सामने आ जाएंगे। लेकिन सिंपली आपके नॉलेज के लिए मैंने आपको यहाँ पे बता दिया कि पैकेजिंग में कौन-कौन से सॉकेट्स होते हैं, कितनी पिन्स होती हैं, कौन-कौन से प्रोसेसर उसमें इंस्टॉल हो जाते हैं। सो गाइस, इसमें एक सबसे बड़ी बात ये होती है, जैसे 1151 से 1155 पिन्स है। सो गाइस, इसमें जनरेशन के हिसाब से माइक्रो प्रोसेसर लगते हैं। इसमें आप 1151 और 55 दोनों में ही आपके आई सेवन प्रोसेसर लग सकते हैं, लेकिन अकॉर्डिंग टू their generation, जैसे सेकंड जनरेशन सपोर्ट करता है 55, लेकिन सेवन्थ जनरेशन जो आई सेवन की होगी वो 51 सपोर्ट करता है, वो 55 सपोर्ट नहीं करता है। So guys according to the generation ये आपके पिंस डिसाइड होते हैं। So guys why AMD? AMD अगर आप लेना चाहें तो AMD क्यों ले, इसके कुछ रीजंस। सो, सबसे पहले ओवरक्लॉकिंग। अगर आपको एक बहुत ही अच्छी ओवरक्लॉकिंग करनी है, ओवरक्लॉकिंग का मतलब आपको अपने सीपीयू को उसकी लिमिट से ज़्यादा ले जाना है। सो गाइज आप AMD के साथ जा सकते हैं क्योंकि AMD एक हाई परफॉर्मेंस प्रोसेसर बनाता है एंड इसमें बहुत ही अच्छी गेमिंग पर्पसेस में आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट इसमें मिलेंगे। एंड इसकी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इसको 4.2 गीगाहर्ट्ज़ तक ओवरक्लॉक करने में आपकी हेल्प कर सकती है। एंड ग्राफिक्स के मामले में AMD बहुत ही अच्छा है, इसमें आपको इंटीग्रेटेड ऑनबोर्ड जीपीयू भी मिल जाता है जिसे आप बहुत ही नॉर्मल तरीके से यूज़ कर सकते हैं। एंड आपको हाई एंड अगर गेमिंग करनी है तो आपको ग्राफिक्स बहुत अच्छे इसमें मिल जाते हैं बिना किसी ग्राफिक कार्ड को इंस्टॉल करे हुए। अगर आप इसमें एक्सटर्नल ग्राफिक कार्ड भी इंस्टॉल करते हो तो आपको एक बहुत ही हाई एंड पीसी देखने को मिल जाता है। इसमें आपको ईवीपी यानी इनहेंस्ड वायरस प्रोटेक्शन भी मिलती है, जो कि आपको वाइल बूटिंग जब आप बूट करोगे अपने सिस्टम को तो आपको सीपीयू को बाहर के इन्फेक्टेड वायरसेस से आपके सीपीयू को प्रोटेक्ट करती है, जो कि बहुत ही अच्छी प्रायोरिटी है। गेमिंग एंड ग्राफिक टास्क अगर आपको करने हैं, कोई भी एनिमेशन क्रिएट करना है, आपको मूवीज वीएफएक्स वाले काम आपको करने हैं या थ्री डी मॉडलिंग करनी है, तो आपको एक हाई परफॉर्मेंस पीसी की ज़रूरत पड़ती है। सो गाइस, तो आपको इन कंपेयरिंग ऑफ इंटेल मैं आपको रिकमेंड करूंगा AMD, क्योंकि AMD बना ही है आपकी ग्राफिकल वर्क के लिए। सो गाइस, कॉस्ट के हिसाब से बात करें तो AMD is much cheaper than Intel, क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस भी मिलती है एंड ये बजट के साथ आपके सामने आता है इन कंपेयरिंग ऑफ इंटेल। अगर आपको बजट के हिसाब से सेम परफॉर्मेंस में लेना है तो आप AMD के साथ जाएं, आपको डेफिनेटली ये काफ़ी चीपर मिलेगा कंपेयरिंग ऑफ इंटेल में। सो गाइस, अब यहाँ पे कुछ रीजंस है कि आपको इंटेल क्यों चुनना चाहिए। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं overclocking, as similar of AMD इसमें भी ओवरक्लॉकिंग आपको देखने को मिल जाती है। इसमें आप 4.4 गीगाहर्ट्ज़ तक की ओवरक्लॉकिंग कर सकते हो, जो कि अपनी लिमिट से ज़्यादा अपने प्रोसेसर को ले जा सकते हो। लेकिन इसमें एक आपको एडवांटेज ये मिल जाता है कि अगर आप ओवरक्लॉकिंग करते हो तो आपको इसमें उतनी ओवरहीट देखने को नहीं मिलती है जितनी ओवरहीट आपको आपकी AMD processor में देखने को मिलती है। इसमें आपको हाइपर थ्रेडिंग भी अवेलेबल मिल जाती है। हाइपर थ्रेडिंग का मतलब होता है कि आपको जो इंटेल का प्रोसेसर है वो होगा फिजिकली तो एक प्रोसेसर, लेकिन वो लॉजिकली दो प्रोसेसर का वर्क करेगा, यानी लॉजिकली वो अपने आप को दो प्रोसेसर का काम कराएगा, दो तरीके का प्रोसेसर वो डिवाइड कर लेगा अपने आप को। सो ये एक बहुत ही अच्छा एडवांटेज है इंटेल के प्रोसेसर का। इसमें आपको एग्जीक्यूटिवल, एग्जीक्यूट डिसेबल बिट भी मिल जाता है, यानी ईडीबी का मतलब होता है कि आपको एक प्रोटेक्शन मिल जाएगा वायरसेस से आपके माइक्रो प्रोसेसर को, जो कि AMD में ईवीपी होता है। ईडीबी ईवीपी सिमिलर होते हैं, एक होता है इंटेल में और एक होता है आपका AMD में। Cores and threads, cores and threads आपको इसमें काफी ज्यादा मिल जाते हैं इन कंपेयरिंग ऑफ AMD। इसमें आपको लेटेस्ट वाले में आपको मिलेंगे 32 थ्रेड्स और 14 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी वाले 12 कोर्स, जिसमें आपको एक बहुत ही अच्छी हाई स्पीड वर्क देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको ग्राफिकली वर्क नहीं करना है, आपको कुछ ऐसे काम करने हैं जो कि आपको नॉर्मल पीसी में आपके हो जाए, तो आप इंटेल ही लें, क्योंकि इंटेल क्या है कि कुछ इसमें ऐसे एडवांटेज हैं जो आपको AMD से बेटर मिल जाएंगे। जैसे इसमें अगर आपको बैटरी बैकअप लॉन्ग लाइफ चाहिए तो आप इंटेल के साथ जाएं, क्योंकि AMD आपका हीट भी ज़्यादा करता है एंड उसमें कुछ ऐसे टास्क होते हैं जो कि अपने आप डिसेबल नहीं होते हैं, इस टेक्नोलॉजी पे बेस्ड नहीं होते हैं, वो बैकग्राउंड में रन करते रहते हैं एंड आपकी बैटरी कंजर्व करते रहते हैं। इंटेल में आपको ईस्ट सपोर्ट भी मिल जाता है, यानी enhanced Intel speed up speed step technology. इसमें क्या होता है कि अगर आप कोई हाई एंड काम कर रहे हैं, जैसे गेम खेल रहे हैं, तो गाइस आपका जो सीपीयू होता है वो फुल स्पीड में, फुल क्लॉकिंग में काम कर रहा होता है, फुल परफॉर्मेंस दे रहा होता है। लेकिन आप जब भी कोई नॉर्मल वर्क करते हैं, जैसे आप कोई डॉक्यूमेंट टाइप कर रहे हैं या कुछ भी नॉर्मल सा काम कर रहे हैं, सो गाइस आपका जो प्रोसेसर है वो अपनी जो स्पीड है वो बिल्कुल लो कर देगा, ताकि आपका जो कंजप्शन है, पावर कंजप्शन है, वो बिल्कुल लो रहे, आपके प्रोसेसर में ज़्यादा भार ना रहे। एंड ये एक बहुत ही ज़्यादा एडवांस्ड और बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट टेक्नोलॉजी है जो कि सिर्फ और सिर्फ इंटेल में इंट्रोड्यूस हुई है। सो गाइस अगर आप देखना चाहेंगे दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस हैं, आप इसको भी इंटरनेट पर डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। सो गाइस यहाँ पे कंक्लूजन हम देख सकते हैं, if you are using laptop go with Intel because AMD consumes a lots of power and also release a lots of heat, so the laptop Intel is ideal. So guys ये बहुत ही अच्छा रीजन है कि अगर आप लैपटॉप ले रहे हैं तो इंटेल के साथ जाएं, और AMD ले रहे हैं तो अगर आपको लॉट्स ऑफ पावर चाहिए, अगर आप डेस्कटॉप यूज कर रहे हैं तो ही आप AMD लें, क्योंकि तब तो ये आपके लिए बहुत ही आइडियल रहेगा। अगर आप लैपटॉप ले रहे हैं तो आपके लिए आइडियल रहेगा इंटेल।
If you are looking for a budget PC with a high end performance, go with AMD because it is much cheaper than Intel and also provide onboard graphics unit. ये भी बहुत सही पॉइंट है क्योंकि अगर आप बजट और हाई एंड पीसी चाहते हैं तो आप AMD के साथ जाएं और अगर आप चीपर चाहते हैं तो इंटेल के साथ जाएं। If you are a multitasker and runs multiple tasks and at a time, you can go with Intel because Intel provides more threads and cores than AMD, which gives you a better performance. ये भी बहुत अच्छा रीजन है। अगर आप मल्टीटास्क करते हैं, बहुत सारे टास्क एक साथ करते हैं, आप गाने भी चलाते हैं, आप, आप वर्ड का डॉक्यूमेंट भी टाइप करते हैं एंड बहुत सारे काम एक साथ आप करते हैं, सो गाइस आप इंटेल करें क्योंकि इंटेल में बहुत सारे थ्रेड्स मिल जाते हैं और थ्रेड्स का मतलब ये होता है कि अगर आप मल्टीपल टास्क को करते हैं तो वो एक लॉजिकली दो सीपीयू में कन्वर्ट हो जाएगा एंड आपको बहुत ही अच्छी स्पीड देगा सभी काम को एक साथ करने में, जबकि AMD में ऐसा नहीं है। Both are comes with virtualization and turbo boost technology inbuilt with which helps to give more than their ability and also runs two OS at a time. So guys दोनों में ही आपको वर्चुअलाइजेशन मिल जाता है। वर्चुअलाइजेशन का मतलब है आप दो ऑपरेटिंग सिस्टम को एक साथ आप एक ही सिस्टम में चला सकते हैं वीएमवेयर की मदद से। वीएम वर्क स्टेशन एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसमें आप दो ऑपरेटिंग सिस्टम को एक साथ अपने एक ही सिंगल सिस्टम पे चला सकते हैं। और टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी का मतलब वो होता है जब भी आपको कोई हाई एंड वर्क करने लगते हैं तो आपका जो माइक्रो प्रोसेसर होता है वो ऑटोमेटिकली बिल्कुल बूस्ट मोड में चला जाता है, बिल्कुल हाई परफॉर्मेंस आपको देने लगता है। Intel have much better service in India in comparing of AMD. If you are purchasing for company purposes, go with Intel because in companies workload is too high, where processor needs maintenance time by time. So guys, अगर आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन, किसी भी ऑफिस में कोई भी प्रोसेसर इंस्टॉल करने की सोच रहे हैं, सो गाइस आप इंटेल के साथ जाएं क्योंकि इंडिया में इंटेल का सपोर्ट बहुत ही अच्छा है और AMD का उतना अच्छा नहीं है, क्योंकि आपको कंपनी में क्या होता है कि आपको तुरंत आपको सिस्टम सही करने पड़ते हैं, क्योंकि अगर आप नहीं करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान देखने को मिल सकता है। सो गाइज वहाँ पे बिल्कुल क्विक सर्विस चाहिए होती है, सो हम इंटेल वहाँ पे ज़्यादा रेफर करते हैं क्योंकि इंटेल जो है वो बहुत ही अच्छी सर्विस प्रोवाइड करता है एंड वो with in a time limit अपने एम्प्लॉयज़ जो भी उनके इंजीनियर्स होते हैं वो ऑन the spot भेज देता है। सो गाइज अगर आप ऑफिस के रीजन से देखना चाहें तो आप इंटेल ही परचेज करें। So guys heat sink solution for overheating. So guys जब भी माइक्रो प्रोसेसर रन करते हैं सो गाइस उससे बहुत सारी हीट कंज्यूम होती है। सो गाइस उस हीट को निकालने के लिए हम हीट सिंक इंस्टॉल करते हैं अपने माइक्रो प्रोसेसर के ऊपर। सो गाइस ये हीट सिंक दो टाइप की होती है, एक होती है एक्टिव हीट सिंक और दूसरी होती है passive heat sink. Active heat sink वो होती है जिसमें ऊपर फैन लगा होता है और पैसिव हीट सिंक वो होती है जिसके ऊपर फैन नहीं लगा होता है। जो हीट सिंक होती है, हीट सिंक जो माइक्रो प्रोसेसर चिप से अटैच होती है तो उसके बीच में थर्मल ग्रीस लगी होती है या थर्मल पेस्ट भी कहते हैं उसे, वो पेस्ट होता है जो माइक्रो प्रोसेसर की जो हीट होती है वो हीट सिंक में ट्रांसफर करता है। सो गाइस वो पेस्ट हमें हर तीन महीने में चेंज भी करना पड़ता है ताकि हमारा माइक्रो प्रोसेसर हीट ना हो।
सो गाइस यहाँ हम बात करेंगे कुछ मोबाइल प्रोसेसर्स के बारे में कि मोबाइल्स में कौन कौन से प्रोसेसर्स होते हैं एंड उनमें हम क्या क्या कर सकते हैं। सो गाइस जो मोबाइल के प्रोसेसर होते हैं वो बिल्कुल लो साइज एंड कंपेटेबिलिटी के साथ आते हैं। उनमें हम कोई भी स्पेशल वर्क नहीं कर सकते, वो पोर्टेबल डिवाइस में यूज होते हैं, इसलिए वो बहुत ही छोटे साइज में होते हैं एंड उसमें हम कोई भी ओवरक्लॉक या टर्बो बूस्ट की टेक्नोलॉजी हमें इनेबल नहीं मिलती है, हम उसमें कोई भी ओवरक्लॉकिंग या टर्बो बूस्ट नहीं कर सकते। इसी के साथ साथ वो सिंपल टास्क के लिए डिजाइन होते हैं, जैसे मैसेजिंग, वॉचिंग वीडियोस और प्लेइंग गेम्स। सो गाइस यहाँ पे कुछ माइक्रो प्रोसेसर की ब्रांड्स है जो कि मोबाइल के माइक्रो प्रोसेसर मैन्युफैक्चर करती है। सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास आ जाती है हुआवेई का किरिन, फिर आ जाती है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन, फिर आता है एप्पल का ए सीरीज मैन्युफैक्चर जो कि सैमसंग मैन्युफैक्चर करता है एप्पल के माइक्रो प्रोसेसर। इसके बाद आ जाता है हमारे पास मीडिया टेक का हीलियो, इसके बाद आ जाता है हमारे पास सैमसंग का एक्सिनोस। सो गाइज ये थे सारे टाइप्स मोबाइल के माइक्रो प्रोसेसर्स के। So their speed is depends upon the size of transistor. So guys इन सभी की जो स्पीड्स होती है वो इनके ट्रांजिस्टर्स के साइज पे डिपेंड करती है। जितना छोटा ट्रांजिस्टर का टाइप होगा उतना तेज माइक्रो प्रोसेसर होगा। सो गाइज जो अभी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के माइक्रो प्रोसेसर आए हैं वो है 14 नैनोमीटर के, जो कि सबसे फास्टेस्ट मोबाइल के माइक्रो प्रोसेसर हैं। सो गाइज ये था अभी तक का मोबाइल प्रोसेसर का सारा नॉलेज।
सो गाइस अब हम जानेंगे मेमोरी के बारे में। Memory is required in computers to store data and instructions. So guys आपको पता ही होगा, हमें कोई भी डाटा या कोई भी चीज़ हमें जब अपने कंप्यूटर या मोबाइल फ़ोन में स्टोर करानी होती है तो हम उसे एक मेमोरी में स्टोर कराते हैं, चाहे वो इनबिल्ट मेमोरी हो चाहे वो रिमूवेबल एक्सटर्नल मेमोरी हो। सो गाइस हमें अपने सिस्टम में कोई भी डाटा या इंस्ट्रक्शन जब हमें स्टोर करानी होती है, प्रोवाइड करानी होती है, तो हमें मेमोरी की ज़रूरत पड़ती है जिसमें हम उसे स्टोर करते हैं। Computer memory is any physical device capable of storing information temporary और परमानेंटली। सो गाइस जो कंप्यूटर की मेमोरी होती है वो एक फिजिकल डिवाइस होती है जो कि कैपेबल होती है स्टोर करने की इंफॉर्मेशन। वो इंफॉर्मेशन जो उसमें स्टोर होगी वो टेम्पररी भी हो सकती है और परमानेंट भी हो सकती है। ये डिपेंड करता है कि वो मेमोरी कौन से टाइप की है, जिनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। सो, अब जान लेते हैं टाइप्स ऑफ मेमोरी। मेमोरी कितने टाइप्स की होती है। सबसे पहले हम जानेंगे प्राइमरी मेमोरी के बारे में। प्राइमरी मेमोरी क्या होती है? This is the main memory of the computer. CPU can directly read और write on this memory. It is fixed on the motherboard of the computer. So guys जो प्राइमरी मेमोरी होती है वो मेन मेमोरी कहा जाता है उसे कंप्यूटर की। सीपीयू जो होता है, हमारा माइक्रो प्रोसेसर जो होता है, वो उसे डायरेक्टली रीड कर सकता है और वो फिक्स्ड होती है मदरबोर्ड पर, उसकी एक पोजीशन होती है, स्लॉट होता है जिसमें वो फिक्स्ड होती है।
The main features of primary memory which distinguish it from secondary memory are, इसके जो कुछ मेन फीचर होते हैं जो सेकेंड मेमोरी से इसे अलग करते हैं वो क्या है? It is access directly by the microprocessor. ये माइक्रो प्रोसेसर से इसका डायरेक्ट कांटेक्ट होता है, इसके बीच में कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं होता है। It is the fastest memory available. जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा था कैशे मेमोरी सबसे फास्टेस्ट मेमोरी होती है, तो वही मेमोरी यहाँ पे बताई गई है कि फास्टेस्ट मेमोरी होती है। सो गाइस ये जो हमारी प्राइमरी मेमोरी होती है उसमें आती है रोम एंड रैम, जिसके बारे में हम आगे बढ़ेंगे। सो गाइस यहाँ पे आप देखो आपका मेमोरी के टाइप आ चुके हैं जो कि प्राइमरी मेमोरी है। सो गाइस यहाँ पे आप देखो प्राइमरी मेमोरी ऊपर लिखा हुआ है, फिर आपको यहाँ पे रैंडम एक्सेस मेमोरी लिखा हुआ है, यानी ये प्राइमरी मेमोरी के टाइप है। सबसे पहला रैम और दूसरा है रोम, यानी रैम रोम दोनों ही प्राइमरी मेमोरी के टाइप हैं। आप यहाँ पे देखो रैम के भी दो टाइप्स हैं, डी रैम और एस रैम। डी रैम का मतलब डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी और एस रैम का मतलब स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। अब यहाँ पे आपको रोम का भी टाइप दिख रहा है। सबसे पहले पी रोम, दूसरी ई पी रोम। पी रोम होती है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी और ई पी रोम होती है electrical programmable read only memory. अब ई पी रोम के भी दो टाइप है, डबल ई पी रोम और U V E P ROM. So guys ये टाइप होते हैं रोम के। सो, अब हम पढ़ते हैं रोम के बारे में। रीड ओनली मेमोरी, रोम की फुल फॉर्म होती है read only memory, also known as firmware. जो फर्मवेयर होता है हमारा, जो बायोस होता है या यूईएफआई कहते हैं हम जिसे, वो रोम चिप पर ही स्टोर होता है। सो जो हमारा रोम होता है, रोम में बेसिकली हमारा फर्मवेयर, हमारा बायोस जो कि बूटिंग में आपको दिखता होगा जब आप F12 या बूट मेन्यू पे जाते हैं, F12 या F9 की दबा के, तब आपको फर्मवेयर आपका ओपन हो जाता है। सो गाइस रोम चिप में आपका बेसिकली फर्मवेयर ही स्टोर होता है। Data stored in this memory can not be modified. इस मेमोरी के अंदर कोई भी जो डाटा होता है उसे हम मॉडिफाइड नहीं कर सकते हैं, सिर्फ उसे अपडेट कर सकते हैं। ये नॉन वॉलेटाइल मेमोरी होती है। वॉलेटाइल और नॉन वॉलेटाइल का मतलब मैंने आपको पहले भी बता दिया है, लेकिन दोबारा बता देता हूँ। वॉलेटाइल का मतलब वो होता है कि एक बार हमने डाटा उसमें स्टोर कर दिया, जब तक उसमें इलेक्ट्रिसिटी पास्ड है तब तक वो रहेगा, और जैसे ही हम उस पर इलेक्ट्रिसिटी का कंजप्शन हटा देते हैं तो वो डाटा भी अपने आप रिमूव हो जाएगा। और नॉन वॉलेटाइल का मतलब होता है इलेक्ट्रिसिटी जा रही है या नहीं जा रही है, उससे उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, वो डाटा स्टोर है तो वहां पे स्टोर रहेगा जब तक हम उसे वहां से हटाएंगे नहीं या डिलीट नहीं करेंगे। सो ये एक नॉन वॉलेटाइल मेमोरी है। इसका मतलब इलेक्ट्रिसिटी हो या ना हो, जो डाटा है इस मेमोरी में वो इसमें सेव रहेगा जब तक हम उसे डिलीट नहीं करेंगे। ROM usually stores the startup instructions. Startup instruction से मतलब है जो कि हमारी बूटिंग फाइल्स होती है, जो बूट, बूट लोडर हमारा जो लोड होता है, जो हमारे बूटिंग फाइल्स को लोड करता है ऑपरेटिंग सिस्टम की स्टार्टअप के दौरान, उन फाइल्स को ये सेव करके रखता है अपने अंदर, जो कि काम होता है हमारे बायोस का। When computer is switched on, the first piece of instruction of a program accessed by the CPU is BIOS, which is RAM, ROM Pre program to start the computer. देखो यहाँ पे वही बताया गया कि ये बायोस चिप होती है, बायोस इसके अंदर स्टोर होता है, जो कि जब हम स्विच ऑन करते हैं कंप्यूटर का सबसे पहले यही फाइल लोड होती है जो कि रोम चिप में स्टोर होती है, जो कि सारे ऑपरेशन कराने में आगे आपकी हेल्प करती है। सो गाइस बेसिकली रोम एक चिप होती है जिसमें आपका बायोस स्टोर होता है, जो कि आपके सिस्टम को स्टार्ट कराने में हेल्प करता है। आपको बस इतना जान लेना है रोम के बारे में। अब हम जानते हैं रोम का दूसरा टाइप जिसे कहते हैं पी रोम, जिसका फुल फॉर्म होता है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी यानी पी रोम। इसे one time programmable read only memory भी कहते हैं। Empty of data when the chip is manufactured. जब ये मैन्युफैक्चर करी जाती है तो ये बिल्कुल खाली होती है, इसमें कोई भी बायोस कुछ भी नहीं होता है। Can be programmed by the user. User के द्वारा इसमें प्रोग्रामिंग जो भी, जो भी सिस्टम में हम कराना चाहेंगे, जो भी बायोस जैसा भी डिजाइन करना चाहेंगे, वो यूजर जो होगा वो करेगा। ये पहले से ही इसमें बायोस स्टोर होके नहीं आता है, इसे प्रोग्राम करना पड़ता है। Once program the data can not be erase. एक बार आपने प्रोग्राम कर ली तो आप इसे इरेज नहीं कर सकते हैं। अब जान लेते हैं ईपी रोम के बारे में। Erasable programmable read only memory यानी EP ROM can be written to और प्रोग्राम्ड। इस, इसे राइट भी कर सकते हैं एंड प्रोग्राम भी कर सकते हैं। Can be erase, return का मतलब यहाँ पे यही है कि आपने एक बार प्रोग्राम कर ली तो आप उसे इरेज भी कर सकते हैं, दोबारा से उसे प्रोग्राम कर सकते हैं, इसका कोई भी अफेक्शन आपके सिस्टम में नहीं पड़ेगा। सो गाइज ये था ईपी रोम। और आप पढ़ लेते हैं डबल ईपी रोम के बारे में, यानी electrically erasable programmable read only memory can be written to और प्रोग्राम। इसमें भी आप राइट कर सकते हैं और प्रोग्राम कर सकते हैं। Can be erased with the help of electrical devices. Electrical devices जैसे आपके कंप्यूटर में बहुत सारे पेरिफेरल्स होते हैं, उनके मदद से हम इसे इरेज कर सकते हैं। So data can be easily modified. इसमें हम इजीली मॉडिफिकेशन भी कर सकते हैं अपने बायोस सिस्टम में, जो कि हमारे को हमें रोम में बिल्कुल भी परमिटेड नहीं था। और डबल ईपी रोम में आपको इस चीज की परमिशन है कि आप उस डाटा को मॉडिफाई भी कर लो। सो गाइस आप पढ़ेंगे हम फ्लैश मेमोरी के बारे में। ये एक नॉन वॉलेटाइल मेमोरी होती है। Can be erase electronically and rewritten similar to EEP ROM. EEP ROM जैसे वो इरेज भी हो सकती थी, रीराइट भी हो सकती थी, ये फ्लैश मेमोरी भी सेम वैसे ही रीराइट हो सकती है। Most computer use flash memory to hold their startup instructions because it allows computer easily to update its concern. जब भी हमें अपना सिस्टम अपडेट करना होता है तो हम फ्लैश मेमोरी का ही यूज करते हैं अपने ऑपरेटिंग सिस्टम या बायोस को अपडेट करने के लिए। सो गाइस यहाँ पे वही बताया गया है कि हमें कब, कोई भी स्टार्टअप के दौरान अपडेशन लेना है, इंस्टॉलेशन करना है, तो हम फ्लैश मेमोरी का इस्तेमाल करते हैं। सो, अब जान लेते हैं रैम के बारे में। रैम की फुल फॉर्म होती है random access memory. It gets the word random because information can be accessed in non-sequential order. इसमें कहीं से भी किसी भी तरीके से हमें इंफॉर्मेशन गैदर हो जाती है, इसलिए इसका नाम रैंडम होता है।
Through the data itself is stored together, it could be anywhere in the container और अमाउंट ऑफ रैम अवेलेबल। रैम जो होती है इसमें बहुत सारे ब्लॉक्स होते हैं जिसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप की इंफॉर्मेशन, आपकी जो प्रोग्राम्स की इंफॉर्मेशन होती है या इंस्ट्रक्शंस होती है वो डिफरेंट तरीके से सेव होती है। So RAM, random access memory, is a type of memory that computers use to store data and software to which it needs to access quickly. RAM में वो सारे डाटा और इंस्ट्रक्शन सेव होती है जो कि आपको तुरंत तुरंत लेनी पड़ती है। जैसे कैशे मेमोरी होती है, कैशे मेमोरी में अभी आपका जो क्रेडेंशियल आप डालते हो वो सेव हो जाते हैं और जल्दी से एकदम आपको एक्सेस करनी होती है तो वहाँ पे आपको ऑटो सेव आपको मिल जाता है, तो वो कैशे मेमोरी होती है, वो भी रैम के अंदर ही होती है। सो गाइज ऐसे ही कुछ, अ, कन्वीनियंस के लिए हमारे, हमें रैम मिलती है। रैम एक वॉलेटाइल मेमोरी है जो कि इंफॉर्मेशन स्टोर करती है अपने अंदर। जब भी हम अपने कोई भी सॉफ्टवेयर को रन करते हैं तो उसकी जो सारी इंफॉर्मेशन होती है, इंस्ट्रक्शंस होती है, वो सबसे पहले रैम के पास ही जाती है। रैम उसे प्रोसेस करती है, इसके बाद ही हमारा जो सॉफ्टवेयर है, जो भी एप्लीकेशन है, वो रन हो पाता है। सो गाइस यहाँ पे है रैम के टाइप, एस रैम और डी रैम। एस रैम का मतलब static random access memory and D RAM का मतलब है dynamic random access memory. So आप पढ़ लेते हैं एस रैम के बारे में, यानी static random access memory. Static RAM is a type of RAM that holds its data without external refresh for as long as power is supplied to the circuit. So guys इसमें जो भी डाटा स्टोर होता है वो पावर सप्लाई के दौरान कई बार रिफ्रेश होता है, जिससे आपका जो डाटा होता है उसकी स्पीड ट्रांसफर होने की बहुत तेज हो जाती है। हम तेज स्पीड को ट्रांसफर करने के लिए एस रैम का यूज करते हैं। स्टैटिक रैम में ही आपकी कैशे मेमोरी इंक्लूड होती है। This is contrasted to dynamic RAM, DRAM, which must be refreshed many times per second in order to hold its data content. वहीं जो आपकी DRAM होती है, डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, वो अपने आप को कई बार रिफ्रेश करती रहती है, जिससे आपके डाटा के ट्रांसफर होने की स्पीड बहुत कम हो जाती है, जो कि आपकी बाकी की रैम होती है। S RAM are use for computers cache memory. ये देखो आप यहाँ पे लिखा है एस रैम कैशे मेमोरी के लिए यूज होती है। सो डी रैम के बारे में पढ़ लेते हैं, यानी dynamic random access memory is the standard computer memory of the vast majority of modern desktop computers. ये आजकल के डेस्कटॉप में सबसे ज़्यादा यूज होती है, क्योंकि हमें जो भी अपना डाटा स्टोर कराना है, इंस्ट्रक्शन स्टोर करानी है, वो आपके डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी में ही स्टोर होती है। It is a volatile memory. Volatile का मतलब इसमें जब तक इलेक्ट्रिसिटी है तभी तक आपका डाटा है, जैसे ही हट जाएगा वैसे आपका डाटा भी clean up. That needs to be refreshed with voltage regularly, otherwise it loses the information stored on it. Dynamic RAM is also refreshed to as DRAM. Volatile means that it loses the information stored on it as soon as power it withdrawn. देखो यहाँ पे वही बात है कि जब आप पावर अपनी हटा लोगे तो इसका जो अंदर का डाटा है वो अपने आप विड्रॉ हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। सो डी रैम का यूज हम अपने सॉफ्टवेयर के इंस्ट्रक्शंस को स्टोर कराने के लिए करते हैं। जब तक उसमें लाइट है, इलेक्ट्रिसिटी पास है, तब तक आपका डाटा उसमें सेव रहेगा और जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी हट जाती है आपका डाटा क्लीन अप हो जाएगा।
सो अब यहाँ पे देखो difference between RAM and ROM. RAM volatile memory होती है, वही रोम नॉन वॉलेटाइल मेमोरी होती है। रैम में आपके जो प्रोग्राम के इंस्ट्रक्शंस होते हैं वो सेव होते हैं, वही रोम में आपके बायोस या फर्मवेयर स्टोर होता है। Data in RAM is not permanently written when power off data deleted, ये आपका वॉलेटाइल वाला फीचर है। वही परमानेंटली not erase, ये आपका नॉन वॉलेटाइल वाला फीचर आ गया। रैम में होते हैं आपके D RAM and S RAM यानी डायनेमिक रैम और स्टैटिक रैम। वही रोम में आपके टाइप होते हैं प्रोग्रामेबल रोम और ईपी रोम यानी इरेजेबल प्रोग्रामेबल रोम। रैम में आपके पास आ जाता है it requires flow of electricity to retain data. Retain अपना डाटा को रिटेन करने के लिए इसे इलेक्ट्रिसिटी की फ्लो की जरूरत रहती है। वहीं आपको इसमें आपको इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत नहीं रहती है उतनी रिटेन करने के लिए डाटा। इसमें आपको सीमोस का सपोर्ट भी मिल जाता है। वही रैम में आपको RAM is the memory available for the operating system programs and processes to use when the computer is running. मैंने आपको पहले ही बताया, इंस्ट्रक्शन देने के लिए हम रैम का यूज करते हैं। प्रोग्राम या ऑपरेटिंग सिस्टम में जो, जो भी प्रोसेस होते हैं वो रैम के थ्रू ही होते हैं। वहीं जो रोम होती है उसमें क्या होता है, ROM is the memory that comes with your computer that is pre written to hold the instruction for booting up. वही रोम का यूज कब होता है, जब हम अपना सिस्टम रीस्टार्ट करते हैं या स्टार्ट करते हैं तो उसमें एक स्टार्टअप प्रोसेस होता है जिसे बूट लोडर कहते हैं, बूट लोडर कहते हैं। उसमें आपकी जो बूटिंग फाइल होती है विंडोज की वो बूट होती है एंड आपका कंप्यूटर स्टार्ट होता है। तो रैम तो आपकी जो रोम होती है, रोम चिप वहां पे यूज होती है और रैम का यूज होता है आपके प्रोग्राम्स में और रोम का होता है आपके सिस्टम को स्टार्ट करने पे। तो ये कुछ बेसिक डिफरेंस है आपके रैम और रोम के। सो, अब हम बात करेंगे कैशे मेमोरी क्या होती है। Cache memory also called CPU memory, CPU की मेमोरी कहते हैं, is random access memory that a computer microprocessor can access more quickly than it's can access regular RAM. So guys ये बहुत ही फास्टेस्ट मेमोरी कही जाती है इसे, स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, और जो कि सबसे फास्टेस्ट मेमोरी होती है अपने कंप्यूटर की। This memory is typically integrated directly with the CPU chip और placed on a separate chip that has a separate bus interconnect with the CPU. Guys यहाँ पे बस इंटरकनेक्ट का मतलब है जो आपकी कम्युनिकेशन बस है उस बस की बात हो रही है यहाँ पे, वो सीपीयू से डायरेक्ट आपकी मेमोरी को कनेक्ट करती है एंड इसका जो डाटा का फ्लो होता है वो किसके वजह से होता है, डाटा बस की वजह से। सो गाइस यहाँ पे आपका बस का यूज होता है कैशे मेमोरी को सीपीयू से कनेक्ट करने के लिए। कैशे मेमोरी आपका यूज होती है किसी भी आपकी फाइल को स्टोर कराने के लिए जो कि आपको बार-बार नीडेड होती है। जैसे आपकी वेब ब्राउजर, आप अपना फेसबुक में लॉग इन करोगे, आप अपना पासवर्ड सेव कर दोगे, दोबारा आप जब भी उसे क्लोज करके ओपन करोगे तो आपका वहां पे ऑटो सेव हो जाएगा। तो वो ऑटो सेव कहाँ होता है, कैशे मेमोरी में। सो गाइस ये कैशे मेमोरी कई बार आपका इलीगली काम के लिए भी यूज होती है, जैसे कहते हैं कुकी स्निफिंग। उसमें आपको क्या होता है, जो आपका हैक करता है, आपको हैकर होता है, वो आपके कैशे को ही स्निफ कर लेता है एंड उसी से आपके जो क्रेडेंशियल्स होते हैं वो चुरा लेता है। तो कैशे मेमोरी कई बार आपके लिए डेंजरस भी हो सकती है, इसलिए समय समय पर अपने ब्राउजर की जो हिस्ट्री होती है पूरी वो क्लीन भी करनी जरूरी होती है। तो अब बात कर लेते हैं कैशे मेमोरी के लेवल्स की। सो, इसमें तीन लेवल्स होते हैं। जो सबसे पहला लेवल होता है उसे कहते हैं लेवल वन या एल वन कैशे, जो कि सबसे फास्ट होता है और बहुत ही स्मॉल इन साइज होता है, एम्बेडेड होता है प्रोसेसर के पास। प्रोसेसर जो प्रोसेसर चिप होती है उसके पास इसका इंस्टॉलेशन होता है। सो, वो लगभग लगभग एट के बी से 128 के बी के बीच होती है। इसी के साथ साथ लेवल टू जो होती है उसे हम कहते हैं एल टू कैशे, जो कि एक्सटर्नल कैशे होती है माइक्रो प्रोसेसर चिप के। सो गाइज इसमें क्या होता है, एल टू कैशे जो भी लोड होता है, जो भी इंस्ट्रक्शंस आती हैं आपको एल टू में, वो इसे सेव करता है। वो जो भी होती है, जो भी इंस्ट्रक्शन यूजर देता है, एल टू कैशे उसे सेव करती है एंड उसे धीरे धीरे करके प्रोसेस करती है, जो कि माइक्रो प्रोसेसर के पास जाती है। सो गाइज अगर ये ओवरलोड हो जाती है तो ओवरलोड होने के बाद जितना भी एक्स्ट्रा जो उसमें इंस्ट्रक्शन आ रही होती है एल टू कैशे उसे एल थ्री कैशे में ट्रांसफर कर देती है। जो एल टू कैशे का साइज होता है वो होता है सिक्सटी फोर के बी से लेकर सिक्सटीन एम बी तक का। सो गाइज अब एल थ्री कैशे है। L three cache is typically specialized memory that works to improve the performance of L one and L two. ये इसलिए यूज होती है कि जो एल वन और एल टू है जब वो फुल परफॉर्मेंस में काम करती है एंड उसके ऊपर ओवर इंस्ट्रक्शंस आने लगती है तो उन्हें होल्ड करने के लिए हम एल थ्री कैशे का यूज करते हैं। इसका साइज आठ एम बी से लेकर चौबीस एम बी तक का हो सकता है। ये तीनों ही जो कैशे होती हैं आपकी स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी के अंदर आती हैं। अब बात करते हैं सिंक्रोनियस डी रैम की। एस डी रैम या synchronous D RAM is a generic name for various kinds of dynamic random access memory that are synchronized with the clock speed that the microprocessor is optimized for. So guys, जो हमारी सिंक्रोनियस डी रोम होती है वो हमारी जो क्लॉक स्पीड है उसी के हिसाब से अपना जो परफॉर्मेंस है वो हमारे सिस्टम में प्रोवाइड करती है। सो गाइस सिंक्रोनियस का मतलब यही हो गया कि ये जो माइक्रो प्रोसेसर की जो हमारी क्लॉक स्पीड है उससे सिंक रहती है, मतलब उससे कॉन्टैक्ट में रहती है एंड अपनी परफॉर्मेंस उसी के हिसाब से कंप्यूटर को देती है, जो कि एक एडवांस टेक्नोलॉजी है। S D RAM is available in DIMM. DIMM एक स्लॉट होता है जिसे कहते हैं dual in line memory module. DIMM slot होता है हमारे डेस्कटॉप के रैम स्लॉट को कहते हैं। सो ये एस डी रैम जो होती है ये डिम स्लॉट में ही लगती है। क्लॉक स्पीड इसमें जो होती है वो मेगाहर्ट्ज में होती है। सो गाइज एक्चुअली इसका यही काम है, ये मैच करती है अपनी स्पीड को माइक्रो प्रोसेसर की स्पीड से एंड उसी के हिसाब से ये परफॉर्मेंस देती है। सो गाइज यहाँ एस डी रैम की कुछ क्लासिफिकेशन है, जो डी डी आर रैम है, डी डी आर टू रैम है, डी डी आर थ्री रैम है, डी डी आर फोर रैम है। डी डी आर की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है dual data rate. So guys अभी जो लेटेस्ट हमारी रैम चल रही है वो है डी डी आर फोर एंड वो एक एस डी रैम का एग्जाम्पल है।
सो गाइस यहाँ डीडीआर के बारे बात कर लेते हैं। DDR S D RAM also known as DDR one RAM gains its name from the fact dual double data rate या डुअल डाटा रेट दोनों कह सकते हैं। This type of S D RAM provides data transfer at twice the speed to the traditional type of S D RAM. So guys जो डी रैम है, डी डी आर रैम है, वो एस डी रैम से डुअल मतलब डबल है, डबल स्पीड में आपका डाटा ट्रांसफर करती है। एंड इसमें 184 पिन्स होते हैं जो कि सिंगल, सिंगल प्लेट पे होते हैं। वहीं D D R two RAM जो होती है वो फास्टर वर्जन है डी डी आर रैम का, जिसमें 240 पिन्स होती है एंड इसका जो डाटा ट्रांसफर स्पीड होती है वो 400 मेगाहर्ट्ज से लेकर 1066 मेगाहर्ट्ज तक की होती है। एंड इसमें जो पावर और हीट कंजप्शन होती है वो बहुत ही कम होती है एस डी रैम के मुकाबले। वहीं D D R three RAM है जो वो डी डी आर टू का भी एक नया मॉडल है जिसमें आपको कुछ और मॉडिफिकेशन मिल जाते हैं। It provides further improvement in overall performance and speed. इसमें स्पीड और परफॉर्मेंस काफी अच्छी मिल जाती है in comparing of D D R two and D D R one RAM. वहीं डी डी आर फोर जो लेटेस्ट रैम की टेक्नोलॉजी है वो 1.2 वाट में चलती है एंड ये इसमें सबसे हाई एंड मॉडिफिकेशन करे गए हैं एंड इसमें सबसे ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल जाती है। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं D D R RAM, D D R two RAM, D D R three RAM and D D R four RAM. आपको यहाँ पे इस पे सारे दिख सकते हैं कि मॉडल कैसा होता है इसका, पीसीबी क्या होता है, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड जो कि पीछे का पैनल होता है, कैपेसिटर्स लगे होते हैं, रेजिस्टर्स लगे होते हैं, मॉड्यूल की लगी होती है, गोल्ड फिंगर्स एज कनेक्टर कहते हैं जिसे, और यहाँ पे एसपीडी चिप लगी होती है यहाँ पे, एंड ये डी डी रैम की ये चिप्स होती है जिसमें आपका डाटा या इंस्ट्रक्शन सेव होती है। सो गाइज आपकी डी डी आर जो रैम होती है उसमें होती है 184 पिन्स, D D R two RAM में होती है 184 पिन्स, D D R three RAM में होती है आपकी 240 पिन्स, वहीं डी डी आर फोर रैम में होती है आपकी 288 पिन्स। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो types of RAM. So guys यहाँ पे आपको 72 पिन की सिम रैम मिल जाएगी, 144 पिन की एसओडीएम मिल जाएगी जो कि आपके लैपटॉप में लगती है, वही 184 पिन की आर डी रैम मिल जाएगी, RAM bus dynamic random access memory कहते हैं इसे। वहीं 168 पिन की डिम आपको रैम मिल जाएगी जो कि आपकी बहुत पहले आया करती थी डेस्कटॉप में लगाने के लिए। वहीं 168 पिन की एस डी रैम मिल जाएगी जो आपकी आपका डी डी आर रैम से भी पहले का वर्जन है एस डी रैम का। इसके बाद डी डी आर रैम मिल जाएगी, वो भी 184 पिन की होगी। उसके बाद 240 पिन की आपकी डी डी आर टू आएगी और 240 पिन की आपकी डी डी आर थ्री आ जाएगी और 288 पिन की आपकी डी डी आर फोर रैम आती है जो कि आपकी लेटेस्ट रैम है। सो गाइस यहाँ पे आपको देख सकते हैं डी डी आर की कंपेयरिंग है, D D R, D D R two, D D R three, D D R four, यहाँ पे उसकी स्पीड है। डी डी आर की स्पीड 266 एमबीपीएस और डी डी आर फोर जो लेटेस्ट है उसकी 2133 एमबीपीएस। वही पावर कंजप्शन आप देख सकते हैं 2.5 वॉट से लेकर 1.2 जो कि घटता ही जा रहा है। वही डेंसिटी भी आप देख सकते हैं 128 एमबी से लेकर 2133 एमबी तक की है। सो गाइस ये है एस डी रैम की क्लासिफिकेशन डी डी आर मॉड्यूल में।
सो गाइस अब हम बात करेंगे सेकेंडरी मेमोरी के बारे में। सबसे पहले हम जानेंगे what is hard disk. A hard disk या hard drive is a data storage device used for storing and retrieving digital information. So guys, हमें कंप्यूटर में कुछ भी अपने डाटा स्टोर कराना है या कोई भी काम करना है तो उसकी जो फाइल्स बनेंगी उसे सेव करना है तो हमें उसके लिए एक प्राइमरी पार्टीशन की ज़रूरत होती है जो कि हम हार्ड डिस्क को यूज़ करते हैं। हार्ड डिस्क एक स्टोरेज डिवाइस होता है जो कि हम अपने सिस्टम में लगाते हैं जिसमें हम अपना सारा का सारा डाटा स्टोर कर लेते हैं। सो, ये एक नॉन वॉलेटाइल मेमोरी होती है एंड इसे सेकेंडरी मेमोरी का एग्जांपल हम मानते हैं। सो गाइज यहाँ देख सकते हैं आप types of hard drive SATA यानी SATA serial advance technology attachment. ये सात पिन की एक हार्ड ड्राइव आती थी जिसमें आपके पंद्रह पिन का पावर कनेक्शन मिलता था एंड एंड फोर पिन की आपकी मोलेक्स वायर मिलती थी। इसकी स्पीड 600 हंड्रेड एमबीपीएस तक की हो सकती थी। इसमें आपके तीन वेरिएंट आते थे, साटा वन, साटा टू एंड साटा थ्री। साटा वन की स्पीड 150 एमबीपीएस, साटा टू की स्पीड 300 एमबीपीएस, वहीं साटा थ्री की स्पीड 600 एमबीपीएस होती है। और कुछ टाइम पहले चले जाए तो पहले आती थी आईडीई यानी इंटीग्रेटेड ड्राइव इलेक्ट्रॉनिक्स, जिसमें आपको 40 पिन का कनेक्टर मिल जाता था, वहीं 4 पिन पावर के लिए मिल जाती थी और 4 पिन मोलेक्स के लिए मिल जाती थी। इसकी स्पीड 133 एमबीपीएस तक की होती थी। इसमें दो वेरिएंट आपको मिल जाते थे, अटापी 1 एंड अटापी 2। अटापी 1 की स्पीड 100 एमबीपीएस, वहीं अटापी 2 की स्पीड 133 एमबीपीएस होती थी। सो गाइज ये है कुछ हार्ड ड्राइव का लुक। उसे ओपन करने के बाद उसके पार्ट्स कौन कौन से होते थे और कैसे कैसे वो काम करते थे। सो गाइज यहाँ पे आपको जो ये एक सीडी टाइप की दिख रही है, इसे कहते हैं हम प्लेटर, जो कि मैग्नेटिक होती थी। ये जब इसमें मैग्नेटिक फील्ड पास होती थी तब इसमें डाटा रिटर्न होता था। सो गाइस इसके बीच में आपको यहाँ पे एक मोटर मिलेगी जिसे कहते हैं हम स्पाइंडल मोटर। यह हार्ड ड्राइव का पूरा केस है एंड ये जो आपको हैंड दिख रहा है इसे कहते हैं हम एक्चुएटर आर्म। एंड यहाँ पे आपको ये जो छोटा सा नोजल दिख रहा है इसे कहते हैं रीड राइट हेड। एंड यहाँ पे जो स्पाइंडल के कोर्स होते हैं इसे कहते हैं एक्चुएटर एक्सिस एंड इसे कहते हैं एक्चुएटर। सो गाइस इसमें क्या होता है, जो डाटा होता है वो बहुत सारी उसमें फॉर्म्स में होता है जिसे हम कहते हैं मैग्नेटिक फॉर्म। और इसमें जो सेव होता है वो मैग्नेटिक फॉर्म से डाटा इसमें बहुत सारे छोटे छोटे से खाने मिल जाते हैं जिसमें आपका जो मैग्नेटिक डाटा है वो स्टोर होता है with the help of read write head. So guys ये एक मैग्नेटिक प्रोसेस होता है जिसमें आपका डाटा राइट होता है इस प्लेटर के ऊपर। सो गाइस अब पढ़ते हैं हार्ड डिस्क के कंपोनेंट्स के बारे में। सबसे पहला disk platter. The platter is made up of magnetic material in the flat part of the drive. So guys ये एक मैग्नेटिक मटेरियल से बना होता है जो आपका डिस्क प्लेटर होता है। एक राउंड कलर का शेप में ये होता है जो कि मैंने आपको पहले दिखा दिया। The data stored in the platter, जो भी डाटा होता है वो प्लेटर में ही स्टोर होता है। ये आपका डिफरेंट डिफरेंट साइज में हो सकता है। अभी तक मैक्सिमम आपके हार्ड ड्राइव 16 टेराबाइट तक की नॉर्मल पीसी के लिए बन चुकी है। आप Each set of magnetic particles is collection a unit called a bit. एक एक पार्टिकल जो कि मैग्नेटिक पार्टिकल होते हैं इस प्लेटर के अंदर एक एक बिट को स्टोर करते हैं एंड इनकी जो संख्या हमारे प्लेटर में होती है वो मिलियंस में होती है। स्टेपर मोटर, स्टेपर मोटर क्या होती है? Use stepper motors for controlling read write head. जो कि स्टेपर मोटर होती है ये रीड राइट जो होता है हैंड से उसके, इसका जो हेड होता है रीड राइट का, उसके हिसाब से जो इसकी स्पाइंडल मोटर होती है इस प्लेटर को घुमाती है ताकि जो डाटा है वो राइट हो सके। Stepper motors usually use 12 watt power but some new low power drives use 5 watt power. So ये डिफरेंट डिफरेंट पावर कंजप्शन पे बेस्ड होती है। Spindle motor, it controls the platter. This motor rotates at a speed of 36 to 10,000 RPM. So guys ये डिफरेंट डिफरेंट स्पीड्स में आती है, 36 राउंड पर मिनट से लेकर 10,000 राउंड्स पर मिनट तक। All the platter moves in the same direction, एक ही डायरेक्शन में घूमती है जिसे कहते हैं हम clockwise rotation. For read and write head, read और राइट हेड कौन सा होता है? Read and write head, the heads read and write the information to the drive platter. So guys वो रीड एंड राइट हेड वो होता है जो कि हमारी प्लेटर पे डाटा को राइट करता है। The head write magnetic information on the platter, जो भी डाटा राइट करता है वो मैग्नेटिक फॉर्म में होता है। सो गाइस जो भी डाटा स्टोर होता है वो एक मैग्नेटिक फॉर्म में ही स्टोर होता है हमारे प्लेटर या हार्ड डिस्क में। सो गाइस डिस्क स्ट्रक्चर क्या होता है? डिस्क स्ट्रक्चर जो भी हमारा डाटा सेव होता है वो कहाँ होता है? ट्रैक्स और सेक्टर्स में। ट्रैक क्या होते हैं? The hard drive is divided into number of concentric circles called tracks. Circular path in the sector is called track. So guys हमारा जो गोल गोल प्लेटर होता है उसमें गोल गोल ट्रैक्स होते हैं जिसमें आपका डाटा सेव होता है। ट्रैक्स मतलब जैसे आपने एथलीट्स वाला ट्रैक देखे होंगे उसमें एक लाइन सी होती थी। सो इसमें क्या होता है, इसमें गोल गोल वो पूरी लाइन होती है एंड वहीं पे आपका जो डाटा होता है मैग्नेटिक फॉर्म में सेव होता है। सेक्टर्स क्या होते हैं? Data storage area in the one track multiple divided into the multiple block is called sector. Each sector क्या है 512 बाइट्स। इसमें क्या होता है, जो आपके ट्रैक होते हैं उसमें मल्टीपल ब्लॉक्स होते हैं, बहुत सारे छोटे-छोटे खाने होते हैं और उन्हें कहते हैं सेक्टर्स। और एक सेक्टर 512 बाइट्स का होता है एंड ये मिलियंस ट्रिलियंस में होते हैं आपकी हार्ड ड्राइव पे। सो गाइस ट्रैक और सेक्टर ही वो चीज है जिसमें आपका डाटा होता है सेव एंड ये एक स्ट्रक्चर होता है जिसमें आपका डाटा सीक्वेंस वाइज स्टोर होता है। जैसे आपने कोई भी डाटा डिलीट कर दिया तो आपको डिफ्रैगमेंट इसीलिए करना पड़ता है ताकि जो सेक्टर्स हैं वो आपस में ज्वाइंट ना हो एंड वो अच्छे से मैनेज हो पाए। सो गाइज अब यहाँ जान लेते हैं हार्ड ड्राइव में क्या-क्या फाइल सिस्टम्स होते हैं। तो बेसिकली हमारे जो दो फाइल सिस्टम होते हैं हमारे हार्ड ड्राइव में वो होते हैं फैट और एनटीएफएस। फैट का मतलब होता है फाइल एलोकेशन टेबल। ये सिक्योरिटी के मामले में बहुत अच्छा नहीं था। सो गाइस इसमें जो सबसे ज्यादा पार्टीशन अपनी हार्ड ड्राइव का हम बना सकते थे वो था थर्टी टू जीबी। इससे ज्यादा का पार्टीशन अपनी हार्ड ड्राइव पे नहीं बना सकते थे। Does not support data compression, इसमें हम डाटा को कंप्रेस भी नहीं कर सकते थे। Does not support disk quota, disk quota का मतलब होता है कि हम इससे ज्यादा डाटा इसमें स्टोर ना कर पाए, वो भी हम इसमें नहीं कर सकते थे।
और गाइस इसमें हम फोर जीबी से ज़्यादा की फाइल भी इसमें सेंड या रिसीव नहीं कर सकते थे। सो गाइस ये बहुत पुराना फाइल सिस्टम है, हम करंटली यूज करते हैं एनटीएफएस यानी न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम। ये सिक्योरिटी के मामले में बहुत अच्छा है, इसमें बिट लॉकर जैसी बहुत सारी फंक्शनैलिटीज हमें देखने को मिल जाती है। वहीं पार्टीशन साइज इसमें वन टेराबाइट तक का हम बना सकते हैं एक ड्राइव का। It supports data compression, data को कंप्रेस भी कर सकते हैं, यानी इंक्रिप्शन भी हम इसमें लगा सकते हैं। It supports disk quota, इसमें डिस्क कोटा भी लगा सकते हैं कि कुछ एक पर्टिकुलर साइज के बाद या हार्ड ड्राइव पे कोई भी डाटा सेव ना कर सके। सो गाइस ये बहुत सारे फीचर हमें एनटीएफएस में देखने को मिल जाते हैं जो कि हमें फैट में नहीं मिलते थे। एनटीएफएस जो कि नई न्यू एंड रिसेंट टेक्नोलॉजी है फाइल सिस्टम की हमारी हार्ड डिस्क में, एंड करेंटली हम इसी को यूज करते हैं। सो, अब पढ़ेंगे हम सॉलिड स्टेट ड्राइव के बारे में यानी एसएसडी के बारे में। सो गाइज हमें अगर कुछ बेटर स्पीड में हमें अपना डाटा स्टोर करना है या हमें कोई एक ऐसा स्टोरेज डिवाइस चाहिए जिसमें हम बहुत अच्छी स्पीड से डाटा को ट्रांसफर या रिसीव कर सकें, सो गाइज हम हार्ड डिस्क की जगह एसएसडी का यूज करते हैं। एसएसडी कॉस्ट के मामले में हार्ड ड्राइव से थोड़ी एक्सपेंसिव होती है क्योंकि इसका जो स्टोरेज का टाइप होता है वो थोड़ा सा अलग होता है in comparing of hard drive. Hard drive में क्या होता था कि एक प्लेटर होती थी, प्लेटर में मैग्नेटिक तो, मैग्नेटिक फॉर्म में आपका डाटा स्टोर होता था। वहीं आपकी जो एसएसडी होती है इसमें आपका जो डाटा स्टोर होता है वो चिप में स्टोर होता है। इसमें आपको कोई भी प्लेटर नहीं होता, कोई भी रोटेटिंग पार्ट नहीं होता। इसमें जो आपके कंजप्शन होता है इलेक्ट्रिसिटी का वो भी बहुत कम होता है, हीट भी इसमें बहुत कम होती है एंड इसका जो डाटा ट्रांसफर की स्पीड होती है वो बहुत ही अच्छी होती है। लेकिन ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली आती है in comparing of hard drive, so इसे हम बहुत छोटे साइज में अपने कंप्यूटर में लगाते हैं एंड ज़्यादातर हम इसमें अपना ऑपरेटिंग सिस्टम ही इंस्टॉल करते हैं। सो गाइज ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव आएगा एंड ये कुछ देखने में इस टाइप का होता है। सो, अब बात करते हैं ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव की या डीवीडी राइटर की। सो गाइज जब भी हमें अपने सिस्टम में कोई भी सीडी लगानी होती है तो हमें इस डीवीडी राइटर की जरूरत पड़ती है। ये आप डिफरेंट डिफरेंट कंपनी में किसी का भी ले सकते हैं एंड इसका इस्तेमाल सिर्फ इसीलिए होता है कि हम अपनी सीडी लगाते हैं एंड उसे लेजर बीम की मदद से ये स्कैन करता है एंड जो भी उसमें डाटा होता है सेक्टर्स में, ट्रैक्स में, उसे हमें अपने डिस्प्ले में दिखा देता है। सो गाइस जो हार्ड ड्राइव में प्लेटर में जो कॉन्सेप्ट था ट्रैक्स एंड सेक्टर का, वो ही कॉन्सेप्ट इसमें यूज होता है। इसमें जो ट्रैक और सेक्टर्स होते हैं सीडी में, इसकी जो लेजर बीम होती है उसे ट्रैक करती है एंड डाटा को रिसीव करके आप, आपको डिस्प्ले करा देती है। सो गाइज अब बात करते हैं कॉम्पैक्ट डिस्क यानी सीडी के बारे में। A compact disc is a storage device uses to store data in a magnetic form, store 700 MB of data. It comes in read, write and rewrite. So guys compact disc एक छोटी सी सीडी होती है या स्टोरेज डिवाइस कह सकते हो आप इसे, जिसमें आपका मैग्नेटिक फॉर्म में डाटा स्टोर होता है। 700 MB से ज्यादा आप इसमें डाटा स्टोर नहीं करा सकते। इसे आप रीड कर सकते हैं या सिर्फ और सिर्फ रीड का मतलब आप इसे सिर्फ पढ़ सकते हैं, जो इसके अंदर का डाटा है आप उसे एक्सेस कर सकते हैं, उसे कॉपी नहीं कर सकते ना डिलीट कर सकते हैं।
सिर्फ उसको आप देख सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते। राइट का मतलब ये खाली आती है, आप इसमें कुछ अपना डाटा स्टोर कर सकते हैं। एंड रीराइट का मतलब आप जो भी इसमें डाटा है उसे डिलीट करके आप अपना एक नया डाटा भी इसमें स्टोर कर सकते हैं। तो ये तीन वेरिएंट में आपकी मार्केट में अवेलेबल हो जाती है। वहीं बात करें डीवीडी की, तो इसका मतलब होता है डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। ये एक स्टोरेज डिवाइस होती है जो कि मैग्नेटिक फॉर्म में आपका डाटा स्टोर करती है, जिसमें एक सिंगल लेयर डीवीडी में आपका 4.7 जीबी और ड्यूअल लेयर में 9.4 जीबी तक का आपका डाटा स्टोर हो जाता है। ये भी आपके रीड, राइट एंड रीराइट के वेरिएंट्स में आती है। रीड का मतलब सिर्फ आप उसका डाटा देख सकते हैं, राइट का मतलब उसमें कुछ भी नहीं है, आप उसमें कुछ भी डाल सकते हैं, और रीराइट का मतलब उसका जो डाटा है उसे डिलीट करके दोबारा से एक नया डाटा उसमें डाल सकते हैं। तो ये तीन वेरिएंट में आपकी डीवीडी भी आती है। वहीं बात करें ब्लू रे डिस्क की, तो ब्लू रे डिस्क भी एक स्टोरेज डिवाइस है जिसमें उसमें भी आपका मैग्नेटिक फॉर्म में ही डाटा स्टोर होता है। अगर सिंगल लेयर की बात करी जाए तो उसमें 25 जीबी तक का आप डाटा स्टोर कर सकते हैं। वहीं डुअल लेयर में आप उसको 50 जीबी तक का डाटा स्टोर कर सकते हैं। ये भी आपके तीनों वेरिएंट में आती है, रीड, राइट एंड रीराइट। आप एक में देख सकते हैं, एक में आप कोई भी डाटा डाल सकते हैं, एंड रीराइट का मतलब आप कोई भी डाटा उसमें डिलीट करके एक नया डाटा उसमें सेव कर सकते हैं। सो गाइस, ये था ब्लू रे डिस्क का कॉन्सेप्ट। अब बात करते हैं एसएमपीएस की, यानी स्विच्ड मोड पावर सप्लाई। आपके जो सिस्टम को पावर, जो आपके सिस्टम होता है उसमें बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, different different types of components होते हैं जो कि मदरबोर्ड में आपके अटैच होते हैं। तो उस मदरबोर्ड को पावर कहाँ से मिलती है, आपके हार्ड ड्राइव को पावर कहाँ से मिलती है, आपकी डीवीडी राइटर को पावर कहाँ से मिलती है, वो एसएमपीएस से मिलती है। आप डायरेक्ट, अगर आप डायरेक्ट वाला पावर लगाओगे तो आपके कंपोनेंट्स बहुत ही आसानी से खराब हो जाएंगे, बहुत फ्लक्चुएट करेंगे एंड बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स में क्रिएट होगी। सो गाइस, उस चीज़ से बचने के लिए हम अपने सिस्टम में एक पावर सप्लाई लगाते हैं जो कि आपके हर एक कंपोनेंट को उसी के हिसाब से पावर को डिवाइड करके एक पर्टिकुलर रेंज में पावर सप्लाई करता है। सो गाइस, पावर सप्लाई का काम यही है, एक पर्टिकुलर रेंज में हर कंपोनेंट को पावर सप्लाई करना।
सो गाइस, अब हम देख लेते हैं कि हमारा जो एस एम पी एस है वो कैसे वर्क करता है। सो गाइस, सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हो मेन मेंस इनपुट, यानी जो इलेक्ट्रिसिटी हो रही होती है हमारी, यहाँ पे एंटर करती है एस एम पी एस के अंदर, यानी इनपुट रेक्टिफायर एंड फिल्टर के अंदर इनपुट होती है सबसे पहले हमारी इलेक्ट्रिसिटी। सो गाइस, रेक्टिफायर का काम क्या होता है, रेक्टिफायर जो होता है वो हमारा एसी करंट को डीसी करंट में कन्वर्ट करता है। जो हमारा इनपुट आता है इलेक्ट्रिसिटी का, सबसे पहले रेक्टिफायर से होके गुजरता है एंड रेक्टिफायर क्या करता है, उस एसी करंट को डीसी करंट में चेंज कर देता है। इसके बाद वो करंट आपका इन्वर्टर में जाता है जहां वो स्टेबलाइज होता है एंड इसके बाद वो ट्रांसफार्मर में जाता है। ट्रांसफार्मर में क्या होता है, वो ट्रांसफॉर्म हो जाता है अलग-अलग कंपोनेंट्स के लिए कि उसे कितने वोल्टेज में कौन से कंपोनेंट वाली वायर पे जाना है। सो ट्रांसफार्मर में वो डिवाइड हो जाता है हर एक वायर में उसके वोल्टेज के हिसाब से। इसके बाद फिर से वो रेक्टिफायर में जाता है एंड इसके बाद क्या होता है, जो डीसी करंट है
वो आउटपुट के रूप में निकल जाता है। एंड आपके जितने भी कंपोनेंट्स होते हैं उनकी वायर में अकॉर्डिंग टू their voltage उसमें सप्लाई हो जाता है एंड आपके सारे कंपोनेंट को पावर सप्लाई कर देता है। सो गाइज ये वर्किंग मॉडल है आपका एसएमपीएस का। सबसे पहले आपका मेन इनपुट होगा रेक्टिफायर पे, इसके बाद वो इन्वर्टर पे जाएगा, इसके बाद ट्रांसफार्मर पे जाएगा, इसके बाद वो आपका दोबारा रेक्टिफायर में जाएगा जिसे फिल्टर होगा एंड जितनी भी इम्प्योरिटी होगी उसकी सारी इम्प्योरिटी निकल जाएगी। इसके बाद आपका जो डीसी आउटपुट है वो आपके कंपोनेंट में डिलीवर हो जाएगा। सो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा एसएमपीएस है उससे जो 20 से 24 पिन की जो केबल निकलती है जिसे हम एटीएक्स केबल कहते हैं वो कैसी होती है। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के उसमें पिन्स होती हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर की तीन ऑरेंज होती है जो कि प्लस थ्री पॉइंट थ्री what की होती है एंड इसके बाद जो ब्लू होती है वो होती है माइनस ट्वेल्व what की। इसी के साथ साथ जो ब्लैक होती है उसमें कोई भी चार्ज नहीं होता है, वो एक ग्राउंड वायर होती है। इसी के साथ साथ रेड जो होती है वो प्लस फाइव what की होती है। ग्रीन जो हमारी पावर सप्लाई है वो जा रही है या नहीं इसको इंडिकेट करने के लिए होती है। ब्लैक फिर आ जाती है जो कि ग्राउंड वायर है, फिर रेड आ जाती है प्लस फाइव what की एंड जो ग्रे होती है वो पावर गुड होने का सिंबल होता है। इसके साथ साथ वाइट होती है, वाइट का मतलब होता है कि नो पावर, कोई भी पावर उसमें सप्लाई नहीं हो रही है। इसी के साथ साथ स्टैंड बाई के लिए पर्पल यूज होती है एंड येलो होती है प्लस ट्वेल्व what की। मैं बताना चाहता हूँ जो येलो वायर होती है यही रिस्पॉन्सिबल होती है आपके फैंस को पावर देने के लिए। इसी के साथ साथ लास्ट दोबारा आपके पास ऑरेंज आ जाती है प्लस थ्री पॉइंट थ्री what की। आप इन सब की वोल्टेज भी इसे याद कर सकते हो क्योंकि कई बार हो सकता है इनकी वोल्टेज के हिसाब से आपको क्वेश्चन भी पूछे जाए। सो गाइज अब हम बात करेंगे सीमोस बैटरी के बारे में। CMOS battery is used to update date and time while the system is off. So guys मैंने आपको पहले भी बता दिया सीमोस का काम क्या होता है। सीमोस बैटरी आपके सिस्टम में डेट और टाइम को अपडेट रहने में मदद करती है जबकि आपका सिस्टम ऑफ होता है। एक्चुअली एक छोटा सा पावर सप्लाई होता है जो कि आपके मदरबोर्ड पे लगता है, जो कि आपके सिस्टम के स्विच ऑफ होने पर भी आपके आरटीसी यानी रियल टाइम क्लॉक जिसमें आपका डेट और टाइम चलता रहता है, चाहे आपका सिस्टम ऑन हो चाहे बंद हो, सो उसे वो पावर सप्लाई करती रहती है बहुत ही छोटी अमाउंट में एंड जो आपका डेट और टाइम होता है वो अपडेट होता रहता है। इसीलिए आप जब भी सिस्टम अपना खोलते हो तो आपको रियल टाइम ही उसमें डिस्प्ले होने को मिलता है। सो गाइज इसे हमें कुछ दिनों में बदलने की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि टाइम के हिसाब से ये लो हो जाती है। Stands for complementary metal oxide semiconductor. इसकी जो फुल फॉर्म होती है सीमोस की वो होती है complementary metal oxide semiconductor.
Having connection with RTC and jumper settings to reset BIOS. So guys यहाँ पे भी देखो वही लिखा हुआ है, having connection with RTC. RTC का मतलब होता है रियल टाइम क्लॉक, जो कि हमारे सिस्टम में जो टाइम और डेट चल रहा है उसे इंडिकेट करती है। एंड जंपर सेटिंग्स वो सेटिंग्स होती है जिससे हमारा बायोस की जो सेटिंग होती है वो रीसेट हो जाती है। जो भी हम उसमें चेंजेस करते हैं या कुछ भी इनेबल डिसेबल करते हैं वो सब रीसेट हो जाता है इस बैटरी को निकालने से। सो गाइज इसे हम जंपर सेटिंग या रीसेट सेटिंग भी कह सकते हैं। So guys BIOS is a small ROM chip on the PC's motherboard. A basic software program containing all BIOS functions is permanently stored in the ROM. So guys जो बायोस होता है वो क्या होता है? बायोस एक फर्मवेयर है, एक छोटा सा प्रोग्राम होता है जो कि आपके रोम चिप में स्टोर होता है, जो कि रोम चिप मैंने आपको पहले भी बता दिया है आपके मदरबोर्ड में होती है। बहुत छोटी सी चिप होती है रोम चिप, जो कि आपकी प्राइमरी मेमोरी का पार्ट है। अब बेसिक सॉफ्टवेयर, इसमें छोटा सा एक सॉफ्टवेयर होता है जो कि आपका फर्मवेयर लोड करता है आपके सिस्टम के ऑन होने के time. This software function as a basic operating system, वो मैंने बता दिया। ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करने में सबसे पहला बायोस ही वो सॉफ्टवेयर है जो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम की बूटिंग फाइल्स बूट करता है। Is responsible for starting the PC. Starting PC के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि जो बूट लोडर होता है जो कि आपकी बूटिंग फाइल्स को लोड करता है वो बायोस का ही पार्ट है। This hardware is integrated with software is also referred as firmware. बता दिया था मैंने आपको कि ये फर्मवेयर होता है। फर्मवेयर या बायोस आप कहीं पे भी आपको प्रोनाउंसिएशन ये देखने को मिले तो आप सिर्फ उसे बायोस या फर्मवेयर को एक ही चीज़ समझो, वो होता है स्टार्टिंग बूट लोडर सॉफ्टवेयर, जिसे हम बायोस भी कह सकते हैं या फर्मवेयर भी कह सकते हैं। सो गाइस कुछ इस टाइप की चिप होती है बायोस की आपके मदरबोर्ड के ऊपर। सो गाइस कुछ मॉडर्न मदरबोर्ड्स के ऊपर एक बैकअप बायोस की भी चिप आती है जो इसी के साइड में लगी होती है। उसका मकसद ये होता है कि अगर किसी सूरत में आपकी ये वाली बायोस चिप ख़राब हो जाती है तो उसका बैकअप बायोस की चिप जो इसके साइड में लगी रहती है उससे आपका सिस्टम लोड होना स्टार्ट हो जाता है। इससे आपको ये प्रायोरिटी मिल जाती है कि आपकी एक बायोस चिप ख़राब होने की सूरत पे आपका मदरबोर्ड पूरी तरीके से ख़राब नहीं होता है, फिर आपका सिस्टम दूसरी बैकअप बायोस की चिप से लोड होना स्टार्ट हो जाता है। ये देखो, this is a BIOS chip on motherboard. अब हम पढ़ लेते हैं कुछ function of the BIOS. When you first turn on your PC, your PC requires information to detect PC components, to find the operating system. So guys हमें बायोस की ज़रूरत क्यों पड़ती है? क्योंकि जब हम अपना सिस्टम ऑन करते हैं तो उसे कंपोनेंट्स को डिटेक्ट करने के लिए, जो हमारे बाहर कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, चाहे हार्ड डिस्क हो चाहे रैम हो, इन सबको डिटेक्ट करने के लिए एक सॉफ्टवेयर चाहिए होता है जो कि एनालाइज करता है कि हाँ आपके सारे पेरिफेरल्स या कंपोनेंट्स आपस में कनेक्ट हैं कि नहीं। सो गाइस इसी को एनालाइज करने के लिए बायोस का सबसे स्टार्टअप जो बूट लोडर कहते हैं वो स्टार्ट होता है।
And find the operating system, आपके सिस्टम में ऑपरेटिंग सिस्टम पड़ा भी हुआ है या नहीं पड़ा हुआ है। एंड आपके जो हार्ड डिस्क है, फ्लॉपी डिस्क है, सी डी रोम है, कोई भी एक्स्ट्रा स्टोरेज डिवाइस आपके उसमें कनेक्ट है या नहीं है, ये भी इसका आइडेंटिफिकेशन का मेथड होता है। This information is stored in the BIOS, ये सारी इन्फॉर्मेशन बायोस के अंदर स्टोर्ड होती है। Bootstrap loader loads booting files with starting window. Bootstrap loader आपकी बूटिंग फाइल को बूट करता है, लोड करता है, जिससे आपका ऑपरेटिंग सिस्टम स्टार्ट हो पाता है। Having four test, start test, hard drive test, memory test and battery test. जब भी बायोस ओपन होता है उसमें चार टेस्ट स्टार्ट हो जाते हैं तुरंत। स्टार्ट टेस्ट, स्टार्ट टेस्ट का मतलब कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम लोड हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है। इसी के साथ साथ hard drive test, hard drive आपकी जो स्टोरेज वाली हार्ड ड्राइव है वो उसकी हेल्थ कैसी है, वो ठीक से काम कर रही है या नहीं कर रही है, या उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम आ रही है एंड उसके क्या सॉल्यूशन है, या बैड सेक्टर तो नहीं आ गए, ये सारी इंफॉर्मेशन हार्ड ड्राइव टेस्ट से आपको डिस्प्ले हो जाती है। इसी के साथ साथ मेमोरी टेस्ट, इसमें आपकी रैम का टेस्ट होता है, आपकी रैम की हेल्थ, आपके रैम में क्या-क्या इशू हो रहे हैं या आपकी रैम की परफॉर्मेंस, वो सारे इस टेस्ट के दौरान आपको पता चल जाती है। एंड बैटरी टेस्ट, अगर आपके पास लैपटॉप है तो ये बैटरी टेस्ट भी होगा एंड इसमें आपकी बैटरी के हिसाब से सारी इन्फॉर्मेशन टेस्ट होने के बाद आपको डिस्प्ले हो जाती है। सो गाइज यही चार बेसिक टेस्ट है जो बायोस की लोड होने के दौरान आपके सिस्टम में बैकग्राउंड में रन होते हैं। सो गाइज यहाँ एक फ्लो चार्ट है बायोस के फंक्शन का। सबसे पहले जब आप टर्न ऑन करते हैं अपना कंप्यूटर तो आपको एक पोस्ट मेथड से गुजरना पड़ता है। पोस्ट का मतलब होता है पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, जिसमें आपके चार टेस्ट होते हैं जो मैंने अभी अभी आपको बताए, hard drive test, memory test, battery test and power on test. इसके बाद प्लग एंड प्ले, यानी आपके जितने भी कंपोनेंट्स कनेक्ट है या नहीं, ये वाला टेस्ट होगा। इसके बाद टेस्ट बूट ड्राइव, कि आपने कोई रिमूवेबल डिस्क तो नहीं लगा रखी या आपने कोई भी बूटेबल यूएसबी तो नहीं लगा रखी, ये सारा टेस्ट होता है। इसके बाद बूटेबल मीडिया फाउंड, अगर आपने कोई भी बूटेबल यूएसबी लगा रखी है तो वो डायरेक्ट उसे बूट कर देगा, अगर नहीं लगा रखी है तो लोड बूट प्रोग्राम कर देगा, जिसमें आपका ऑपरेटिंग सिस्टम लोड हो जाएगा। सो, अब हम पढ़ लेते हैं पोस्ट के बारे में, यानी power on self test takes place right after you power on. जब भी आप पावर ऑन करते हो अपने सिस्टम की, ये तुरंत अपने आप ही स्टार्ट हो जाता है। Contains diagnostic routines for initializing the hardware and peripherals. ये पेरिफेरल्स और हार्डवेयर जितने भी आपके कंपोनेंट्स होते हैं उनके बारे में होता है कि वो सही से कनेक्टेड है, काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो सारा टेस्ट आपके पावर ऑन सेल्फ टेस्ट में इनिशियलाइज होता है। The video card, the main memory, the processor, the keyboard etcetera checking their functions. इन सबके चेकिंग होती है कि इनका परफॉर्मेंस कैसा है एंड कैसे ये वर्क कर रहे हैं आपके कंप्यूटर सिस्टम में।
Error message on screen if an error detected, कोई भी एरर आता है तो ये सिंपली आपके स्क्रीन पर एक एरर मैसेज शो कर देता है। If monitor can not be detected the beep codes are output by the system loud speaker. So guys, इस सेल्फ टेस्ट के दौरान अगर आपके सिस्टम में कोई भी ऐसा फॉल्ट है जो आपको डिस्प्ले नहीं करा सकता, सो गाइस वो इंडिकेशन देता है एज अ बीप। अगर आपकी कीबोर्ड स्ट्रक्ड है तो आपको तीन बार बीप मिलेगी, अगर आपका यूपीएस स्ट्रक्ट है तो आपको दो बार बीप मिलेगी। सो गाइस ऐसा इंडिकेशन भी हमारा पावर ऑल सेल्फ टेस्ट देता है अगर वो डिस्प्ले एरर नहीं करा सकता तो। सो गाइस आप क्वेश्चन आता है कि हम अपने बायोस को अपडेट कैसे करें। सो गाइस हमें बायोस को अपडेट करने के लिए दो मेथड का यूज़ करते हैं। The BIOS is manufactured on flash technology, it is easily to update. हम इसे आसानी से अपडेट कर सकते हैं। सबसे पहला जो हमें अपडेट करने का प्रायोरिटी मिलती है वो होती है विंडोज़ एग्जीक्यूटिबल फाइल की। ये एक फाइल होती है जो कि हम एग्जीक्यूट करा सकते हैं अपने विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम के दौरान। और हम दूसरा जो हमारे पास ऑप्शन आता है वो होता है बूटेबल यूएसबी स्टिक। हम अपने यूएसबी को बूट करके जो बायोस होता है उसे बूट कर सकते हैं अपने यूएसबी पे, एंड बायोस को स्टार्ट करने के दौरान हम उस बूट मेन्यू को सिलेक्ट में जाके उस बूट यूएसबी को सिलेक्ट करके अपने आप ऑटोमेटिकली बायोस को अपडेट कर सकते हैं। सो गाइस दो मेथड आते हैं हमारे पास बायोस अपडेटिंग के, सबसे पहला विंडोज एग्जीक्यूटिबल फाइल एंड दूसरा bootable USB stick. So guys अब हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ बायोस, बायोस के टाइप्स के बारे में। सबसे पहले हमारे पास आ जाता है लेगेसी बायोस और दूसरा आ जाता है यूईएफआई बायोस। यूईएफआई की फुल फॉर्म होती है यूनिफाइड एक्सटेंडेड फर्मवेयर इंटरफेस, जो कि अपडेटेड है बायोस का वर्जन। सो गाइस लेगेसी और यूईएफआई में बहुत सारे डिफरेंस है। यहाँ पे मैंने तीन मेजर डिफरेंसेस लिख रखे हैं। सबसे पहला है कैरेक्टर यूजर इंटरफेस। आपको लेगेसी बायोस में बिल्कुल कैरेक्टर यूजर इंटरफेस देखने को मिलता है, उसमें कोई भी आपको ग्राफिक्स या यूजर फ्रेंडली यूआई नहीं देखने को मिलता, उसमें थोड़ा सा कैरेक्टर वाइज ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं जैसा हमें नॉर्मली पसंद नहीं होता है। उसमें आपको कोई भी पिक्चर या ग्राफिक्स देखने को नहीं मिलती, जबकि यूईएफआई बायो में ऐसा नहीं है। आपको यहाँ एनिमेशन, ग्राफिक्स, पिक्चर जैसी कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें देखने को मिलती हैं यूईएफआई बायोस सेटिंग्स के दौरान। दूसरा अंतर है कि वर्क्स ओनली कीबोर्ड। आपके लेगेसी बायोस में सिर्फ और सिर्फ आप कोई भी चेंज करना चाहें तो आप अपने कीबोर्ड का ही यूज़ कर सकते हैं चेंज करने के लिए। वहीं आपका यूईएफआई बायोस आपको माउस और कीबोर्ड दोनों का ही सपोर्ट देता है वहाँ पे कंट्रोल करने के लिए। ये भी बहुत अच्छी प्रायोरिटी है यूईएफआई बायो में जो इंट्रोड्यूस हुई है। Legacy BIOS don't show large storage devices. अगर आपने थर्टी टू जी बी से ज़्यादा का कोई भी स्टोरेज डिवाइस लगा रखा है, एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस लगा रखा है, या आपने कोई भी हार्ड डिस्क लगा रखी है वन टेराबाइट या उससे ऊपर की, तो वो आपके सारे डिवाइसेस लेगेसी बायोस में शो नहीं होते हैं, जबकि यूईएफआई बायोस में ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। सो गाइस इसके साथ साथ बहुत सारे और डिफरेंसेस हैं जो लेगेसी बायोस और यूईएफआई बायोस को एक दूसरे से बहुत अलग करते हैं। सो गाइस जो लेगेसी बायोस था वो काफ़ी समय पहले यूज़ हुआ करता था एंड इसका यूज़र इंटरफेस भी उतना फ्रेंडली नहीं था। एंड जो यूईएफआई बायो है वो लेगेसी बायोस के रिप्लेसमेंट पे लाया गया था एंड ये काफ़ी यूज़र फ्रेंडली इंटरफेस के साथ आता है एंड आजकल के मॉडर्न कंप्यूटर्स में यूईएफआई बायोस ही देखने को मिलता है। सो गाइज यहाँ आप देख सकते हो जो लेगेसी बायोस होता है वो कुछ इस टाइप का दिखता है। उसमें आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे स्टैंडर्ड सीमोस फीचर, सीमोस के बारे में इसमें बहुत सारे फीचर्स होते हैं। इसके बाद एडवांस्ड बायोस फीचर्स, आपके बूटिंग वाले सारे फीचर्स इसी में होते हैं। इसके बाद इंटीग्रेटेड पेरिफेरल्स, आपको सारे पेरिफेरल्स का इसमें ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। एडवांस चिपसेट फीचर्स, आपके सीपीयू से रिलेटेड सारे फीचर्स इसमें देखने को मिल जाते हैं। पावर मैनेजमेंट सेटअप, पावर से रिलेटेड जब भी आपका पोस्ट होता है, इन सबसे रिलेटेड सारे ऑप्शन आपको इस ऑप्शन पे देखने को मिल जाते हैं। पीसीआई कॉन्फ़िगरेशन, आपकी जो लैन कार्ड, ग्राफिक्स कार्ड या ऑडियो वीडियो कार्ड होते हैं, उनका जो स्लॉट होता है पीसीआई, उसमें कौन क्या क्या चीज़ें कनेक्ट हैं एंड उसे हमें कैसे मैनेज करना है, वो इस ऑप्शन से आप जाके मैनेज कर सकते हैं। पीसी हेल्थ स्टेटस, इसमें आपके सारे टेस्ट होते हैं, जैसे अब मैंने आपको पहले भी बताया, memory test, hard drive test, इस ऑप्शन से जाके आप उन टेस्ट को रिट्राई कर सकते हैं या उसके जो भी रिजल्ट है आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको वोल्टेज कंट्रोल मिल जाता है, वोल्ट कित कौन सा पेरिफेरल कितने वोल्टेज पे चल रहा है एंड उसमें कितनी हीटिंग हो रही है या क्या टेम्परेचर चल रहा है, सारा ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसके बाद लोड, फेल, सेव, डिफॉल्ट्स, ये सारे ऑप्शन जो भी हैं, जैसे सेट सुपरवाइजर पासवर्ड, आप यहाँ से सुपरवाइजर पासवर्ड डाल सकते हैं जो कि आपका बायोस का पासवर्ड लग जाएगा। यहाँ पे बायोस का पासवर्ड लगाने का दूसरा ऑप्शन है set user password. User password आप डाल सकते हैं, जिससे जब भी कोई भी आपका सिस्टम खोलेगा तो वो पासवर्ड मांगेगा, तभी आपका बायोस उसे बाईपास कर पाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको सेव एंड एग्जिट का ऑप्शन मिल जाता है। इसके बाद एग्जिट विदाउट सेविंग का ऑप्शन मिल जाता है। सो गाइस इसे आप बहुत अच्छे से एक्सप्लोर कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ यहाँ पे आपको शॉर्टकट बटन भी मिल जाती है। एस्केप से आप क्विट कर सकते हैं एंड एफ टेन से सेव एंड एग्जिट कर सकते हैं। सो गाइस यहाँ पे जाके आप अपने डेट और टाइम भी बदल सकते हैं एंड बहुत सारे फीचर्स होते हैं जो कि आपको नॉर्मल पीसी में देखने को नहीं मिलते हैं। आप नॉर्मल पीसी में जाके इसकी सेटिंग्स नहीं कर सकते हैं, जो कि आप सेटिंग अपने बायोस में जाके आसानी से कर सकते हैं। सो गाइस अगर आप अपने सिस्टम में अपना बायोस एक्सेस करना चाहते हैं, सो गाइस जब भी आप सिस्टम ऑन करते हैं तो आपको नीचे की साइड कुछ बटन्स देखने को मिलती होंगी, जैसे एफ टेन या डिलीट बटन। सो गाइस आपके सिस्टम की कंपनी के हिसाब से आपके बायोस को खोलने के लिए शॉर्टकट बटन्स होती है। आप सिंपली गूगल पे अपने जो भी लैपटॉप है या अपना जो भी आपका मदरबोर्ड है उसको टाइप करें एंड उसके आगे आप टाइप कर दें कि बायोस बटन। सो गाइज आपको वो बटन मिल जाएगी। जब भी आपका सिस्टम स्टार्ट हो रहा हो तो आप उस बटन को दबा के अपना बायोस एक्सेस कर सकते हैं। सो गाइज ये था लेगेसी बायोस का इंटरफेस और अब हम देख लेते हैं यूईएफआई बायोस का इंटरफेस। सो गाइज ये है यूईएफआई बायोस जिसमें आपको पिक्चर्स, ग्राफिक्स जैसी चीज़ें भी देखने को मिल जाती हैं एंड इसका जो यूज़र इंटरफेस है वो काफ़ी अच्छा है in comparing of legacy BIOS. So guys यहाँ पे आपको पाँच छः टैब मिल जाते हैं ऊपर, एम आई टी, सिस्टम इंफॉर्मेशन या बायोस फीचर्स, पेरिफेरल्स और पावर मैनेजमेंट के। इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, आप अच्छे से एक्सप्लोर कर सकते हैं। पेरिफेरल्स में जाके आप अपने अपने बूट डिवाइसेस सेलेक्ट कर सकते हैं। सो गाइस यहाँ पे आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। वर्चुअलाइजेशन आपको यहाँ पे मिल जाता है, एग्जीक्यूट डिसेबल बिट भी आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी और जो भी आपके ओवरक्लॉकिंग जो भी आप करना चाहें वो अपनी बायोस की सेटिंग में जाके आप अपने सिस्टम में कर सकते हैं। सो गाइस अगर आप सेव एंड एग्जिट होना चाहेंगे तो आप यहाँ पे जाके अपना सेव करके एग्जिट हो जाएं। सो गाइस ये था यूईएफआई बायोस का इंटरफेस जो कि काफ़ी बेटर है लेगेसी बायोस से। सो गाइस अब बात करते हैं BSOD के बारे में, यानी blue screen of death. A stop error commonly called the blue screen of death, blue screen or BSOD is an error screen displayed on a Windows computer system following a fatal system error. Guys, fatal system error वो एरर होता है जो कि आपके सिस्टम को ऑन ही नहीं होने देता। It indicates a system crash. ये एक सिस्टम क्रैश के तरीके आपको स्क्रीन ला देता है, जैसे आपका सिस्टम बिल्कुल क्रैश हो चुका है, अब आप कुछ भी करके उस सिस्टम को रिकवर नहीं कर सकते। In which the operating system has reached a condition where it does no longer operate safely. So guys, BSOD का मतलब ये होता है कि अगर आप कोई भी सिस्टम में कि आप अपने सिस्टम में कोई भी इनकम्पेटिबिलिटी वाला काम कर देते हैं, सो गाइस आपको ये वाला एरर देखने को मिलता है। जैसे आपने वन जी बी रैम में अपने विंडोज़ टेन को इंस्टॉल कर दिया। सो गाइस विंडोज़ टेन जो होती है उसे मिनिमम टू जी बी रैम चाहिए होती है इंस्टॉलेशन के लिए। सो गाइज अगर आप वन जी बी रैम में आप इंस्टॉल कर दोगे तो वो इनकम्पेटेबल होगी, वो रन ही नहीं हो पाएगी, वो कुछ इस टाइप का एरर शो कर देगी ब्लू स्क्रीन ऑफ डेथ का। सो गाइज BSOD का मतलब यही है कि आप कुछ इनकम्पेटेबल काम कर देते हैं, इनकम्पेटेबिलिटी के इशू में आपका BSOD का एरर आपको देखने को मिलता है। सो गाइज अब हम बढ़ते हैं अपने लास्ट टॉपिक की तरफ, top manufacture of the peripherals and the components. So guys इस टॉपिक में हम जानेंगे टॉप मैन्युफैक्चरर्स और टॉप ब्रांड्स जो कि आपके कंपोनेंट्स या पेरिफेरल्स को मैन्युफैक्चर करती है इंटरनेशनल लेवल पे।
सो गाइस सबसे पहले हम जानेंगे top brands and manufacturers for microprocessor. जो हमारा सीपीयू होता है उसको मैन्युफैक्चर करने की वर्ल्ड के लेवल में टॉप ब्रांड्स या मैन्युफैक्चरर्स। सो सबसे पहले हमारे पास आता है AMD, जो कि बहुत ही अच्छी ब्रांड है, जो कि आपके माइक्रो प्रोसेसर बनाती है। इसी के साथ साथ इंटेल को मैं दूसरे नंबर पर रखूंगा एंड तीसरे नंबर पर मैं रखूंगा एनवीडिया को, चौथे पे जीलॉक को एंड पांचवें पे मोटोरोला को। मोटोरोला भी आपका माइक्रो प्रोसेसर बनाने वाला ब्रांड है। सो, इसके बाद हम बढ़ते हैं top brands and manufacturers for hard drive and hard disk. So guys सबसे बढ़िया हार्ड ड्राइव जो मैन्युफैक्चर करती है इंटरनेशनल लेवल पे वो होती है सीगेट यानी एस जी। इसके बाद मैं रखूंगा वेस्टर्न डिजिटल को यानी डब्ल्यू बी। फिर थर्ड नंबर पे हम रख सकते हैं टोशिबा को। सो गाइस अब बात करते हैं top brands and manufacturers for motherboard. Motherboard के लिए सबसे अच्छी ब्रांड या मैन्युफैक्चरर कौन है? तो मैं सबसे पहले रखूंगा गीगाबाइट को, इसके बाद एसस को, फिर ए एस रॉक को, फिर एम एस आई को एंड फिर बायोस्टार को। अब बात करते हैं top brands and manufacturers for RAM या मेमोरी। सो सबसे आगे रखूंगा कोर्सायर को, दूसरे नंबर पे किंगस्टन को, थर्ड नंबर पे ट्रांसेंड को। Top brands and manufacturers for monitors, सबसे पहले मैं रखूंगा सैमसंग को, दूसरे नंबर पे बेनक्यू को, थर्ड नंबर पे डेल को, चौथे नंबर पे एचपी को, पांचवें नंबर पे एलजी को। Top brands and manufacturers for UPS यानी uninterruptible power supply, number one Microtek, number second Okaya, number third Luminous. Top brands and manufacturers for mouse, HP, फिर डेल, फिर लॉगिटेक, फिर माइक्रोसॉफ्ट एंड फिर TechNet. Top brands and manufacturers for keyboard, Q H M P L यानी क्वांटम, सेकंड नंबर पे लॉगिटेक, थर्ड नंबर पे टीवीएस। टीवीएस एक कीबोर्ड और माउस मैन्युफैक्चरर ब्रांड है। Top brands and manufacturers for printer, number one HP, number second Canon, third Epson, fourth Brother, fifth Fujitsu. Top brand and manufacturers for speakers, Intex, JBL and Logitech. Top brand and manufacturers for laptops, number one HP, number second Dell, number third MSI, number four Asus, number five Microsoft, number six Acer, number seven Samsung, number eight Apple, number nine Lenovo, number ten Toshiba. So guys इसी के साथ हम इस Video को एंड करते हैं। होप गाइस ये पूरी Video आपको अच्छे से समझ आई होगी। मैंने इसमें बहुत अच्छे से आपको सारे कॉन्सेप्ट बता दिए हैं। एंड गाइस इससे रिलेटेड आपको कहीं पे भी कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या आपको कोई भी टॉपिक सही से समझ में नहीं आ रहा है, सो गाइस आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर से आपका रिप्लाई करूंगा। एंड अगर मैं यहाँ पे आपका रिप्लाई ना कर पाऊँ तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, मैं वहाँ पे आपका ज़रूर रिप्लाई करूँगा। एंड इसी के साथ साथ मैं ये बताना चाहता हूँ कि हार्डवेयर के लिए सिर्फ और सिर्फ यही पूरा नहीं है आपके लिए, मैं आपके लिए इसी चैनल पे हार्डवेयर से रिलेटेड एक बहुत बड़ा लगभग 25 से 30 Video का कोर्स लाने वाला हूँ। सो गाइज आप इस चैनल को SCRIBE कर लें, क्योंकि इस कोर्स को मैं बहुत ही जल्द दो या चार दिन के अंदर ही स्टार्ट करने वाला हूँ, जिसमें मैं आपको हर एक टॉपिक के बारे में प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा एंड सारी चीज़ें थ्योरी से रिलेटेड या प्रैक्टिकल से रिलेटेड बहुत ही अच्छे से क्लियरली आपको सारी चीज़ें समझाऊंगा। एंड इसके साथ साथ अगर आपने इस चैनल को SCRIBE नहीं किया तो यार जल्दी से SCRIBE कर दो, इस Video को Like कर दो, और लगता है कि ये Video किसी से शेयर करने लायक है या किसी और के लिए प्रॉफिटेबल हो सकती है, सो गाइज यार ज़रूर से इसे शेयर करना। एंड अगर आपको कोई सुझाव भी हो मेरे लिए या इस चैनल के लिए तो आप ज़रूर से कमेंट करें एंड इस कम्युनिटी के साथ जुड़कर मेरा मोटिवेशन बढ़ाएं। सो गाइज मैं मिलता हूँ आपसे अगले Video में, तब तक के लिए good bye and take care.